class 12th के फिजिक्स का चैप्टर वाइज हमने आपके लिए सिंगल वीडियो में पूरा डिटेल लाया है। एक चैप्टर का कंप्लीट कंटेंट्स आपको एक ही वीडियो पर मिलेगा और वो भी कंप्लीट डिटेल। इसका डिटेल आपको जानकारी लिंक पर मिले, डिस्क्रिप्शन के लिंक पर मिलेगा और उस डिस्क्रिप्शन पर आप जाने पर टाइम स्टैम्प के अकॉर्डिंग, दैट मीन्स आप जिस पर्टिकुलर टाइम पर जिस टॉपिक को आप पढ़ना चाहेंगे वहां से क्लिक करके उस पर्टिकुलर टॉपिक को आप पढ़ सकते हैं। ये स्पेशली हमने इसलिए क्रिएट किया है कि एग्जाम के टाइम में जब आपको पूरे चैप्टर का रिवीजन करना होता है तो आपको अलग-अलग वीडियोस पर जाने होते हैं। इसके बजाय आप एक ही वीडियो पर पूरा कंटेंट्स पढ़ सकते हैं। और सबसे अच्छी बात कि इसका पीडीएफ, इसका पूरा नोट्स भी आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन पर मिलेगा और साथ ही हमारे एप्लीकेशन पर भी अवेलेबल है। दोनों जगह आपको इसके पीडीएफ अवेलेबल रहेंगे। तो सिंगल वीडियो पर आप एक ही बार में पूरे चैप्टर को डिटेल पढ़ सकते हैं, जिससे आपका टाइम बचेगा। और सबसे बड़ी बात, जब आपका एग्जाम पास हो तो आप सिंगल सिटिंग में चैप्टर का बहुत अच्छे से तैयारी कर सकते हैं। Hello students, welcome to the official YouTube channel of Origin Coaching. आप सभी का स्वागत है नए सेशन 2023-24 के लिए। तो आज हमारा पहला क्लास है फिजिक्स का विद्युत आवेश तथा क्षेत्र, और ये जो हमारा चैप्टर है क्लास 12th के फिजिक्स का पहला चैप्टर है। तो सभी का स्वागत है। और आज मैं आपको बता दूं कि हम नए सेशन का स्टार्टिंग आज से कर रहे हैं और अब हमारा टारगेट इस साल 95 प्लस केमिस्ट्री का भी क्लास हम आपको प्रोवाइड करा रहे हैं, मैथ्स फिजिक्स का भी क्लास, बायो के लिए भी हमारी प्लानिंग है और फ्यूचर में हम बहुत जल्दी कोशिश करेंगे कि हम बायो के भी टीचर आपको प्रोवाइड कराएंगे। तो चलिए आज हम विद्युत आवेश तथा क्षेत्र स्टार्ट करेंगे। क्लास स्टार्ट करने से पहले कुछ बातें मैं आपसे करूं कि देखिए, अभी से स्टार्टिंग से आपको सब्जेक्ट को बहुत डेप्थ कॉन्सेप्ट पर स्टडी करना है, क्योंकि फिजिक्स सब्जेक्ट का जो बेसिक नेचर है वो कॉन्सेप्ट पर बेस्ड है। और इन फ्यूचर जब हम after 12th class different different type के कॉम्पिटिटिव एग्जाम में बैठते हैं, चाहे वो नीट हो, चाहे आईआईटी हो, चाहे एनडीए का एग्जाम हो, या किसी अच्छे यूनिवर्सिटी में एडमिशन के लिए सीयूईटी का एग्जाम हो, ये सभी एग्जाम में हमको सब्जेक्ट का जो नॉलेज है वो बहुत गहराई तक होना चाहिए, तभी हम ये एग्ज़ाम क्रैक कर सकते हैं। इसलिए आज पहले दिन के क्लास से ही हम कोशिश करेंगे कि चीज़ों को हम बहुत सूक्ष्मता से पढ़ें। बोर्ड में तो मार्क्स आएंगे ही, बोर्ड में तो आपका मार्क्स आएगा ही, यदि आप बहुत गहराई से पढ़ाई करेंगे तो बोर्ड्स का मार्क्स तो आपका कहीं नहीं गया है, साथ में आप कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए भी प्रिपेयर हो पाओगे। तो अगेन आप सभी का स्वागत है। Good evening, good evening to all of you, good evening.
वैभव, अनुज, सभी हमारे स्टूडेंट्स दिख रहे हैं क्लास में, ठीक, बहुत अच्छी बात है। चलिए चलिए फिर हम बीच में आपसे डिस्कस करेंगे, क्लास हम स्टार्ट करें। देखिए, विद्युत आवेश तथा क्षेत्र का हमारा जो चैप्टर है, सबसे पहले हम इसके चैप्टर के हेडिंग पर ही डिस्कस करें कि भाई विद्युत क्या है। कभी भी किसी भी चैप्टर को जब आप स्टार्ट करो तो सबसे पहले आपको इस बात पर डिस्कस करना चाहिए कि चैप्टर का जो हेडिंग में वर्ड्स यूज किए जाते हैं, एक्चुअल में उस चैप्टर का सबसे इंपॉर्टेंट टर्मिनोलॉजी वही होता है। ये काम हमको सबसे पहले करना चाहिए, वहीं से उसका बेसिक स्टार्ट होता है। तो हमारे चैप्टर का पहला शब्द है इलेक्ट्रिसिटी, वैद्युत या विद्युत। तो इलेक्ट्रिसिटी क्या है? इलेक्ट्रिसिटी क्या है? यदि हमारे दिमाग में क्वेश्चन आए कि भाई हम किस चीज़ को इलेक्ट्रिसिटी कहेंगे, इलेक्ट्रिसिटी एक्चुअल में है क्या, तो इलेक्ट्रिसिटी वास्तव में क्या है? ऊर्जा का एक रूप है। आपको मालूम है कि पूरा हमारा जो गैलेक्सी है, हमारा जो पूरा ब्रह्मांड है, वह संपूर्ण ब्रह्मांड ही अलग-अलग ऊर्जा के रूपांतरण का एक रूप है। पूरे गैलेक्सी में, पूरे ब्रह्मांड में जो कुछ भी हो रहा है उसमें सिर्फ एक ही घटना हो रही है, एक ऊर्जा का दूसरे ऊर्जा में रूपांतरण हो रहा है। तो उसी तरह से electricity is the also a part of energy, विद्युत भी ऊर्जा का एक रूप है, उसका एक भाग है। अब इस इलेक्ट्रिसिटी का नेचर को सबसे पहले पता कैसे किया गया, पता कैसे चला? देखो, इलेक्ट्रिसिटी का कहीं ना कहीं से कुछ ना कुछ पता तो पहले से था, लेकिन सिस्टमेटिक इसका जो स्टडी स्टार्ट हुआ या सिस्टमेटिक जिस साइंटिस्ट ने इलेक्ट्रिसिटी का प्रॉपर इंट्रोडक्शन दिया, वो सिस्टमेटिक इंट्रोडक्शन देने से पहले भी कुछ साइंटिस्ट हैं, लेकिन बेंजामिन फ्रैंकलिन नामक साइंटिस्ट ने सबसे पहले एक घटना के द्वारा इलेक्ट्रिसिटी को सबसे पहले वॉच किया, ऑब्जर्व किया। मैं थोड़ा सा डिस्कस करूंगा क्योंकि देखो, आप एक चीज़ हमेशा ध्यान में रखना, किसी भी नए चैप्टर पर जब आप एंट्री, एंट्री करते हो तो थोड़ा सा उसका हिस्ट्री भी आपको पता होना चाहिए। उससे क्या है, सब्जेक्ट पर इंटरेस्ट भी आता है और साथ ही साथ हमारा बेस बिल्कुल जीरो लेवल से स्ट्रांग होता है। तो इलेक्ट्रिसिटी में जो विद्युत आवेश का, इलेक्ट्रिक चार्ज का जो कॉन्सेप्ट आया, उसके पहले एक छोटी सी घटना है। फिजिक्स का हर आविष्कार किसी न किसी छोटी सी घटना से स्टार्ट हुआ, चाहे सेब के फल को गिरते हुए देखना हो, चाहे फैराडे का अपने इलेक्ट्रिकल डिवाइसेस को फेंक देने की घटना हो, सब टॉपिक में आपको बताते जाऊंगा। हर आविष्कार एक किसी घटना से शुरुआत हुआ। बेंजामिन फ्रैंकलिन नामक साइंटिस्ट ने इन वैज्ञानिकों को इसलिए भी याद करना चाहिए क्योंकि इन्होंने उसकी शुरुआत की, इनके रेस्पेक्ट के लिए भी इनको याद करना चाहिए। बेंजामिन फ्रैंकलिन बेंजामिन फ्रैंकलिन नामक जो यूएसए के साइंटिस्ट हैं, एक्चुअल में इनमें बहुत कई लोगों की प्रतिभा इस अकेले व्यक्ति में थी। ये साइंटिस्ट थे, ये अच्छे प्लेयर थे, फुटबॉल के अच्छे प्लेयर थे, ये आर्टिस्ट थे, इनको पतंग उड़ाने का भी शौक था और अमेरिका में पतंग उड़ाने का जो कंपटीशन होता है, भारत में भी बहुत जगहों में होता है, मकर संक्रांति में पतंग उड़ाते हैं, आपको मालूम है। तो पतंग उड़ाने का जो कंपटीशन होता था, कैनवास के कपड़े के बड़े-बड़े पतंग उड़ाए जाते हैं, तो इनको पतंग उड़ाने का शौक था, उसकी एक बार प्रैक्टिस कर रहे थे और पतंग उड़ाते समय इन्होंने क्या देखा कि जब इनका पतंग हाइट पर था, इस तरह से इनका पतंग जब हाइट पर था और ये रस्सी से पतंग उड़ा रहे थे, रस्सी बंधा हुआ था पतंग पर, पतंग बहुत हाइट पर था, अचानक बारिश होने लगती है और आसमान में बिजली चमकने लगती है। तो क्या हुआ, अब आपको मालूम है कि बारिश होने से पतंग को जो रस्सी से हम बांधे हुए हैं वो भी पानी से हल्का हल्का भीग जाता है, आपको मालूम है, और इलेक्ट्रिसिटी वाटर में फ्लो हो जाता है। तो इन्होंने क्या देखा कि जब स्काई में लाइटनिंग होता है, इस प्रकार से आकाश में जब बिजली चमकती है, तो जितने बार आकाश में बिजली चमकती हुई इन्होंने देखा, उस टाइम उनको उसके धागे पर कुछ अजीब तरह का एहसास हुआ, जिसको आज के डेट में हम इलेक्ट्रिसिटी को टच कर दे तो जो हमको साक लगता है, इलेक्ट्रिक साक लगता है, उस समय तो पता नहीं था कि इलेक्ट्रिक साक है, उनको तो कुछ पता ही नहीं था, बस उनको कुछ अलग तरह का एहसास हुआ और वहीं से उन्होंने सोचना शुरू किया कि एक्चुअल में जो स्काई में जो बिजली चमकती है, जिसको हम आज भी जिन लोग नहीं जानते उन लोग उसको प्रकाश समझते हैं, तो वास्तव में जो प्रकाश उत्पन्न होता है वो विद्युत के कारण उत्पन्न होता है। तो सबसे पहले इस घटना को उन्होंने देखा, फिर इसमें उन्होंने बहुत सारे और एक्सपेरिमेंट किए। यहाँ पर एक रेशम के कपड़े से उन्होंने चाबी के गुच्छे को इस प्रकार से बांधा, रेशम के कपड़े से, और देखा कि जब लाइटनिंग होता है तो उसमें मूवमेंट होता है, जो की है चाबी है, जो ताले की चाबी होते हैं उनको गुच्छा लटका के देखा था, बहुत सारे एक्सपेरिमेंट उन्होंने किया और उस पर क्या होता है, रिपल्सन होता है, एक दूसरे को प्रतिकर्षित करते हैं, उसमें मूवमेंट होता है। इस प्रकार से इस घटना से सबसे पहले इलेक्ट्रिसिटी का सिस्टमेटिक नॉलेज अपने को हुआ और इस घटना से सीखने को क्या मिला। अब वैज्ञानिकों ने यह सोचना स्टार्ट किया कि वास्तव में जो स्काई में लाइटनिंग होता है वो किस कारण से होता है। तो कारण क्या पता चला इसका, घर्षण। इसका कारण है घर्षण, फ्रिक्शन। तो ये चीज, ये चीज उन्होंने वॉच किया कि भाई आखिर आकाश में बिजली चमकती क्यों है। तो आकाश में बिजली चमकने का कारण क्या है कि स्काई में जब क्लाउड्स, बादल आपस में टकराते हैं या अगल-बगल से गुजरते हुए जब उनमें फ्रिक्शन होता है, घर्षण होता है, उसी समय, इसीलिए बिजली के साथ आपको गरजने की आवाज़ भी सुनाई देती है, ये आपको मालूम है, क्योंकि वो आपस में टकराते हैं और ये टकराने से क्या होता है, उनमें घर्षण होता है। तो ये बात को उस दिन पकड़ा गया कि वास्तव में घर्षण के कारण ही इलेक्ट्रिसिटी उत्पन्न हो रहा है। और आज के डेट में भी हम जो इलेक्ट्रिसिटी यूज़ कर रहे हैं, आज के डेट में भी जो हम इलेक्ट्रिसिटी यूज़ कर रहे हैं, जो लार्ज स्केल में जो हम पावर प्लांट से जो इलेक्ट्रिसिटी डेवलप करते हैं, उसका बेसिक प्रिंसिपल आज भी फ्रिक्शन है।
देखो कितनी छोटी सी घटना से हम कहाँ पहुंच गए। इसीलिए इस विद्युत को घर्षण विद्युत कहा गया, फ्रिक्शनल इलेक्ट्रिसिटी कहते हैं। अब इस घर्षण की घटना को लेके लैब में सिस्टमेटिक इस पर वर्क हुआ कि भाई चलो अब हम क्या करें, वो तो नेचुरल इवेंट है। साइंस के मैक्सिमम जो कॉन्सेप्ट हैं वो प्रकृति, प्रकृति से या प्राकृतिक घटनाओं से मिलता है। इसीलिए बोला जाता है physics is the study of nature और नेचुरल फेनोमेना। ये फिजिक्स का डेफिनेशन है कि प्रकृति में होने वाली घटनाओं का अध्ययन करना ही फिजिक्स का अध्ययन करना है, क्योंकि वो सारे इन्फॉर्मेशन हमको नेचुरल इवेंट से मिलते हैं। ये भी एक नेचुरल इवेंट्स है। बाद में उस इवेंट को लेके हम आर्टिफिशियल तरीके से लैब में करते हैं, फिर हम उसके बड़े रिजल्ट पर पहुंचते हैं। तो इस बात को लेकर ये इसका छोटा सा हिस्ट्री है। अब हम यहाँ पर देखते हैं कि इस घर्षण को लेकर लैब में किस तरह का एक्सपेरिमेंट हुआ। तो घर्षण के कॉन्सेप्ट को लेकर जब लैब में इस पर एक्सपेरिमेंट हुआ तो ये दो तरह का लैब में एक्सपेरिमेंट किया गया। ये मैं आपको बताता हूँ, देखो ध्यान से समझना। सबसे पहले क्या किया गया, यहाँ पर एक ये कोई एक रिजिड सरफेस है और इस रिजिड सरफेस में हमने क्या किया, एक कांच के राड को लटका दिया। सपोज ये ग्लास का राड है एक, और एक धागे से इस ग्लास के राड को लटकाया और एक और ग्लास का राड लिया, ये दोनों कांच के राड हैं, और ये दोनों कांच के राड को फलालेन के कपड़े से या रेशम के कपड़े से या बिल्ली के ऊपर शरीर में उसके जो बाल होता है उससे फ्रिक्शन कराया गया। और ऐसा फ्रिक्शन करा के देखा गया तो क्या पाया गया, थोड़ा ध्यान समझना, ये रिजिड सरफेस में धागे को लटकाया गया। अब यहाँ पर एक महत्वपूर्ण बात यह है कि यह भी ग्लास का राड है, यह भी कांच का छड़ है और यह भी कांच का छड़ है, दोनों कांच के छड़ हैं और दोनों को क्या किया गया है, घर्षण कराया गया है फलालेन के कपड़े से या रेशम के कपड़े से। दोनों को घर्षण करा के जब लटका के दूसरे ग्लास के राड को इसके पास में लाते हैं तो वैज्ञानिकों ने क्या देखा कि ये जो ग्लास का राड है, इस ग्लास के राड को क्या करता है, प्रतिकर्षित करता है। मतलब यहाँ पर प्रतिकर्षण की घटना होती है। ये उन्होंने पहला एक्सपेरिमेंट करके देखा। अब इस एक्सपेरिमेंट को थोड़ा सा चेंज किया गया। अब इस एक्सपेरिमेंट को थोड़ा सा चेंज किया गया। क्या किया गया, ये जो कांच का राड था दूसरा वाला, उस दूसरे कांच के राड को बदला गया और उसके जगह में एबोनाइट का राड यूज किया गया। एबोनाइट भी एक तरह का पदार्थ होता है कांच की तरह ही, लेकिन वो दूसरा पदार्थ है, उस पदार्थ को यूज किया गया। चलिए इस एक्सपेरिमेंट को भी देख लें। यही बेसिक है इलेक्ट्रिसिटी प्रोडक्शन का, और आपको ये जानना चाहिए कि घर्षण से विद्युत कैसे उत्पन्न होता है।
दूसरा यहाँ पर जो राड लिया, चलो दूसरे पदार्थ का राड है, इसको मैं दूसरे कलर से बना दिया, ये येलो कलर से बना रहा हूँ, ये एबोनाइट है ये। अब यहाँ पर देखो, ये ग्लास का राड है जो पहले था और ये इबोनाइट का राड है। अब जब ग्लास के राड, मतलब एक पदार्थ को बदला गया, अब जब ग्लास के राड और एबोनाइट के राड में हम जब घर्षण कराए और उसको उसके पास में लाए, तब वैज्ञानिकों ने क्या देखा कि इसमें आकर्षण की घटना होती है। अब इन दो घटनाओं से वो किस कंक्लूजन पर पहुंचे, किस निष्कर्ष पर पहुंचे कि भाई एक जगह आकर्षण की घटना होती है, प्रतिकर्षण की घटना होती है जब दोनों ग्लास थे, और जब उनमें से एक ग्लास था एक एबोनाइट था तो आकर्षण की घटना होती है। ये दो घटना देखने को मिला। तो यहाँ पर वैज्ञानिकों ने सोचा कि चूंकि आकर्षण और प्रतिकर्षण दो तरह की घटना होती है, तो निश्चित रूप से यहाँ पर चूंकि चुंबक के बारे में हमको पहले से पता था, एक बात हमेशा ध्यान में रखना कि इलेक्ट्रिसिटी के प्रॉपर्टी से पहले मैग्नेटिक प्रॉपर्टी हमको पहले से पता था। वैज्ञानिकों को ये जानकारी थी कि नॉर्थ पोल होते हैं, साउथ पोल होते हैं, और नॉर्थ नॉर्थ एक दूसरे को प्रतिकर्षित करते हैं और नॉर्थ और साउथ एक दूसरे को आकर्षित करते हैं। जब वही घटना यहाँ पर भी रिपीट हुआ तो वैज्ञानिकों ने सोचा कि भाई जब यहाँ पर आकर्षण प्रतिकर्षण की घटना हो रही है तो निश्चित रूप से यहाँ पर भी दो तरह के कोई अलग-अलग चीज होंगे। तो उन दो तरह के जो अलग-अलग चीज थे जो घर्षण के पश्चात उत्पन्न हुआ, उन्हीं को वैज्ञानिकों ने क्या कहा, आवेश कहा। घर्षण के पश्चात जो उत्पन्न हुआ उसी को आवेश कहा गया, चार्ज कहा गया। अभी हम इसके मॉडर्न कॉन्सेप्ट पर इसको डिटेल में पढ़ेंगे। अभी तो थोड़ा मैं आपको उसके बेसिक बैकग्राउंड या उसके हिस्ट्री पर डिस्कस कर रहा हूँ, फिर अपन देखेंगे सिस्टमेटिक कि मॉडर्न कॉन्सेप्ट में आवेश का उत्पत्ति का कारण क्या होता है, जो एग्जाम में आता है ये तो आपका बेसिक है। तो अब यहाँ पर आकर्षण प्रतिकर्षण की घटना को देखने के बाद वैज्ञानिकों ने क्या डिक्लेयर किया कि भाई यहाँ पर एक ग्लास का राड था, दूसरा ग्लास का राड था, दैट मीन्स उसमें सिमिलर चार्ज उत्पन्न हुआ होगा। और यहाँ पर एक ग्लास का राड था, एक एबोनाइट का राड था, तो उसमें अलग-अलग टाइप के चार्ज डेवलप हुआ होगा। और यहाँ पर उन लोगों ने स्टार्टिंग में क्या कह दिया कि कांच के छड़ पर जो आवेश उत्पन्न होता है वो धन आवेश है, इसलिए यहाँ पर धन धन में प्रतिकर्षण, प्रतिकर्षण हुआ। और यहाँ पर कांच के छड़ में और एबोनाइट के छड़ में अलग-अलग आवेश उत्पन्न हुआ, तो एबोनाइट के छड़ को उन्होंने क्या कह दिया, माइनस चार्ज कह दिया। इसीलिए इसमें आकर्षण की घटना हुई, क्योंकि यहाँ पर लाइक चार्ज है, एक जैसे आवेश हैं, और यहाँ पर क्या है, अनलाइक चार्ज है, मतलब अलग-अलग आवेश हैं। और यहाँ पर जो उस टाइम में कॉन्सेप्ट आया, वैज्ञानिकों ने क्या कह दिया कि भाई कांच के छड़ को घर्षण कराते हैं तो जो आवेश उत्पन्न होता है वो धन आवेश उत्पन्न, धन आवेश कहलाता है, और एबोनाइट का ऋण आवेश कहलाता है। लेकिन यह कॉन्सेप्ट कुछ दिनों तक तो चला और इसका कोई बेसिक रीजन नहीं था। अब यहाँ पर क्वेश्चन ये आता है कि भाई ग्लास के राड में उत्पन्न आवेश को ही हम धन आवेश कैसे कर सकते हैं? कैसे पता चला कि उसके पास आवेश है, वो धन आवेश है? क्या जरूरी है कि कांच का राड हमेशा धनावेश उत्पन्न करेगा? ऐसा कोई जरूरी नहीं है। तो बाद में ये थ्योरी धीरे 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 इस पर बहुत डेवलप हुआ और उसके बाद जो मॉडर्न थ्योरी आया वहां से पता चला कि आवेश कैसे उत्पन्न हुआ और किसको हम धन आवेश कहेंगे, किसको ऋण आवेश कहेंगे। चलिए तो आगे डिस्कस करें। देखो आवेश उत्पत्ति का इलेक्ट्रॉनिक सिद्धांत, ये जो है electronic theory of origin of charge, ये जो कॉन्सेप्ट है हमारा, यहाँ से पता चला चार्ज के बारे में। अच्छा एक बात आपको बता दूं कि ये कंप्लीट नोट्स, वैसे आप लोग को मालूम है, आप बहुत से स्टूडेंट हमारे चैनल के पुराने स्टूडेंट हैं, आपको पता है कि पूरा हमारा फिजिक्स का नोट्स हमारे एप्लीकेशन पर आपको प्रोवाइड कराया गया है। पूरा नोट्स वहाँ अवेलेबल है, Hindi medium में, इंग्लिश मीडियम का भी नोट्स अवेलेबल है और वो नोट्स आपके लिए कम्प्लीटली फ्री है। एप्लीकेशन में होने के बावजूद हम उस नोट्स का कोई सिंगल रुपीस चार्ज आपसे नहीं करते। तो आप लोग Origin Coaching का जो एप्लीकेशन है ओरिजिन द लर्नर्स हब, ये आप प्ले स्टोर से इस, आप डाउनलोड कर लीजिए एप्लीकेशन और उसके आप स्टडी मटेरियल सेक्शन में जाके सारे नोट्स वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं, पढ़ाई कर सकते हैं। तो जो कुछ मैं आपको यहाँ पर पढ़ा रहा हूँ वो पूरा का पूरा फ्री नोट्स आपके, अ, हमारे एप्लीकेशन में अवेलेबल है। तो नोट्स के लिए परेशान मत होना, यहाँ पर आप थ्योरी को समझो, कॉन्सेप्ट को समझो, मैथमेटिकल डेरिवेशन तो कंप्लीट बताऊंगा, लेकिन उसको आप यहाँ से भी नोट करने का कोशिश करो और आपको एप्लीकेशन पर वो मिलेगा। ओके, तो कहीं पर कोई प्रॉब्लम हो तो आप मुझे बता देना, एप्लीकेशन में आपको पूरा नोट्स मिलेगा। तो ये हमारा एक क्वेश्चन है, आवेश उत्पत्ति का इलेक्ट्रॉनिक सिद्धांत या आधुनिक सिद्धांत। ये बोर्ड एग्जाम में 2 या 3 नंबर का एक क्वेश्चन को पूछा जाता है। ये जो क्वेश्चन है 2 मार्क्स या 3 मार्क्स का बोर्ड एग्जाम में ये पूछा जाता है। बोला जाता है कि आवेश उत्पत्ति के इलेक्ट्रॉनिक सिद्धांत की व्याख्या कीजिए या आवेश उत्पत्ति के आधुनिक सिद्धांत को समझाइए। माइक्रोस्कोपिक रीजन भी ये कहलाता है। तो कभी-कभी 2 नंबर का, कभी-कभी 3 नंबर का थ्योरेटिकल क्वेश्चन है पूछा जाता है। तो टू द पॉइंट की इसका आंसर लिखना है, समझने के बाद अपने शब्दों में भी आप लिख सकते हो। तो ये क्या है, देखो अभी तक हमको क्या पता चला कि घर्षण के कारण विद्युत उत्पन्न होता है, ये फैक्ट तो हमको पता चल गया। अब मॉडर्न प्रिंसिपल में क्या बताया गया कि सपोज यहाँ पर देखो हमारे पास 2 एटम है, सपोज किसी पदार्थ के एक अणु ये हम ले लिए और एक किसी दूसरे पदार्थ का दूसरा एटम हम ये ले लिए। अब हमको मालूम है कि इसके न्यूक्लियस में पॉजिटिव चार्ज पार्टिकल प्रोटॉन होता है, ये आप सबको पता है, और इसके भी प्रोटॉन यहाँ पर होगा नाभिक के सेंटर पर, नाभिक पर, और इलेक्ट्रॉन जो होते हैं ये इसके ऑर्बिटल्स में बाहर क्या करते हैं, चक्कर लगाते हैं। ये मान लो इलेक्ट्रॉन है, इसके पास भी इलेक्ट्रॉन है इस तरह से, और ये जो इलेक्ट्रॉन है ये अपने कक्षक में घूमते हैं। इसमें भी जो आउटर मोस्ट ऑर्बिटल में जो इलेक्ट्रॉन होते हैं, मतलब बाहरी कक्षा में जो इलेक्ट्रॉन होते हैं, जो नाभिक से सबसे अधिक दूरी पर होते हैं, वह अपने नाभिक के साथ कमजोर बंध से बंधे होते हैं। आगे चल के हम उसको धारा विद्युत में पढ़ेंगे कि फ्री इलेक्ट्रॉन कहलाते हैं। फ्री इलेक्ट्रॉन पर हम बाद में बहुत डिटेल में डिस्कस करेंगे आपके साथ, क्योंकि इलेक्ट्रिसिटी का सबसे पावरफुल यदि कोई चीज़ है तो वो मुक्त इलेक्ट्रॉन है, फ्री इलेक्ट्रॉन है। सबसे बड़ा रोल इसी का होता है। आगे उस पर डिस्कस करेंगे अपन। तो फिलहाल मैं आपको ये बताऊं कि जो आउटर मोस्ट ऑर्बिटल में इलेक्ट्रॉन होते हैं वो लूजली बाउंडेड होते हैं, अपने नाभिक के साथ कमजोर बंध से बंधे होते हैं। और जब तक किसी पदार्थ में कोई आवेश नहीं होता, मतलब वह विद्युततः उदासीन होता है, इलेक्ट्रिकली जब वो न्यूट्रल होता है तो उसमें number of electron number of proton के बराबर होता है। जितना उसके पास इलेक्ट्रॉन है, मान लो 10 इलेक्ट्रॉन है तो 10 प्रोटॉन होते हैं, और इलेक्ट्रॉन निगेटिव चार्ज है, प्रोटॉन पॉजिटिव चार्ज है, दोनों में आवेश का मान समान होता है। जितना आवेश इलेक्ट्रॉन में होता है उतना ही आवेश प्रोटॉन में होता है। इसलिए वह पदार्थ क्या है, विद्युततः उदासीन होता है, न तो धन आवेश की तरह व्यवहार करता न तो ऋण आवेश की तरह व्यवहार करता। लेकिन जब इन पदार्थों में घर्षण कराया गया, अब यहाँ पर वैज्ञानिकों ने सोचा कि जब पदार्थ में हम घर्षण कराते हैं तो घर्षण कराने से क्या होता है, घर्षण कराने से होता क्या है कि इसके जो आउटर मोस्ट ऑर्बिटल के इलेक्ट्रॉन हैं वो एक्सटर्नल एनर्जी गेन करते हैं, बाह्य ऊर्जा लेते हैं, और बाह्य ऊर्जा लेने के बाद क्या हो जाते हैं, वो एक्साइटेड हो जाते हैं, उत्तेजित अवस्था में आ जाते हैं, वो एनर्जी गेन कर लेते हैं, और इसके बाद क्या करते हैं, अपने ऑर्बिटल को छोड़ के दूसरे एटम को ज्वाइन कर लेते हैं। कोई भी किसी में जा सकता है, जो ज़्यादा कमजोर होता है वो आसानी से निकल जाता है और दूसरे को ज्वाइन कर लेता है। अब ऐसा करने के कारण होता क्या है, ठीक है, जैसे आप लोग कोवेलेंट बॉन्ड वगैरह पढ़ते हो केमिस्ट्री में, उसी तरह की बात है। अब देखो ये इलेक्ट्रॉन त्याग दिया, तो जब इसके पास इलेक्ट्रॉन की कमी हो जाएगी और इलेक्ट्रॉन में ऋणावेश होता है, तो जब उसके पास इलेक्ट्रॉन की कमी हो जाएगी तो ये जो पदार्थ है वो काम करने लगेगा किसकी तरह, धनावेश की तरह। तो ये बन जाएगा पॉजिटिव चार्ज, ये पॉजिटिव चार्ज बन जाएगा, और जो इलेक्ट्रॉन ग्रहण कर लेता है वो बन जाता है निगेटिव चार्ज। ये इलेक्ट्रॉन इसने लिया, एक ने इलेक्ट्रॉन दिया, एक ने इलेक्ट्रॉन लिया। इस तरह से हम क्या कर सकते हैं कि आवेश उत्पत्ति का जो इलेक्ट्रॉनिक सिद्धांत है या इसका मॉडर्न थ्योरी है वो क्या कहता है कि घर्षण के पश्चात, घर्षण के पश्चात जो इलेक्ट्रॉन त्यागता है वह धन आवेश बन जाता है, और घर्षण के पश्चात जो इलेक्ट्रॉन ग्रहण करता है वह ऋण आवेश बन जाता है। इस प्रकार से हम ऐसा चैलेंज के साथ नहीं कर सकते कि कांच के छड़ में उत्पन्न हुआ वो धन आवेश ही है।
जिस परिस्थिति में वह इलेक्ट्रॉन त्यागेगा उस परिस्थिति में वो धन आवेश बनेगा, और यदि किसी परिस्थिति में वो इलेक्ट्रॉन ग्रहण कर लिया किसी पदार्थ से तो वह ऋण आवेशित भी हो सकता है। इस प्रकार से मॉडर्न थ्योरी कहता है कि घर्षण के पश्चात, अब टू द पॉइंट मैं बोल रहा हूँ, ध्यान से सुनना, कि जब दो पदार्थों के बीच घर्षण कराया जाता है तो घर्षण के पश्चात आउटर मोस्ट ऑर्बिटल के इलेक्ट्रॉन, अंतिम कक्षा के इलेक्ट्रॉन ऊर्जा ग्रहण करते हैं और एक पदार्थ से दूसरे पदार्थ में चले जाते हैं। इस प्रकार से जो पदार्थ इलेक्ट्रॉन त्यागता है वह धन आवेश कहलाता है और जो पदार्थ इलेक्ट्रॉन ग्रहण करता है वह ऋण आवेश कहलाता है। ये इसका मॉडर्न प्रिंसिपल है। अब यहाँ पर कुछ महत्वपूर्ण बात जो आपको नोट करके ध्यान रखना है, यहाँ पर नोट करके मैं इस कॉन्सेप्ट को लिख रहा हूँ, ध्यान से समझना कि जब किसी पिंड पर धन आवेश उत्पन्न होता है तो उसके द्रव्यमान में कमी आती है। ये कॉम्पिटिटिव एग्जाम में ये कॉन्सेप्ट बहुत काम आता है। एक बात आप शुरू से ध्यान रखना, मेरी पूरी कोशिश है कि मैंने इसके पहले भी जब आपको प्रमोशन के लिए मैंने वीडियो जो बनाया था आपको सूचना देने के लिए, उसमें आपको बताया था कि इस सेशन में हमारा फोकस बोर्ड एग्जाम के साथ साथ कॉम्पिटिटिव एग्जाम में भी रहेगा। 95 प्लस तो हमारा इस साल का टारगेट ही है, प्लस हम कॉम्पिटिटिव एग्जाम में हमारे स्टूडेंट अच्छा करें इसके लिए हम कोशिश करेंगे। हम चाहते हैं कि जितने स्टूडेंट कॉम्पिटिटिव का प्रिपरेशन करते हैं उनका बेस इतना स्ट्रांग हो कि जब वो कॉम्पिटिटिव के क्लास को अटेंड करें तो उनको कहीं से ऐसा नहीं लगना चाहिए कि कहीं पर उनको प्रॉब्लम है। इसलिए हम चीज़ों को बहुत डेप्थ में जाकर डिस्कस करेंगे और आप सभी को मेरा सजेशन है कि आप उनको उसी तरह से समझने का प्रयास करिए, उससे इंटरेस्ट भी आता है और हम सब्जेक्ट के साथ फ्रेंडली होते हैं। धीरे धीरे जिन जिन स्टूडेंट्स को फिजिक्स के साथ एक डर, एक फोबिया रहता है, वो इसके कारण रिमूव हो जाता है, क्योंकि किसी भी चीज़ के प्रति डर का एक ही कारण होता है कि आप उन चीज़ों को समझ नहीं पा रहे हो और कोई दूसरा वजह नहीं होता है। और जैसे समझ में आने लगता है डर अपने आप खत्म हो जाता है। तो चीज़ों को थोड़ा सा ध्यान से समझना, ठीक है। यहाँ पर बस देखो, आवेश उत्पत्ति का कारण तो कंप्लीट हो गया। अब उसमें मैं थोड़ा सा सूक्ष्मता से डिस्कस कर रहा हूँ। इसने इलेक्ट्रॉन त्यागा, ये इलेक्ट्रॉन इसको दे दिया, तो इलेक्ट्रॉन का अपना द्रव्यमान तो होगा। इलेक्ट्रॉन का द्रव्यमान होता है 9.1 point one into ten to the power minus thirty one K G, ठीक है। इलेक्ट्रॉन का जो मास होता है, यहाँ पर मैं नोट कर देता हूँ, मास ऑफ इलेक्ट्रॉन 9.1 point one into ten to the power minus thirty one kilogram होता है और मास ऑफ प्रोटॉन होता है 1.67 point six seven into ten to the power minus twenty seven K G. ये आप नोट करके याद रखना। इस तरह से इलेक्ट्रॉन जो होता है वह हल्का होता है और प्रोटॉन क्या होता है, भारी होता है, उसका भार ज़्यादा होता है। देखो इसके टेन के पावर में माइनस पावर कम है, तो इस तरह से नाभिक में इसीलिए प्रोटॉन होता है क्योंकि वो हैवी होता है और इलेक्ट्रॉन लाइट वेट होता है, इसलिए वो ना। कभी आपके दिमाग में क्वेश्चन आया होगा कि भाई प्रोटॉन ही नाभिक में क्यों रहता है, इलेक्ट्रॉन क्यों चक्कर लगाता है। <coughs> आपके दिमाग में क्वेश्चन आना चाहिए कि इलेक्ट्रॉन नाभिक में रह सकता था, प्रोटॉन उसका चक्कर लगाता।
तो एक्चुअल में आप बाद में इसको मैं आपको समझाऊंगा कि न्यूटन्स के लॉ के अकॉर्डिंग भी, कूलाम्स के लॉ के अकॉर्डिंग भी प्रोटॉन हैवी पार्टिकल है तो वो सेंटर में रहता है। जैसे हम सन के अराउंड मोशन करते हैं, सन हमारे अराउंड मोशन नहीं करता। तो न्यूक्लियस में पॉजिटिव चार्ज पार्टिकल होता है, भारी है वो, और इलेक्ट्रॉन हल्का होने के कारण क्या होता है, वो उसके ऑर्बिटल में चारों तरफ घूमता है। तो जैसे ये इलेक्ट्रॉन इसके पास गया तो इलेक्ट्रॉन के पास इतना मास है तो उतने मास की उसके पास कमी हो जाएगी। भाई इतना मास उसके पास से चला गया तो उतना मास तो कम हो जाएगा ना। एक पदार्थ से कुछ मास बाहर निकल गया तो पदार्थ हल्का हो जाएगा। तो यहाँ पर पहला नोट आप ध्यान रखना कि ऋण आवेशित होने पर, धन आवेश पर, ठीक है, पॉजिटिव चार्ज होने पर माने धन आवेशित होने पर द्रव्यमान में कमी आती है, द्रव्यमान में कमी आती है। ये छोटी छोटी बातों को लिखते हुए चलना, कमी होती है लिख दिया मैंने ये। और सेकंड पॉइंट में लिखना कि निगेटिव चार्ज होने पर, निगेटिव चार्ज होने पर वो इलेक्ट्रॉन ग्रहण करता है, तो निगेटिव चार्ज होने पर द्रव्यमान में वृद्धि होती है, द्रव्यमान में वृद्धि। ये बात आपको कभी नहीं भूलना है। तो ध्यान रखना, कई बार क्वेश्चन पूछा जाता है कि एक इलेक्ट्रॉन एक पदार्थ से धन आवेशित हो जाता है तो उसका बाद का जो द्रव्यमान है पहले का द्रव्यमान से कम हो जाएगा, ज़्यादा हो जाएगा। कई कॉम्पिटिटिव एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं, क्योंकि बहुत तरह के कॉम्पिटिटिव एग्जाम होते हैं, फिजिक्स का जो क्वेश्चन आता है कहीं से भी पूछा जा सकता है, ठीक है। ये आप नोट ध्यान में रखना। ओके, क्लियर? यहां तक कोई प्रॉब्लम किसी को? चलिए कुछ छोटे छोटे कॉन्सेप्ट पर मैं आगे डिस्कस करूंगा। यहां पर देखो, प्रेरण द्वारा आवेशन। अब यहां पर हम एक नया कॉन्सेप्ट समझें। भाई अभी हमने देखा कि घर्षण के द्वारा आवेशित आवेशन तो होता है, जो जब दो पदार्थों में घर्षण कराया जाता है तो उसमें आवेश उत्पन्न होता है, जिसका कारण है इलेक्ट्रॉन का आदान प्रदान। लेकिन यहाँ पर जो आवेशन जो हम देख रहे हैं चार्जिंग, वो इंडक्शन के थ्रू कैसे होता है, प्रेरण द्वारा। क्योंकि आगे चल के हमको इंडक्शन वगैरह बहुत डिटेल में पढ़ना है, तो बेसिक आपका यहाँ से क्लियर रहे। देखो यहाँ पर मैं आपको एक छोटा सा एग्जाम्पल दे रहा हूँ कि सपोज अपने पास ये कोई एक पदार्थ है और हमने क्या किया, इसके पास में एक और दूसरा पदार्थ ये लेके आया। अब इन दोनों में खासियत ये है कि पहले पदार्थ के पास, ये जो पहला पदार्थ है इसके पास मान लो धन आवेश है, इसको हमने धन आवेश दिया हुआ है, पहले से इसके पास धन आवेश उत्पन्न है। लेकिन ये जो दूसरा पदार्थ आप राइट साइड में देख रहे हो, इसके पास कोई आवेश नहीं है, मतलब यह क्या है, अनावेशित है, चार्ज इसमें जीरो है। तो जब इस पदार्थ को दूसरे पदार्थ के पास में लाते हैं, टच नहीं कराना है, उसके पास में लाना है, ठीक है। तो जब हम उसके पास में लाते हैं तो होता क्या है कि चूंकि देखो आवेश तो हर पदार्थ के पास है, बस अपना इफेक्ट शो नहीं कर रहा है। कभी आप ऐसा मत समझना कि कोई पदार्थ आवेशित हो गया है तभी उसके पास ऋण आवेश या धन आवेश है। उसके पास धन आवेश और ऋण आवेश तो पहले से हैं, बस उनका नंबर बराबर है या क्या हो है, पोलराइज हो गए हैं, वो ध्रुवित हो गए हैं, इस कारण क्या है, अपने आवेश के नेचर को शो नहीं कर रहे हैं। तो इसमें धन और ऋण आवेश तो ऑलरेडी है, लेकिन जब ये धन आवेशित पिंड के पास में आते हैं तो ये पोलराइज, इनका पोलराइजेशन इस तरह से हो जाता है कि इसके जो ऋण आवेश है इस किनारे में इकट्ठे हो जाते हैं, क्योंकि ये धन आवेश इसके ऋण आवेश को अपनी ओर खींचता है और दूसरे साइड में इसके पॉजिटिव चार्ज क्या होते हैं, सेपरेट हो जाते हैं। इस प्रकार से इस पिंड में भी आवेश उत्पन्न हो जाता है, यह भी प्लस और माइनस का नेचर शो करने लगता है और इस घटना को हम क्या कहते हैं, इंडक्शन कहते हैं, प्रेरण कहते हैं। मतलब प्रेरण द्वारा आवेश का मतलब क्या है कि जब एक आवेशित पदार्थ के पश्चात पास कोई दूसरा अनावेशित पदार्थ आता है तो दूसरे पदार्थ में आवेश उत्पन्न हो जाने की प्रक्रिया को हम क्या कहते हैं, प्रेरण कहते हैं, विद्युत प्रेरण कहते हैं, इलेक्ट्रिक इंडक्शन कहते हैं। ये सब आप न्यूमेरिकल्स वगैरह बनाते समय भी इसमें आपको काम आएगा। यहाँ पर एक चीज ध्यान में रखना कि मान लो पहले के पास, मान लो पहले के पास Q1 आवेश था और दूसरे के पास Q2 आवेश हो गया, बाद में आवेशन के बाद दूसरे के, पहले के पास Q1 आवेश हो गया और इंडक्शन के कारण दूसरे के पास Q2 आवेश हो गया। तो एक बहुत इंपॉर्टेंट नोट आप ध्यान रखना, यह क्वेश्चन नीट में पूछा जा चुका है क्या कि इन दोनों का जो अनुपात होगा Q1 upon Q2 वो हमेशा greater than or equal to one होगा। पहले पिंड का और दूसरे पिंड के आवेश का जो अनुपात होगा प्रेरण के द्वारा, ये अनुपात का मान एक से बड़ा होगा या एक के बराबर होगा। ऐसा कैसे कह सकते हैं हम? ऐसा कहने का पीछे हमारा रीजन क्या है, इसका कॉन्सेप्ट क्या है कि कोई भी पदार्थ किसी दूसरे पदार्थ में अपने से ज्यादा आवेश उत्पन्न नहीं कर सकता। मान लो किसी के पास 10 कूलाम आवेश है और वो अपने पास किसी दूसरे पदार्थ में आवेश उत्पन्न कर रहा है तो उसमें 11 कूलाम का आवेश उत्पन्न नहीं कर सकता, ऐसा पॉसिबल नहीं हो सकता। वो मैक्सिमम 10 कर सकता है या उससे कम करेगा। इसीलिए इन दोनों का जो अनुपात होता है वो greater than or equal to one होता है। या इस बात को हम सीधा सीधा क्या कर सकते हैं, इन अदर वर्ड इसको कह सकते हैं Q1 is always greater than or equal to Q2। ये कॉम्पिटिटिव में पूछे गए क्वेश्चन है।
देखो क्या होता है कि मेरे को तो बहुत लॉन्ग टीचिंग का एक्सपीरियंस है फिजिक्स का। जब स्टूडेंट मुझसे क्वेश्चन करता है कि सर मैं पूरा चैप्टर समझ गया हूँ लेकिन क्वेश्चन नहीं बनते, सर मेरे को पूरा चैप्टर समझ में आ गया है लेकिन जब मैं न्यूमेरिकल करने लगता हूँ, जब कॉम्पिटिटिव के मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन सॉल्व करने लगता हूँ तो मेरे से क्वेश्चन नहीं बनते। यह प्रश्न मुझसे सबसे ज़्यादा बार पूछा गया है फिजिक्स के स्टूडेंट के द्वारा। तो इसका मेरा एक ही सीधा जवाब है, जवाब है कि आपने उन चीज़ों को उतनी गहराई तक नहीं समझा है। आपको लगता है कि आपने उसको पढ़ लिया लेकिन आपको उतनी गहराई तक नहीं पता है। तो ये छोटी-छोटी चीज़ें हैं, छोटे-छोटे कॉन्सेप्ट हैं, इनको आपको जानना होगा, समझना होगा। और ये तभी हो सकता है जब इसके लिए टीचर आपके साथ में डिस्कस करे, आप बुक को लाइन टू लाइन एक बार पढ़िए और चीज़ों को खुद से भी थोड़ा सोचिए, तो फिर धीरे-धीरे वो चीज़ क्लियर होते जाता है। और एक बार वो क्लियर हो गया तो फॉर एवर फिर फिजिक्स को आपको कभी याद नहीं करना पड़ता है, वो अपने आप ब्रेन में ऑटोमेटिकली स्टोर होते जाता है, बिहेवियर में आ जाता है, वो आदत में आ जाता है। ऐसा नहीं कि इनको हम रट्टा मारना पड़ेगा, भाई हम समझ गए कि एक पिंड अपने से ज़्यादा आवेश दूसरे पर उत्पन्न नहीं कर सकता, तो नेचुरली उनका अनुपात ये हमेशा एक से बड़ा होगा या उसके बराबर होगा। ओके, कोई प्रॉब्लम यहां तक? ओके, तो ये कहलाता है प्रेरण द्वारा आवेशन। चलिए अब हम आगे देखें, स्वर्ण पत्र विद्युत दर्शी एक छोटा सा एक्सपेरिमेंट है, ये एग्जाम में नहीं आता लेकिन इसको समझने से थोड़ा सा स्टूडेंट को एक एक्सपीरियंस होता है, प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस होता है कि हाँ भाई इस तरह से आवेश का नेचर होता होगा। तो छोटा सा इस एक्सपेरिमेंट को आपको समझा दूं मैं, और कभी एग्जाम में आ जाए तो कोई बातें नहीं है, आप फिर अपने शब्दों में तो लिख ही सकते हो उसको। चलिए इसके लिए मैं उस डिवाइस को थोड़ा सा रफ टाइप का स्क्रैच कर देता हूँ, मैं प्रॉपर बिल्कुल वैसी नहीं बना रहा हूँ जैसा वो होता है, ठीक है। ये समझाने के लिए मैं आपको सपोज यहाँ पर आप जो देख रहे हो ये कोई कंटेनर है, ग्लास का कंटेनर है सपोज, और यहाँ पर एक सिस्टम इस प्रकार से बनाया गया है कि यहाँ पर दो सोने के गोल्ड के दो लीफ है, दो पत्ती है, इस तरह से आपको दिख रहा है, इस तरह से फैला हुआ मैंने अभी से बना दिया उसको। और यहाँ पर जो सिस्टम बना हुआ है वो सिस्टम यह है कि सपोज यहाँ पर एक प्लेट है, यहाँ पर एक प्लेट है इस तरह से, और इससे एक लटका हुआ एक धातु का एक छड़ आप देख रहे हो, और इसमें दो स्वर्ण पत्ती मतलब गोल्ड लीफ क्या है लटके हुए हैं। ऐसा प्रयोग करके देखा गया, मैं आपको थोड़ा समझा, कई बार होता क्या है कि आपको एनसीईआरटी के बुक्स में ऐसा पढ़ोगे तो फिर आपको समझ में नहीं आता, फिर बोलोगे सर तो इस पर डिस्कस नहीं किया, समझ में नहीं आता, तो थोड़ा बता देता हूँ उसको मैं।
अब वैज्ञानिकों ने इस डिवाइस को बनाया, इसमें क्या प्रयोग करके देखा कि मान लो हम यहाँ पर ये जो डिस्क है इसको प्लस चार्ज देते हैं या माइनस चार्ज कुछ भी देते हैं, तो वैज्ञानिकों ने क्या देखा कि ये जो दो नीचे में इस तरह से मैं उंगली को करके आपको बता रहा हूँ या दो पेन से मैं आपको बता रहा हूँ, देखो ये ऐसा है, तो जैसे आवेश दिया गया तो दोनों ऐसे फैल गए, दोनों क्या हो गए, फैल गए। तो यहाँ पर वैज्ञानिकों ने इसका क्या निष्कर्ष निकाला कि भाई जैसे हम इसको आवेश दिए धन, तो ये वाले भी गोल्ड लीफ पर पॉजिटिव चार्ज और ये वाले गोल्ड लीफ पर भी पॉजिटिव चार्ज, क्योंकि दोनों एक साथ जुड़े हुए हैं तो उसमें भी पॉजिटिव चार्ज गया, उसमें भी पॉजिटिव चार्ज गया, तो दोनों एक दूसरे को प्रतिकर्षित किए और दोनों क्या हो गए, अलग हो गए। ये कहलाता है स्वर्ण पत्र विद्युतदर्शी। विद्युतदर्शी मतलब एक डिवाइस है, गोल्ड लीफ इलेक्ट्रोस्कोप, ठीक है, इलेक्ट्रोस्कोप है, इससे कोई मेजरमेंट नहीं होता, सिर्फ ऑब्जर्वेशन होता है, सिर्फ हम उसको देखते हैं। ओके, देखो हमारा कोर्स यूट्यूब पर 100% होगा। कुछ स्टूडेंट्स के मैं कमेंट्स जैसे देखा सडन अचानक, तो कुछ लोग को डाउट रहता है। हमारा कोर्स यूट्यूब पर 100% होगा। हमने अपना थीम ही रखा है 95 प्लस, मतलब यूट्यूब के कंप्लीट क्लास को आप बिगिनिंग से लास्ट तक अटेंड करके बिल्कुल 100% मार्क्स आप ला सकते हो। बाकी आपके मेहनत पर डिपेंड करता है। कोई टॉपिक स्किप नहीं करेंगे, कोई टॉपिक छोड़ेंगे नहीं, 100% सिलेबस कराएंगे। क्योंकि जनरली यूट्यूब में बच्चों को एक डाउट रहता है कि सर दो चार चैप्टर, हमारे दो दो प्लेलिस्ट कंप्लीट हैं हिंदी मीडियम के फिजिक्स के, आप देख सकते हैं, जिसमें चैप्टर फर्स्ट से लास्ट तक हमने कंप्लीट पढ़ाया है। अब इस सेशन में हम उसको और एडवांस करके आपको कॉम्पिटिटिव को ध्यान में रख के और ज़्यादा मेहनत करके और पढ़ाएंगे, तो कोर्स कंप्लीट होगा, उसके लिए आप डाउट मत करो, ठीक है। कोर्स कंप्लीट होगा, इसलिए हमने 15 मार्च से ही स्टार्ट कर दिया क्लास, क्योंकि हम चाहते हैं दिसंबर में 100% कोर्स कंप्लीट कर दें और जनवरी कंप्लीट हम रिवीजन करें। मैंने बताया था कि बिहार बोर्ड का एग्ज़ाम फरवरी में होता है, उस समय बच्चे सर एग्ज़ाम आ गया, एग्ज़ाम आ गया बोलते हैं, तो हमको भी लगता है कि अरे थोड़ा सा कोर्स डिले हो गया, इसलिए हमने उसको प्रॉपर शेड्यूल किया है पूरे सेशन का। तो इस हिसाब से हम कोर्स आपको कंप्लीट करेंगे। बाकी आपको मैं बस आपको रेगुलर क्लास में आना है, आप ध्यान रखिए। देखिए जनरली होता क्या है कि आप क्लास स्किप करके आएंगे, एक दिन आए फिर दो दिन नहीं आए फिर आए, तो ऐसे में आपको समझ में नहीं आएगा। रेगुलरिटी जरूरी है, जब तक आप नियमित नहीं रहेंगे तब तक आप अच्छा नहीं कर पाएंगे, तो वो आप पर डिपेंड करता है, ठीक है। चलिए अब हम देखते हैं आवेश का संरक्षण, कंजर्वेशन ऑफ चार्ज। देखो कंजर्वेशन ऑफ चार्ज होता क्या है कि आपको मालूम है कि ऊर्जा संरक्षण का सिद्धांत आप सबने पढ़ा है, ये छोटा सा कॉन्सेप्ट है। ऊर्जा संरक्षण का सिद्धांत क्या कहता है कि ऊर्जा न तो उत्पन्न की जा सकती न तो नष्ट की जा सकती, केवल ऊर्जा का रूप बदला जा सकता है, ये आपको मालूम है। और अभी मैंने बताया electricity is also the form of energy, विद्युत भी तो ऊर्जा का एक रूप है। तो जिस प्रकार से ऊर्जा संरक्षण के नियम में न ऊर्जा उत्पन्न की जा सकती न नष्ट की जा सकती, उसी प्रकार से आवेश संरक्षण का सिद्धांत भी क्या कहता है कि आवेश का जो टोटल मान है वो हमेशा कांस्टेंट होता है, केवल उसका रूप बदलता है। किस तरह से, यहां पर एक हम एक टर्म यूज करेंगे जो कि बहुत इंपॉर्टेंट साइंटिफिक वर्ड है, इसको ध्यान में रखना। किसी विलगित निकाय का, किसी विलगित, हिंदी नाम बड़ा कठिन होता है इंग्लिश से, विलगित इंग्लिश में बोलते हैं आइसोलेटेड, आइसोलेटेड। किसी विलगित निकाय का कुल आवेश, किसी विलगित निकाय का कुल आवेश सदैव नियत होता है, ये कहलाता है। कभी-कभी एग्जाम में आएगा तो एक नंबर या दो नंबर का आपको पूछा जा सकता है और कुछ नहीं इसमें। और ये एक यूनिवर्सल फैक्ट है, ये सार्वभौमिक सत्य है कि किसी भी विलगित निकाय का कुल आवेश सदैव नियत रहता है। क्यों, अब इसको हम थोड़ा समझ लेते हैं। पहले तो मैं आपको बता दूं कि विलगित निकाय किसको बोलते हैं, आइसोलेटेड सिस्टम का मतलब क्या है। देखो, आइसोलेटेड सिस्टम का मतलब होता है जैसे किसी वर्क को हम कंप्लीट कर रहे हैं तो जिन जिन चीज़ों की आवश्यकता हो रही है उस वर्क को कंप्लीट करने के लिए सब मिलकर आइसोलेटेड सिस्टम कहलाएंगे। जैसे ये मेरा इलेक्ट्रॉनिक पेन है और ये मेरा डिजिटल बोर्ड है, ये दोनों मिलकर एक आइसोलेटेड सिस्टम बनाएंगे। क्यों? क्योंकि इस पेन का कोई यूज़ नहीं है जब तक ये बोर्ड नहीं है, और ये बोर्ड कोई काम का नहीं जब तक पेन नहीं है। तो ये हो गया एक आइसोलेटेड सिस्टम। तो जब हम चार्ज डेवलप करते हैं, जब किसी भी बॉडी पर किसी भी ऑब्जेक्ट पर हम चार्ज डेवलप करते हैं तो किसी दूसरे के साथ में फ्रिक्शन होता है। सपोज ये मेरी एक हथेली, दूसरी हथेली, इसको मैंने क्या किया, इस प्रकार से फ्रिक्शन कराया और आवेश उत्पन्न किया, तो ये दोनों मिलके बन गए विलगित निकाय, आइसोलेटेड सिस्टम। अब इस हाथ ने इलेक्ट्रॉन इसको दिया और इसने उसको लिया, तो टोटल सिस्टम का चार्ज तो कांस्टेंट है, क्योंकि जितना वो दे रहा है उतना ही वो ले रहा है। तो आवेश उत्पत्ति का कारण जो हम लोगों ने अभी पढ़ा है, वास्तव में वही क्या है, वहीं से ये बात एक्सप्लेन हो जाता है कि किसी विलगित निकाय का कुल आवेश सदैव नियत होता है। मतलब आवेश यहाँ पर उत्पन्न नहीं हो रहा है, आवेश ट्रांसफर हो रहा है, एक दे रहा है और दूसरा उसको ले रहा है। क्लियर? तो ये कहलाता है क्या है, आवेश संरक्षण का सिद्धांत। अब हम एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक पढ़ते हैं, वो है आवेश का क्वांटमीकरण। और मैं आपको बता दूं, एक छोटा सा टॉपिक इतना एग्जाम में आता है, कौन सा एग्जाम है जिसमें इसको नहीं पूछा जाता होगा।
मतलब जब इस टॉपिक को पढ़ाता हूं तो मैं याद करता हूं कि ये टॉपिक है कितना बड़ा, दो लाइन का टॉपिक है, लेकिन इससे क्वेश्चन बनते कितने हैं, ढेर सारे क्वेश्चन बनते हैं। नीट में तो बिल्कुल पेटेंट है क्वेश्चन इस पर, आईआईटी का तो थोड़ा सा फिजिक्स का लेवल अलग हो जाता है, थोड़ा डिफिकल्ट हो जाता है, लेकिन नीट के लेवल का जो फिजिक्स है उसमें आवेश के क्वांटमीकरण से बहुत क्वेश्चन पूछा जाता है। छोटा छोटा क्वेश्चन इससे बनता है, छोटे छोटे न्यूमेरिकल्स बनते हैं, और बोर्ड एग्जाम में भी इससे छोटा छोटा न्यूमेरिकल पूछा जाता है, टू मार्क्स का, थ्री मार्क्स का। स्टूडेंट मुझसे पूछते हैं सर न्यूमेरिकल्स के लिए कौन कौन सा पार्ट को देखें, सर हमसे न्यूमेरिकल नहीं बनता, कुछ टॉपिक आप बता दो जिसमें से न्यूमेरिकल आता हो। तो इस चैप्टर में पहला नाम इसी का लेता हूँ मैं कि भैया क्वांटमीकरण का न्यूमेरिकल्स को कर लेना, वो बोर्ड एग्जाम में आ सकता है। तो आवेश का क्वांटमीकरण होता क्या है, देखो क्वांटाइजेशन ऑफ चार्ज होता क्या है। तो यह सिद्धांत कहता है कि किसी भी पदार्थ के पास, किसी भी पदार्थ में जो आवेश है, मान लो उसमें Q कुल आवेश है, तो वह जो कुल आवेश है वह उस पदार्थ में एक इलेक्ट्रॉन पर आवेश का पूर्ण गुणज होता है। ठीक है, यहाँ पर मैं कथन की थ्योरी को नहीं लिखता, मैं आपको बार बार बता दिया कि ये पूरा नोट्स हमारे एप्लीकेशन में अवेलेबल है, वहां से आप उसको डिटेल में पढ़ लेना। ठीक है, यहाँ से आप इस तरह से नोट करते जाओ। तो आवेश का क्वांटमीकरण क्या कहलाता है, किसी विलगित निकाय का, किसी विलगित निकाय का संपूर्ण आवेश या किसी पिंड पर, यहां विलगित निकाय का जरूरत नहीं है, कोई एक पर्टिकुलर एक ऑब्जेक्ट है तो भी, तो किसी पिंड का कुल आवेश या किसी पिंड पर उपस्थित कुल आवेश की मात्रा, मतलब क्या है Q, उसके एक इलेक्ट्रॉन पर आवेश का पूर्ण गुणज होता है, मतलब उसका पूर्णांक होता है। जैसे यहां पर मैं थोड़ा सा इसको एक्सप्लेन करके भी लिख दूं, कई बार पता नहीं चलता संकेत क्या है। Q क्या है, यह कुल आवेश है, Q को हम क्या कहेंगे, यह कुल आवेश है। और यहां पर N क्या है, पूर्णांक, N पूर्णांक है, पूर्णांक का मतलब इंटीजर, और पूर्णांक क्या क्या हो सकता है, plus minus one, plus minus two, plus minus three and so on. पूर्णांक का मतलब जो अंक पूर्ण हो, पूर्ण अंक मतलब जो दशमलव में ना हो और जो भिन्नात्मक ना हो, भिन्न में ना हो, उसको हम क्या कहेंगे, पूर्णांक कहेंगे। तो n यहाँ पर एक पूर्णांक है और E क्या है, एक इलेक्ट्रॉन पर आवेश, जो कि होता है 1.6 point six into ten to the power minus nineteen coulomb, ये होता है एक इलेक्ट्रॉन पर आवेश। तो इस सिद्धांत का क्या कहना है कि किसी पदार्थ पर जो कुल आवेश होगा, ठीक है, कोई भी पदार्थ जो होता है उस पर जो कुल आवेश है, वो कुल आवेश जो है उसके एक इलेक्ट्रॉन पर जितना आवेश होता है उसका पूर्ण गुणज होता है, मतलब पूर्णांक होगा। मतलब फॉर एग्जाम्पल यदि किसी पदार्थ पर कितना इलेक्ट्रॉन है, कितना आवेश है बोलेंगे तो उसका आंसर क्या हो सकता है मालूम है, वो हो सकता है प्लस माइनस ई, वो हो सकता है प्लस माइनस टू ई, वो हो सकता है प्लस माइनस थ्री ई, वो हो सकता है प्लस माइनस फोर ई, ऐसा होगा।
ये है इस सिद्धांत का कॉन्सेप्ट। लेकिन, लेकिन यहाँ पर एक महत्वपूर्ण बात यह है कि अभी रिसेंटली कुछ वर्षों पहले वैज्ञानिकों ने कुछ ऐसा पदार्थ खोज लिया है जिसमें अब यह सिद्धांत पूर्णतः पालन लागू नहीं होता और कुछ भिन्नात्मक इलेक्ट्रॉन भी मिल चुका है अभी हमको, और जिसको क्या बोला जाता है, क्वार्क। तो ये नॉलेज भी आपको होना चाहिए कि भैया क्वार्क क्या होता है। तो चलिए हम थोड़ा क्वार्क के बारे में डिस्कस कर लें, कभी किसी कॉम्पिटिटिव एग्जाम में आपको पूछा जा सकता है, बोर्ड एग्जाम में पूछे तभी लिखना, ज़बरदस्ती नहीं लिखना, ठीक है। एक्स्ट्रा ज्ञान मत देना, पूछे तो लिखना। क्वार्क, हिंदी में भी हम इसको क्वार्क ऐसा कहेंगे, क्वार्क। तो क्वार्क क्या होता है, भिन्नात्मक गुणज। अभी मैंने बोला क्वांटमीकरण क्या कहता है कि ये पूर्ण गुणज ही होगा, लेकिन क्वार्क का कॉन्सेप्ट क्या कहता है कि भिन्नात्मक गुणज भी हो सकता है। तो भिन्नात्मक गुणज में क्या क्या हो सकते हैं, देखो दो अभी तक मिल चुका है, plus minus one upon three E और plus minus two upon three E, ये दो मिल चुका है। और इसमें भी इनका अलग-अलग नाम रखा गया है, क्या कि यहाँ पर जो minus one upon three E है उसको बोला जाता है डाउन क्वार्क, डाउन क्यू लिख दिया, क्यू फॉर क्वार्क आप समझ लेना। और plus two upon three E को हम कहते हैं अप क्वार्क, इसको बोलते हैं क्या, अप क्वार्क। तो ये नाम भी आप ध्यान रखना कि क्वार्क क्या होता है, क्वार्क किसको कहा जाता है। ओके, तो ये कहलाता है आवेश का क्वांटमीकरण। एक बार और ध्यान से सुनो, किसी पिंड पर आवेश की कुल मात्रा, किसी पिंड पर आवेश की कुल मात्रा उसके एक इलेक्ट्रॉन पर आवेश का पूर्ण गुणज होता है या पूर्णांक गुणज होता है। देखो आप फिजिक्स के लेक्चर को बहुत ध्यान से क्लास में सुनोगे तो मेरा दावा है कि 90% आप यहीं से तैयार होके जाओगे। बस आपको ध्यान से सुनने का ज़रूरत है, ध्यान से सुनने और समझने का ज़रूरत है। बाकी कॉन्सेप्ट बेस्ड सब्जेक्ट है वो तो यहीं से तैयार हो जाता है, बस एक बार उसको घर में रिवाइज करने के बाद वो हमेशा के लिए तैयार हो जाता है। क्लास में ध्यान नहीं दोगे तो फिर समझ में नहीं आएगा। चलिए इस पर मैं कुछ छोटे-छोटे न्यूमेरिकल्स करा दूं आपको। अभी मैंने आपको बोला कि अभी मैंने आपको बताया कि इस पर से न्यूमेरिकल्स पूछा जाता है। सुभाष क्या सौरभ गुप्ता, देखो हमारा इलेवन ट्वेल्थ क्लास को लेके कोई पेड बैच नहीं है, हम यूट्यूब पर कंप्लीट फ्री पढ़ाते हैं। हम यूट्यूब पर 100% सिलेबस कंप्लीट फ्री पढ़ाते हैं। अभी आपको केमिस्ट्री का भी क्लास प्रोवाइड कराया जा रहा है, उसके लिए हम बहुत मेहनत करते हैं, बहुत मेहनत करते हैं। कोई फी वाला हमारे पास क्लास नहीं है इलेवन ट्वेल्थ बेसिक क्लास के लिए, लेकिन नीट के लिए क्लास हमारा एप्लीकेशन पर चलता है। ठीक है, आप बार बार इंक्वायरी कर रहे हो, मैं आपको बता दूं कि आपको इलेवन ट्वेल्थ के क्लास के ज़रूरत के लिए कोई बैच परचेस करने की ज़रूरत नहीं है, फ्री है। हम उस अंतिम बच्चे तक पहुंचना चाहते हैं जिसको ज़रूरत है।
हम उस अंतिम बच्चे तक पहुंचना चाहते हैं जिसको इस लेवल के एजुकेशन का ज़रूरत है, जो टैलेंटेड है, लेबोरियस है, लेकिन किसी कारण से वह सिंगल रुपीस भी खर्च करने के पोजीशन पर नहीं है, तब भी हम वहाँ तक पहुँचेंगे। तो उसका इंक्वायरी मत करो आप, सब आपको फ्री मिलेगा, यूट्यूब पर सब फ्री मिलेगा और हंड्रेड परसेंट मिलेगा। ऐसा नहीं कि दो चार चैप्टर पढ़ा दिए, बीच बीच का पढ़ा दिए, हंड्रेड परसेंट आपको मिलेगा। चलिए इस पर कंफ्यूज मत होइए आप। एक पदार्थ में हंड्रेड इलेक्ट्रॉनों की कमी है, उसमें आवेश की मात्रा एवं प्रकार बताइए। चलिए ये क्वेश्चन मैंने छोटा सा दिया जो क्वांटमीकरण पर बेस्ड है। एक पदार्थ में हंड्रेड इलेक्ट्रॉनों की कमी है, एक पदार्थ उसके पास सौ इलेक्ट्रॉन कम हो गए, तो पूछता है कि उसमें आवेश कितना होगा और वह किस प्रकार का आवेश होगा, धन आवेश होगा कि ऋण आवेश होगा। चलिए बताइए, फटाफट बताइए कि उस पर कितना आवेश होगा, कितना आवेश होगा उस पर बताइए। Six point two five into ten to the power eighteen, Vaibhav, अरे उतना कैसे होगा, सब इलेक्ट्रॉन की कमी है। Anil Kumar Singh one point six into ten to the power minus seventeen, okay very good very good. इसका आंसर होगा one point six into ten to minus seventeen और किस तरह का पॉजिटिव चार्ज होगा, क्योंकि इलेक्ट्रॉन की कमी है। तो किसी के पास इलेक्ट्रॉन की कमी रहेगी तो निगेटिव चार्ज थोड़ी होगा, इलेक्ट्रॉन कम हो रहा है मतलब पॉजिटिव चार्ज होगा। तो कैसे निकलेगा, ये आवेश के क्वांटमीकरण से निकलेगा। अभी हमने पढ़ा है Q इक्वल टू, बहुत छोटा सा क्वेश्चन है लेकिन कॉन्सेप्ट को प्रॉपर क्लियर करने के लिए मैं कुछ एग्जांपल आपको दे रहा हूं। Q equal to N into E, तो उस पर कितना आवेश होगा बोलता है, तो बस यहां से आप सॉल्व कर लो। कितना इलेक्ट्रॉन है बोलता है, सौ इलेक्ट्रॉन, तो हंड्रेड इलेक्ट्रॉन की कमी है, इलेक्ट्रॉन पर आवेश one point six into ten to the power minus nineteen होगा। इसके दो जीरो इसके साथ ऐड होंगे तो हो जाएगा one point six into ten to the power minus seventeen, इतना कुलाम होगा और पॉजिटिव होगा, ये हो जाएगा पॉजिटिव चार्ज। पॉजिटिव चार्ज क्यों होगा, क्योंकि इलेक्ट्रॉन की कमी हो रहा है। क्वेश्चन में बोला इलेक्ट्रॉन की कमी, यदि इलेक्ट्रॉन की अधिकता बोलता तो क्या बन जाता, वो निगेटिव चार्ज बन जाता। ओके चलो एक क्वेश्चन और छोटा सा करें, इससे आपको थोड़ा सा आइडिया लगेगा कि कॉन्सेप्ट के साथ हम क्वेश्चन कैसे बनाते हैं। इस बार हमारी पूरी प्लानिंग है कि फिजिक्स में कहीं पर भी आपको जब मैथमेटिकल कॉन्सेप्ट पढ़ाया जाएगा तो उससे रिलेवेंट एक दो क्वेश्चन आपको साथ में कराएंगे, ताकि आप बाद में न्यूमेरिकल्स तो कराएंगे ही कराएंगे, और उसके बाद एक क्लास मल्टीपल चॉइस का भी कराएंगे। पूरा कंप्लीट हम आपको हंड्रेड परसेंट प्रिपेयर करना करना चाहते हैं, लेकिन वो आपके मेहनत पर डिपेंड करता है। चलिए बोलिए इसको।
हाँ क्लास रेगुलर होगी सौरभ, बिल्कुल क्लास रेगुलर होगी। कभी कभार कुछ ऐसा प्रॉब्लम हमको भी आ जाता है, हम भी इंसान हैं, तो कुछ ऐसा अर्जेंट वर्क हो गया वो तो वो रेयर केस अलग है, बाकी क्लास रेगुलर होगा, संडे छोड़ के रेगुलर होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्या किसी पदार्थ में six into ten to power minus eighteen coulomb आवेश हो सकता है? क्या मजेदार कॉन्सेप्ट है। देखो क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि क्या किसी पदार्थ में, क्या किसी पदार्थ में six into ten to power minus eighteen coulomb आवेश हो सकता है? बताइए, यस और नो, यस और नो, हाँ या नहीं बताओ। किसी पदार्थ में इतना कुलाम आवेश हो सकता है कि मैं चाहता हूं कि उस पदार्थ को six into ten to power minus eighteen coulomb आवेश दूं, तो क्या मैं ऐसा कर पाऊंगा? यस नो यस नो, कुछ लोग यस कुछ लोग नो। आप लोग तो फिफ्टी फिफ्टी परसेंट हो गया, मैं पढ़ भी नहीं पा रहा हूं कितने लोग यस बोल रहे हैं और कितने लोग नो बोल रहे हैं। Its answer is no, no, but why? इसका आंसर नहीं है। हम किसी पदार्थ को six into ten to the power minus eighteen coulomb आवेश नहीं दे सकते। क्यों? तो इसलिए क्योंकि यह प्रिंसिपल ऑफ क्वांटाइजेशन को फॉलो नहीं करता, यह क्वांटमीकरण के सिद्धांत को फॉलो नहीं करता। क्यों नहीं करता? देखो चेक करके देखें। यदि हम यहां पर इलेक्ट्रॉनों की संख्या निकालें, मान लो यहां पर हम इलेक्ट्रॉनों की संख्या निकालें n, तो Q equal to N into E से n equal to क्या हो जाएगा, Q अपॉन E होगा, ये होगा। अब यदि हम क्या करें, इसके वैल्यू को पुटअप करें तो आवेश कितना दिया हुआ है, ये 6.0 into ten to the power minus eighteen, और यहाँ पर एक इलेक्ट्रॉन पर आवेश होता है 1.6 into ten to the power minus nineteen. इसको सॉल्व करो, इसको यदि हम सॉल्व करें तो ये हो जाएगा सिक्स अपॉन वन पॉइंट सिक्स और इंटू ये हो जाएगा टेन, क्योंकि उधर जाके प्लस नाइनटीन होगा, टेन मतलब sixty upon that equal to, इसको हम लिख सकते हैं sixty upon one point six. Divide करो भाई इसको, सिक्सटी में वन पॉइंट सिक्स को कितना आता है, मैं कैलकुलेटर से कर देता हूँ, करो कितना आता है बताओ, कोई बताओ, चलो फटाफट डिवाइड करके बताओ। सिक्सटी अपॉन वन पॉइंट सिक्स कितना आता है डिवाइड करने से? ए के आकाश कुमार, एन पूर्ण संख्या नहीं है, very good Akash, very good, बहुत अच्छा।
हाँ ये पहला LECTURE है, आज से क्लास शुरू हो रहा है। कितना आएगा? 37.5, ये आता है नियर अबाउट 37.5 ये आएगा। और यह क्या है? पूर्णांक नहीं है, जो कि पूर्णांक नहीं है, जो कि पूर्णांक नहीं है। और क्वांटमीकरण क्या कहता है कि इलेक्ट्रॉनों की संख्या को n को क्या होना चाहिए? पूर्णांक। और 37.5 पूर्णांक नहीं है, इसलिए इसको इतना आवेश दे पाना संभव नहीं है। देखो कितना बेस्ट क्वेश्चन है, ये बहुत बेस्ट कॉन्सेप्ट का क्वेश्चन है, ठीक है। ये क्वेश्चन बहुत बेस्ट है कि किसी पदार्थ को यदि हम इतना आवेश दे सकते हैं कि नहीं है, यदि आपको एग्जाम में पूछा तो आप क्या करो, उसमें एक इलेक्ट्रॉन पर आवेश को डिवाइड कर दो। यदि भाग करने पर यह पूर्णांक आएगा, यदि भाग करने पर पूर्णांक आएगा तो वह दिया जा सकता है, और नहीं आएगा तो नहीं दिया जा सकता, ठीक है, ये ध्यान रखना आप। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, कॉन्सेप्ट क्लियर इसका। अगला एक छोटा सा क्वेश्चन देखते हैं, एक कूलाम आवेश में कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं? ये तो कई बार कई एग्जाम में पूछा जा चुका है। एक कूलाम आवेश में कितना इलेक्ट्रॉन होता है? एक कूलाम आवेश में कितना इलेक्ट्रॉन? हाँ, आज पहला क्लास है भाई, ये तो आपको याद रखना चाहिए। एक कूलाम आवेश में कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं। देखो मान लो हमारे पास कोई पदार्थ है और उसके पास एक कूलाम आवेश है, तो उसमें कितना इलेक्ट्रॉन, कितने इलेक्ट्रॉन की कमी है या कितने इलेक्ट्रॉन की अधिकता है। या ऐसा भी कहा जा सकता है कि किसी पदार्थ में एक इलेक्ट्रॉन, एक कूलाम आवेश उत्पन्न करने के लिए उस पदार्थ को कितना इलेक्ट्रॉन देना चाहिए या उस पदार्थ से कितना इलेक्ट्रॉन निकालना चाहिए, ठीक है। अभिनव ने सही आंसर दिया 6.25 point two five into ten to the power eighteen. Abhinav very good. Akhil Dubey very good, शाबाश। चलो तो ये कैसे निकलेगा? ये डेटा तो आपको ऐसे ही याद रहना चाहिए। ये निकलेगा इस फार्मूला से, इसी से, Q equal to N into E से। तो एक इलेक्ट्रॉन, ठीक है, एक कूलाम आवेश में कितने इलेक्ट्रॉन हो सकते हैं? तो N इक्वल टू क्या किया हमने, Q अपॉन E किया। अब इसमें मान को भर दो, मान भरेंगे तो Q का मान क्या आता है, एक कूलाम आवेश, तो वन हो जाएगा, और ये हो जाएगा one point six into ten to the power minus nineteen. आगे इसको हम सॉल्व करें तो हो जाएगा one upon one point six into ten to the power, ये ऊपर जाके हो जाएगा नाइनटीन। ये इसको सॉल्व करें तो सॉल्व करने से क्या हो जाएगा, ये, ये आ जाता है zero point six two five. Solve कर लेना तो सिक्स पॉइंट टू फाइव, एक जीरो इसके साथ में कम हो जाएगा तो टेन टू द पावर एटीन इतने इलेक्ट्रॉन्स।
इतने इलेक्ट्रॉन्स क्या होंगे, उसको देने पड़ेंगे या उसे निकालने पड़ेंगे। ये दोनों बात ध्यान रखना। मतलब 6.25 point two five into ten to the power eighteen electron किसी पदार्थ को दिया जाए या उससे उतना इलेक्ट्रॉन निकाला जाए, तब उस पदार्थ में एक कूलाम आवेश उत्पन्न हो सकता है। ये ध्यान रखना। तो ये कुछ छोटे छोटे न्यूमेरिकल्स हैं जो ये क्वांटमीकरण पर बेस्ड हैं, ये आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। अब देखो इस चैप्टर, अभी इस आज के लेक्चर का हम लास्ट कॉन्सेप्ट पढ़ते हैं। ये कहलाता है आवेशों की योज्यता, एडिटिविटी ऑफ चार्ज। मैं अभी आपको क्या समझाते जा रहा हूँ, आवेश के पूरे कॉन्सेप्ट आपको मैं बताते जा रहा हूँ। ये आवेश का लास्ट कॉन्सेप्ट है और इसके बाद के क्लास में हम कूलाम के नियम से स्टार्ट करेंगे अपना क्लास। तो आज के क्लास में कंप्लीट हम आवेश के पूरी प्रॉपर्टी को स्टडी किए और फिर इसके बाद हम शुरू करेंगे आवेशों पर कूलाम का नियम। चलिए, तो ये क्या कहलाता है, आवेशों की योज्यता का नियम क्या कहलाता है, एडिटिविटी। मतलब यदि हमारे पास बहुत से आवेश हैं और वो सभी आवेश किसी जगह पर लगे हुए हैं तो उनका जो परिणामी आवेश होगा वो सभी आवेशों के बीजी योगफल के बराबर होता है। जैसे मान लो कहीं पर बहुत से आवेश हैं तो उनका जो कुल आवेश है Q, वो सभी के आवेश के Q1 plus Q2 plus Q3 plus and so on, मान लो अपने पास n आवेश हैं तो ये सभी आवेशों के योगफल के बराबर होता है। तो जब दो या दो से अधिक आवेश किसी स्थिति पर वर्क करते हैं, कहीं होते हैं, तो उनका जो कुल आवेश होता है वो सभी के बीजी योगफल के बराबर होता है। अब यहाँ पर यह ध्यान रखना कि जो धन आवेश है वो धन लिखा जाएगा, वो ऋण आवेश है वो ऋण लिखा जाएगा। चलिए इस पर भी एक छोटा सा क्वेश्चन कर लें तो आपको ज़्यादा अच्छे से वो क्लियर हो जाएगा। कई बार क्वेश्चन करने से कॉन्सेप्ट ज़्यादा अच्छा क्लियर होता है ना। चलिए, तो यहाँ पर एक क्वेश्चन है, किसी निकाय में plus E minus three E five E minus seven E आवेश है, उस निकाय पर कुल आवेश कितना होगा? तो उस निकाय पर जो कुल आवेश क्यू होगा वो कितना हो जाएगा, plus E minus three E plus five E minus seven E, ये होगा। दैट इक्वल, यहाँ माइनस माइनस ऐड हो जाएंगे तो सेवन और थ्री ये हो गया माइनस टेन ई और ये हो गया फाइव और ये प्लस सिक्स ई, इस तरह से कितना हो जाएगा माइनस फोर ई, ये इसका आंसर हो जाएगा। ये कहलाता है एडिटिविटी। मतलब जब दो या दो से अधिक आवेश कहीं पर मिलते हैं तो उनका जो परिणामी आवेश है वो सभी के बीजी योगफल के बराबर होता है, माइनस फोर ई। बहुत छोटा सा कॉन्सेप्ट है, क्लियर। तो ये हम आज का क्लास यहीं पर आज ओवर कर रहे हैं। विद्युत आवेश तथा क्षेत्र में आज का हमारा जो टॉपिक होगा वो कूलाम के ला से स्टार्ट होगा, कूलाम का नियम। देखिए कूलाम का नियम, हमने कुछ महत्वपूर्ण नियम और परिभाषा वगैरह आपको यहाँ पर प्रोवाइड भी करा रहे हैं ताकि स्टेटमेंट आपको साथ में मेरे पढ़ाने के साथ साथ आपको लिखा हुआ भी मिले, कथन कम से कम। तो कूलाम का नियम है क्या? देखो, कूलाम के नियम को पढ़ने से पहले हम एक बार फिर इलेवेंथ क्लास के अपने एक टॉपिक पर जाते हैं जो गुरुत्वाकर्षण का चैप्टर था और जहां पर न्यूटन ने सार्वत्रिक गुरुत्वाकर्षण का नियम दिया। आपने इलेवेंथ क्लास में पढ़ा कि न्यूटन ने जब सार्वत्रिक गुरुत्वाकर्षण का नियम दिया तो उन्होंने बताया कि पूरे ब्रह्मांड में हर पिंड एक दूसरे को आकर्षित किया हुआ है और उनके मध्य लगने वाला जो आकर्षण बल है वह उन दोनों पिंड के द्रव्यमान के गुणनफल के समानुपाती होता है और उनके बीच की दूरी के वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती होता है। और उन्होंने अपने इस नियम को सार्वत्रिक गुरुत्वाकर्षण का नियम कहा। एग्जैक्टली उसी तरह से उसी बात को लेकर कूलाम ने दो आवेशों के मध्य लगने वाले बल के बारे में बताया। एक्चुअल में आप इलेवन ट्वेल्थ क्लास की पढ़ाई के बाद जब कॉम्पिटिटिव एग्जाम का प्रिपरेशन करोगे तो अभी से मेरा आपको सजेशन है कि जब भी आप गुरुत्वाकर्षण के चैप्टर का क्वेश्चन करोगे तो तुरंत आप ट्वेल्थ क्लास में विद्युत आवेश तथा क्षेत्र के पार्ट में चले जाना और इसके क्वेश्चन की प्रैक्टिस करना। 90% कंसेप्ट आपको वर्ड टू वर्ड वही मिलेंगे। इस तरह से थोड़ा सा टेक्निकल प्रिपरेशन करना पड़ता है कॉम्पिटिटिव के लिए कि जो जिस तरह के न्यूमेरिकल हम ग्रेविटेशन में करते हैं उसी तरह के हम न्यूमेरिकल्स यहाँ पर इलेक्ट्रिसिटी में करते हैं। तो चलिए हम पढ़ें कि कूलाम ने क्या बताया। कूलाम ने बताया, यहाँ पर हमने कथन में लिखा भी हुआ है कि मान लो अपने पास दो बिंदु आवेश हैं। मैंने इसके प्रीवियस क्लास में देखो पॉइंट चार्ज के बारे में अभी मैं थोड़ा सा और डिस्कस कर देता हूँ। ये दो बिंदु आवेश हैं और ये दोनों बिंदु आवेश एक दूसरे से कुछ दूरी पर रखे हुए हैं। मान लो इनके बीच की दूरी को हमने ये मान लिया और इन दोनों आवेशों के बीच की दूरी मान लो आर है। ये जो आवेश है ये Q1 आवेश है, ये जो दूसरा आवेश है यह मान लो Q2 आवेश है। तो कूलाम ने बताया कि मान लो दो बिंदु आवेश एक दूसरे से कुछ दूरी पर रखे हुए हैं तो उन दोनों आवेशों के मध्य लगने वाला जो बल है, अब यहां पर एक महत्वपूर्ण बात आप ध्यान देना कि इनके बीच में जो लगने वाला बल है, गुरुत्वाकर्षण का बल केवल आकर्षण बल था, गुरुत्वाकर्षण बल कभी प्रतिकर्षण नहीं हो सकता। लेकिन विद्युत बल आकर्षण भी हो सकता है और गुरुत्वाकर्षण भी हो सकता है, क्योंकि हमने प्रीवियस क्लास में आपको कंप्लीट समझाया कि आवेश दो तरह के होते हैं, द्रव्यमान दो तरह के नहीं होते, लेकिन आवेश दो तरह के होते हैं, धन और ऋण। इसलिए यहाँ पर इनके बीच में जो लगने वाला बल है वह आकर्षण बल भी हो सकता है और प्रतिकर्षण बल भी हो सकता है। तो कूलाम ने बताया कि दो बिंदु आवेशों के मध्य लगने वाला आकर्षण या प्रतिकर्षण बल का जो मान होता है वह उन दोनों आवेशों के गुणनफल के समानुपाती, मतलब Q1 one into Q two इन दोनों के गुणनफल के समानुपाती। पहला बात यह बताया। और दूसरा बात उन्होंने बताया कि उन दोनों आवेशों के बीच के दूरी के वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती होता है। दैट मीन्स दूसरी, दूसरे कथन को हम लिख सकते हैं F proportional to one upon R square, ये रिलेशन नंबर सेकंड। ये इनके कथन में यहाँ पर लिखा हुआ है। एक बार मैं कथन को आपको रीड करता हूँ। देखो, कभी भी किसी भी वैज्ञानिक का कथन और परिभाषा, इसको आप समझने के बाद एग्जाम में समझे हुए लैंग्वेज में मत लिखना, इसको हमेशा आप वर्ड टू वर्ड लिखना, मतलब शब्दशः लिखना। किसको? वैज्ञानिक के कथन को, जैसे कुलाम का नियम, तो बिल्कुल पुस्तक की भाषा में, बुक की भाषा में लिखो, भले आप समझो उसको किसी भी भाषा में, क्योंकि आपकी मार्किंग स्टेटमेंट और डेफिनेशन को वर्ड टू वर्ड लिखने से अच्छी होती है। बाकी एक्सप्लेनेशन आप अपने शब्दों में कर सकते हो, कथन को आप वैज्ञानिक की भाषा में ही लिखोगे। तो यहाँ पर हमने उसको लिखा हुआ है, देखो, दो स्थिर बिंदु आवेशों के मध्य, देखो शब्दों को ध्यान देना, दो स्थिर बिंदु आवेश, क्या क्या विशेषता है उसका, स्थिर है और बिंदु आवेश है। अभी मैं लास्ट में लिमिटेशन में इसके डिस्कस करूंगा इस पर। तो दो स्थिर बिंदु आवेशों के बीच लगने वाला बल उन आवेशों के परिमाणों के या परिणामों के गुणनफल के अनुक्रमानुपाती तथा उनके बीच की दूरी के वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती होता है। यह बल उन आवेशों की मिलाने वाली रेखा के अनुदिश होता है। मतलब क्या कर रहा है, ये जो बल की दिशा है, इनको मिलाने वाली जो रेखा है, देखो इन दोनों आवेश को मिलाने वाली ये व्हाइट कलर के आप लाइन देख रहे हो, इसी के अनुदिश ये बल होता है। ये बात कूलाम ने बताया। क्लियर? तो ये है, ये तो इसका पीडीएफ क्या, इसका पूरा का पूरा नोट्स हमारे एप्लीकेशन पर अवेलेबल है। जिन लोग पूछ रहे हो कि सर इसका पीडीएफ कहाँ मिलेगा, आपको पीडीएफ का क्या टेंशन, पूरा 100% नोट्स मिलेगा हमारे एप्लीकेशन पर। ओरिजिन द लर्नर्स हब, जिसका आपको चैनल के नीचे में एड्रेस मिलता है या उसका लिंक भी आपको मिलेगा, वो आप क्या करो, आप प्ले स्टोर से उसको डाउनलोड करो, प्ले स्टोर से आप, और उसके बाद वहाँ पर जाके स्टडी मटेरियल सेक्शन में पूरा नोट्स दिया हुआ है भाई, पूरा 100% नोट्स दिया हुआ है, तो सब चीज़ आपको वहाँ से मिलेगा। आप यहाँ से ध्यान, ध्यान से टॉपिक को समझो और रफ में लिखो और नोट्स बनाओ। नोट्स हमने आपको प्रोवाइड करा दिया है। अब देखो इन दोनों, इन दोनों स्टेटमेंट को अब यदि हम कंबाइन करें तो दोनों स्टेटमेंट को कंबाइन करने पर क्या मिलेगा अपने को, देखो चलिए अब दोनों स्टेटमेंट को कंबाइन करते हैं तो देयरफॉर यहाँ पर हमको मिलेगा F proportional to F proportional to Q one into Q two upon R square. दोनों कथन को हमने क्या किया, मिक्स कर दिया, तो ये मिलेगा। दैट इंप्लाइज, आगे इसको हम सॉल्व करें तो F इक्वल, यहाँ पर एक कांस्टेंट हम मल्टीप्लाई करेंगे जिसको हम यहाँ पर हम प्रोपोर्शनल कांस्टेंट कहते हैं, और ये K कांस्टेंट है, और उसके बाद Q one into Q two upon R square ये होता है। तो F equal to K into Q one into Q two upon R square होता है। लेकिन बाद में ये जो कांस्टेंट है, इस कांस्टेंट का उन्होंने मान बताया कूलाम ने, उन्होंने प्रयोग करके K का जो वैल्यू बताया प्रोपोर्शनल कांस्टेंट का, उसको उन्होंने बताया one upon four pi epsilon naught. यहाँ पर ये वायु या निर्वात के लिए होता है, one upon four pi epsilon naught. आगे हम इस पर बारी बारी से एक एक चीज़ पर डिस्कस करेंगे। तो one upon four pi epsilon naught के बराबर होता है, जो कि nine into ten to the power nine होता है। ये इसका आंकिक मान होता है। आंकिक मान जब हम न्यूमेरिकल्स बनाते हैं तो न्यूमेरिकल्स बनाते समय क्या करते हैं, हम उसके आंकिक मान को पुटअप करते हैं। तो one upon four pi epsilon naught का जो वैल्यू होता है वो nine into ten to the power nine होता है। अब इस वैल्यू को हम यहाँ पर पुटअप कर दें तो कूलाम का नियम हमको क्या मिल जाएगा, देयरफॉर कूलाम का नियम हमको मिल जाएगा F equal to one upon four pi epsilon naught into Q one into Q two upon R square. ये हमको कूलाम का नियम मिलता है। और कूलाम के नियम का ये जो पोर्शन है यह वायु या निर्वात के लिए है। यहाँ पर जो एप्सिलॉन नॉट यूज किया गया है, एप्सिलॉन नॉट, इसको वायु या निर्वात की, वायु या निर्वात की विद्युतशीलता कहा जाता है। वायु या निर्वात की इसको विद्युतशीलता कहते हैं, इंग्लिश में बोलते हैं परमिटिविटी। परमिटिविटी, ये इसका परमिटिविटी कहलाता है, ठीक है। तो ये वायु या निर्वात का परमिटिविटी कहलाता है, यह ध्यान में रखना। और इसका जो वैल्यू होता है, इसका जो आंकिक मान होता है वह eight point eight five four into ten to the power minus twelve होता है। और इसका यूनिट होता है coulomb square, coulomb square newton inverse metre inverse square. ये ध्यान रखना, ये बहुत इंपॉर्टेंट कांस्टेंट है। ये जो कांस्टेंट है बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि न्यूमेरिकल्स बनाते समय हम इस कांस्टेंट का बहुत ज़्यादा यूज़ करते हैं। जब हम न्यूमेरिकल्स बनाते हैं तो इस कांस्टेंट का हम यूज़ करते हैं। अब एप्सिलॉन नॉट का वैल्यू इतना होता है। यहाँ पर मैंने आपको बताया कि one upon four pi epsilon naught का जो वैल्यू होता है, one upon four pi epsilon naught का जो वैल्यू होता है वह nine into ten to power nine होता है। लेकिन जब हम सिर्फ, हम सिर्फ एप्सिलॉन नॉट की बात करें तो वायु या निर्वात के लिए जो विद्युतशीलता है उसका मान eight point eight five four into ten to power minus twelve coulomb square newton inverse metre inverse square होता है। ओके, तो ये वैल्यू को आपको याद करके रखना है, क्योंकि न्यूमेरिकल्स बनाते समय इसका बहुत जगह यूज होता है, क्वेश्चन में वो वैल्यू आपको दिया नहीं रहेगा, उसको अपने को याद ही रखना है। ओके, अभी हम डिस्कस करेंगे इसके विद्युत आवेश पर डिस्कस करेंगे और बाकी इसके पूरे वैल्यूज पर डिस्कस करेंगे। वन बाय वन हम क्या है इसके पॉइंट टू पॉइंट इस पर डिस्कस करते हैं, ठीक है। तो ये कूलाम का नियम हो जाएगा, इसका यूनिट तो न्यूटन होगा क्योंकि ये बल है। ओके, क्लियर यहां तक आपको। अब यहां पर देखो, जब कूलाम ने अपना नियम दिया तो उसके आधार पर हम एकांक आवेश की परिभाषा करेंगे। कई बार बोर्ड एग्जाम में पूछा जाता है, ये जो टॉपिक है बोर्ड एग्जाम में कई बार दो नंबर का अलग से पूछा गया है, ये टू मार्क्स का अलग से क्वेश्चन पूछा गया है। और क्वेश्चन कैसे पूछता है, एकांक आवेश की परिभाषा लिखो नहीं बोलेगा वो, वो बोलता है कूलाम के नियम की सहायता से एकांक आवेश को परिभाषित करो। या कभी-कभी क्वेश्चन के साथ में ऐड करता है, कूलाम के नियम को लिखो तथा कूलाम के नियम की सहायता से एकांक आवेश को परिभाषित करो, ठीक है। तो कूलाम के नियम की सहायता से हम एकांक आवेश को कैसे परिभाषित करेंगे, यहां पर आप ध्यान से देखना। अभी हमने कूलाम का नियम देखा कि F इक्वल टू होता है nine into ten to the power nine Q one into Q two upon R square, ये देखा। अब यहां पर सपोज यहां पर हम कुछ इस तरह से कंसीडर करें कि इनके बीच में लगने वाला जो बल है F, उसको nine into ten to the power nine newton हम सपोज कर लें कि मान लो दोनों आवेशों के मध्य जो लगने वाला बल है वह nine into ten to the power nine है, ये हमने मान लिया। और ये दोनों जो आवेश हैं Q1 और Q2, इसको हमने Q मान लिया। कहने का मतलब ये क्या, ये समान आवेश, ठीक है, ये दोनों क्या है, समान आवेश है। इस तरह समान आवेश मतलब दोनों परिमाण में भी समान है और दोनों का नेचर भी समान है। नेचर भी समान है मतलब या तो दोनों धन है या तो दोनों ऋण है। इस प्रकार से Q1 बराबर Q2 बराबर Q दोनों समान आवेश हैं और इनके बीच की जो दूरी है R, उसको हम मान लेते हैं वन मीटर। इनके बीच की दूरी को हमने क्या मान लिया, वन मीटर मान लिया। तो इतना कंसीडर करने के बाद, इतना कंसीडर करने के बाद हम देखें कि इसका सिचुएशन किस तरह से बनता है। देखो जब दो नंबर का अलग से पूछेगा, जैसे कई लोग क्या करते हैं, एकांक आवेश किसे कहते हैं, तो ऐसा आवेश जिसका मान इकाई होता है उसे एकांक आवेश कहते हैं। भाई गलत नहीं है आंसर, वो ठीक कह रहा है कि जिसका परिमाण इकाई हो उसको हम एकांक आवेश कहेंगे। लेकिन क्वेश्चन में पूछा गया है अकॉर्डिंग टू कूलाम, कूलाम के नियम की सहायता से, तो आपको एकांक आवेश को परिभाषित करना होगा कूलाम के नियम को हेल्प में लेके। यदि आप कूलाम के नियम की सहायता से नहीं करेंगे तो आपको मार्क्स नहीं मिलेगा। इसलिए ये पूरा, ये पूरा आपको एक्सप्लेनेशन लिखना पड़ेगा, ऐसा चूंकि करके आपको ये स्टार्ट करना पड़ेगा यहाँ से। अब आगे देखो, ये वैल्यू को हम यहाँ पर पुटअप करें तो वैल्यू को यहाँ पर पुटअप करने पर क्या मिलेगा, एफ का मान हमने पुट कर दिया nine into ten to the power nine equal to nine into ten to the power nine, और इंटू दोनों को हमने क्यू मान लिया है, क्यू वन क्यू टू को, तो क्यू इंटू क्यू और दोनों के बीच की दूरी को हमने वन माना है, तो nine into ten to the power nine into Q into Q upon one होगा। अब दैट इम्प्लाइज, इसको हम आगे सॉल्व करें तो यहाँ से क्लियर है कि ये दोनों कांस, ये जो वैल्यू है वो तो कैंसिल आउट हो जाएंगे। इसके कैंसिल आउट होने के बाद हम Q बराबर क्या लिख सकते हैं, देखो ये Q into Q, Q square, Q square equal to one, that implies Q equal to लिख सकते हैं प्लस माइनस वन। अब देखो आवेश एकांक हो गया, अब यहाँ पर एक आवेश एकांक हो गया। अब इसकी परिभाषा हम किस तरह से करेंगे, ये परिभाषा बहुत ध्यान से सुनना। कभी भी देखो एक चीज ध्यान में रखना कि फिजिक्स में जो परिभाषा क्रिएट किया जाता है सूत्र की सहायता से, उनको आप समझो। यदि आप उनको बिना समझे याद कर लिए तो ज़्यादा दिन तक आपका साथ नहीं देने वाला है वो। इसलिए परिभाषाओं को समझ के याद करो। याद तो करना है, याद इसलिए करना है ताकि हमारा लैंग्वेज प्रॉपर रहे, लेकिन समझना इसलिए है ताकि हम उस लैंग्वेज को रटे मत, समझ के लिखें। तो एकांक आवेश की परिभाषा कैसे करेंगे, शब्दशः ध्यान से मेरी बात को सुनना। एक बार यदि आप ध्यान से सुने तो उसका डेफिनेशन आपको फॉर एवर तैयार हो जाएगा। सुनो कैसे, ये जो, जो भी यहाँ पर हम कांस्टेंट रख रहे हैं यह वायु या निर्वात के लिए है। मैंने शुरू से आपको बता दिया कि one upon four pi epsilon naught जो कांस्टेंट होता है वह सिर्फ वायु या निर्वात के लिए होता है, वह माध्यम के लिए नहीं होता। जब माध्यम होता है तो उसके लिए वो क्या होता है मैं अभी आगे आपसे डिस्कस करूंगा, जहां पर हम माध्यम का परावैद्युतांक पढ़ेंगे। अब ध्यान से सुनना, वायु या निर्वात में, यहां से मैं स्टार्ट करता हूं, वायु या निर्वात में एक दूसरे से एक मीटर की दूरी पर स्थित, यहां हमने कंसीडर किया है कि दोनों आवेश एक दूसरे से एक मीटर की दूरी पर स्थित हैं। तो वायु या निर्वात में एक दूसरे से एक मीटर की दूरी पर स्थित दो समान आवेश, समान तथा सजाती भी कह सकते हो, समान है और सजाती भी है। सजाती मतलब दोनों या तो प्लस है या दोनों या तो माइनस है। तो वायु या निर्वात में एक दूसरे से एक मीटर की दूरी पर स्थित दो समान तथा सजाती आवेश यदि एक दूसरे को nine into ten to the power nine newton के बल से प्रतिकर्षित करें, यहां पर प्रतिकर्षित शब्द यूज करना जरूरी है। क्यों जरूरी है? क्योंकि दोनों समान और सजाती आवेश हैं, दोनों या तो पॉजिटिव हैं या दोनों निगेटिव हैं, तो क्या करेंगे, प्रतिकर्षित करेंगे। तो यहाँ पर प्रतिकर्षित शब्द यूज करना जरूरी है। तो एक बार मैं डेफिनेशन को कंप्लीट बोलता हूं, ध्यान से सुनना।
वायु या निर्वात में एक दूसरे से एक मीटर की दूरी पर स्थित दो समान तथा सजातीय आवेश यदि एक दूसरे को nine into ten to the power nine newton के बल से प्रतिकर्षित करें तो ऐसे आवेश एकांक आवेश कहलाते हैं या होते हैं। ये परिभाषा होगा कूलाम के नियम के अकॉर्डिंग। तो जब तक आपको इसी भाषा में नहीं लिखोगे आपको मार्क्स नहीं मिलेगा। क्लियर? चलिए क्लियर। अब हम यहाँ पर हम डिस्कस करते हैं आपेक्षिक विद्युतशीलता, आपेक्षिक विद्युतशीलता या परावैद्युतांक। आपेक्षिक विद्युतशीलता या परावैद्युतांक क्या होता है इस पर हम डिस्कस करेंगे। देखो अभी हमने आपको बताया कि कूलाम का जो नियम होता है ये वायु या निर्वात के लिए, वायु या निर्वात के लिए दो आवेशों के बीच लगने वाला बल F equal to one upon four pi epsilon naught Q one into Q two upon R square होता है। अब किसी माध्यम में, अब हमने क्या किया, बहुत ध्यान से सुनना आगे। अब हमने क्या किया, उन्हीं दोनों आवेशों को, अब हमने उन्हीं दोनों आवेशों को किसी माध्यम में डुबा दिया। हमारे पास Q1 Q2 दो, दो आवेश थे जो कि एक दूसरे से आर मीट, आर दूरी पर रखे थे। वो दोनों आवेश को हम पकड़े, उन्हीं दोनों आवेश को, और उतनी ही दूरी पर हमने सपोज उसको एल्कोहल में डुबा दिया, या सपोज हमने उसको केरोसिन पर डुबा दिया, मिट्टी के तेल पर डुबा दिया। तो जब दोनों आवेश को हम किसी माध्यम में डुबा देंगे तो नेचुरली उनके बीच में लगने वाला जो बल है प्रभावित होगा वो। तो यहाँ पर हम देखेंगे कि दोनों आवेशों को किसी माध्यम में रखने पर किस प्रकार से प्रभाव पड़ता है। तो किसी माध्यम में मान लो डुबाने पर उनमें, उनके बीच लगने वाला बल एफ डैश है, और F dash equal to one upon four pi epsilon naught, और ये के हम जो मल्टीप्लाई कर रहे हैं यही के क्या है यहाँ पर माध्यम का परावैद्युतांक है। ठीक है, ये के को मैं थोड़ा हाईलाइट करके लिखता हूँ, ये के है और इनटू यहाँ पर आवेश वही है Q one into Q two upon R square. इसको हमने दे दिया रिलेशन नंबर फर्स्ट, इसको हमने दे दिया रिलेशन नंबर सेकंड। अब यहाँ पर आप देखो, अब यहाँ पर ध्यान से देखो, यदि हम रिलेशन फर्स्ट में रिलेशन सेकंड को डिवाइड कर दें तो फर्स्ट में सेकंड को डिवाइड करने से क्या होगा, देखो फर्स्ट डिवाइडेड बाय सेकंड, यदि हम पहले में दूसरे को डिवाइड कर दें तो हमको क्या मिल जाएगा, F upon F dash, F upon F dash equal, right side में देखो पूरी क्वांटिटी कैंसिल आउट हो जाएगा केवल के को छोड़ के, और के क्या है हर से अंश में चला जाएगा, और इस प्रकार से ए सॉरी हर से अंश में चला जाएगा, तो F upon F dash equal to K होगा। और ये जो संबंध मिलेगा यही हमको आपेक्षिक विद्युतशीलता या परावैद्युतांक या माध्यम का परावैद्युतांक को डिफाइन करता है। बहुत से बुक में के का वैल्यू एप्सिलॉन आर भी लिखा रहता है, मतलब आर मतलब होता है रिलेटिव परमिटिविटी, या हम के से भी उसको माध्यम का परावैद्युतांक के रूप में हम उसको महसूस मतलब समझते हैं। तो मैं ज़्यादातर के से रिप्रेजेंट करता हूँ, बाकी आप उसको एप्सिलॉन आर भी लिख सकते हो। यहाँ पर मैं रिप्रेजेंट कर देता हूँ ताकि आपको कभी दूसरे बुक में पढ़ने को मिले तो कंफ्यूज मत होना। एप्सिलॉन आर से भी हम उसको रिप्रेजेंट करते हैं। आर मतलब होता है रिलेटिव परमिटिविटी, आपेक्षिक विद्युतशीलता, किसी माध्यम की आपेक्षिक विद्युतशीलता। तो अब इसका परिभाषा क्या हो जाएगा, इसकी यदि हमको यहाँ पर परिभाषा करना है तो परिभाषा हम कैसे कर सकते हैं, यहाँ पर मैं बोल रहा हूँ ध्यान से सुनना। वायु या निर्वात में, वायु या निर्वात में किन्हीं दो आवेशों के मध्य लगने वाला बल, ये वायु या निर्वात में किन्हीं दो आवेशों के मध्य लगने वाला बल तथा किसी माध्यम में उन्हीं दो आवेशों के मध्य लगने वाले बल एफ डैश के अनुपात को परावैद्युतांक कहते हैं, उस माध्यम का परावैद्युतांक कहते हैं। वायु या निर्वात में एक दो आवेशों के मध्य लगने वाला बल, वायु या निर्वात में दो आवेशों के मध्य लगने वाला बल तथा किसी माध्यम में उन्हीं दो आवेशों के मध्य लगने वाले बल के अनुपात को माध्यम का परावैद्युतांक कहते हैं। ये इसकी परिभाषा है के की। क्लियर? तो ये परिभाषा आपको याद रखना है और न्यूमेरिकल बनाते समय इसका आपको यूज करना है। क्लियर यहां तक? नेक्स्ट, नेक्स्ट हम एक छोटा सा क्वेश्चन लिए हैं परावैद्युतांक को समझाने के लिए। पानी का परावैद्युतांक 80 है। यहां पर एक छोटा सा क्वेश्चन हमने लिया हुआ है। इस क्वेश्चन के हेल्प से हम समझेंगे कि परावैद्युतांक को किस तरह से यूज किया जाता है न्यूमेरिकल्स वगैरह में। तो किसी, आ, माध्यम का, माध्यम मतलब पानी का परावैद्युतांक 80 है, इसकी विद्युतशीलता कितनी होगी, विद्युतशीलता मतलब इसकी परमिटिविटी कितनी होगी, ये हमको निकालना है। यहाँ पर एक चीज और ध्यान में रखना कि ये जो हम एफ अपान एफ डैश लिखे हैं, एफ अपान एफ डैश का जो और फार्मूला है वो K equal to, K equal to epsilon upon epsilon naught भी लिख सकते हैं। ठीक है, आर यहाँ पर एक फार्मूला मैं लिख रहा हूँ, K equal to epsilon upon epsilon naught भी होता है, ये भी इसका फार्मूला है। इस फार्मूला को भी आप याद रखना, एप्सिलॉन अपान एप्सिलॉन नॉट होता है के का वैल्यू। ये क्या है, बल के रूप में है और वो क्या है, उसकी विद्युतशीलता के रूप में है। तो के इक्वल टू होता है epsilon upon epsilon naught. Chapter का नोट्स आप लोग एप्लीकेशन से लो, चैप्टर का नोट्स आप लोग एप्लीकेशन से लो, पूरे क्लास ट्वेल्थ के फिजिक्स का आपको नोट्स अवेलेबल है, सभी स्टूडेंट्स वहाँ से नोट्स पढ़ रहे हैं हमारे एप्लीकेशन पर, तो नोट्स के लिए कहीं भटकने का ज़रूरत नहीं। ए टू जेड पहले चैप्टर से आखिरी चैप्टर तक हंड्रेड परसेंट नोट्स आपको प्रोवाइड करा दिया गया है हमारे एप्लीकेशन पर। तो Origin the learners hub application आप डाउनलोड करिए और वहाँ पर आप स्टडी मटेरियल सेक्शन में फ्री नोट्स, उस नोट्स के लिए आपको कोई फी पेड नहीं करना है, वो फ्री अवेलेबल है। एप्लीकेशन में इसलिए डाला हुआ है ताकि आपको एक जगह इकट्ठा पूरा नोट्स मिल जाए। यूट्यूब के डिस्क्रिप्शन में एक एक चैप्टर का डालेंगे तो बहुत सर्च करना पड़ता है, मुझे मालूम है, इसलिए हमने उसको इकट्ठा वहाँ पर डाल दिया है। इंग्लिश मीडियम का भी क्लास स्टार्ट होगा कुछ दिन बाद। चलिए ये क्वेश्चन को आप बनाइए। पानी का पारवैद्युतांक अस्सी है तो उसकी विद्युतशीलता कितनी होगी? अभी मैंने आपको फार्मूला बताया, चूंकि, चूंकि K इक्वल टू होता है एप्सिलॉन अपान एप्सिलॉन नॉट। अब हमको एप्सिलॉन का वैल्यू पूछ रहा है तो इसको हम इस तरह से सॉल्व कर लेते हैं। That implies epsilon equal to हो जाएगा K इंटू एप्सिलॉन नॉट। मैं केवल आपको समझाने के लिए इस क्वेश्चन को बता रहा हूं कि फार्मूला में इसका क्या मतलब है। अब पानी का परावैद्युतांक अस्सी है तो ये वैल्यू हमने अस्सी पुट कर दिया इंटू एप्सिलॉन नॉट, तो एप्सिलॉन नॉट क्या है, इसका वैल्यू हमको याद रखना है। अभी मैं आपको कूलाम्स लॉ पढ़ाते समय बताया कि एप्सिलॉन नॉट का वैल्यू क्या होता है। एप्सिलॉन नॉट का वैल्यू मैंने बताया आपको eight point eight five four into ten to the power minus twelve, ये एप्सिलॉन नॉट का वैल्यू होता है। अब इसको हम मल्टीप्लाई करेंगे तो मल्टीप्लाई करने के बाद इसका value seven point zero eight into ten to the power minus ten, seven point zero eight into ten to the power minus ten coulomb square newton inverse metre inverse square आएगा। ये इसका आंसर होगा इस तरह से। तो एक छोटा सा न्यूमेरिकल्स है, यहाँ पर आप समझ सकते हो कि किस तरह से हम के के वैल्यू से इसका वैल्यू निकाल सकते हैं। बाकी बाद में न्यूमेरिकल कराऊंगा तब तो अलग ढंग से न्यूमेरिकल आपको कराऊंगा। ये सिर्फ और सिर्फ आपको ये बताने के लिए है कि ये फार्मूला कैसे यूज होता है। नेक्स्ट, कूलाम के नियम की सीमाएं। यहाँ पर हम एक बहुत महत्वपूर्ण टॉपिक पर डिस्कस कर रहे हैं, ध्यान से सुनना। बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है कि कूलाम के नियम को लिखो तथा उसकी सीमाएं लिखो। कूलाम के नियम की सीमाएं, तो एक्चुअल में होता क्या है कि न्यूटन ने जो नियम दिया था, न्यूटन ने जो सार्वत्रिक गुरुत्वाकर्षण का नियम दिया था, उसको उन्होंने सार्वत्रिक बोला, यूनिवर्सल बोला। क्यों बोला मालूम है? क्योंकि न्यूटन का नियम में कोई कंडीशन अप्लाई नहीं होता। पूरे ब्रह्मांड में कहीं पर भी वो अप्लाई हो सकता है, वायु में, निर्वात में, पानी के अंदर, कहीं भी, छोटे द्रव्यमान के लिए, बड़े द्रव्यमान के लिए, द्रव्यमान पास है तो, द्रव्यमान बहुत दूर है तो, इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन से लेकर सूर्य और पृथ्वी के बीच तक वह नियम अप्लाई होता है। लेकिन कूलाम का नियम ऐसा नहीं है। कूलाम का नियम कंडीशनल है, मतलब इसके लिमिटेशंस हैं। लिमिटेशंस मतलब किस सीमा तक ये काम करेगा। तो इसके तीन पॉइंट को हमको डिस्कस करना है, ये एग्जाम में आपको पूछा जा सकता है। तो पहला पॉइंट क्या है, देखो, यह नियम केवल बिंदु आवेश के लिए सत्य है। मैंने आपको प्रीवियस क्लास में डिस्कस किया था कि बिंदु आवेश का मतलब ऐसा पॉइंट हो ऐसा जरूरी नहीं होता। बिंदु आवेश जनरली स्फेरिकल इमेजिन करते हैं हम, और इसका सबसे बड़ा कंडीशन यह है कि दो आवेश जो रखे हुए हैं उनके बीच की जो दूरी है वह आवेश के परिमाण के कंपैरिजन में बहुत अधिक हो, तब हम उसको बिंदु आवेश कहते हैं। तो यहाँ पर कहा गया है कि जो आवेश है यह नियम केवल बिंदु आवेश के लिए सत्य है, मतलब नियम सिर्फ बिंदु आवेश के लिए सत्य होता है। दूसरी बात, यह नियम केवल स्थिर आवेशों के लिए सत्य होता है, केवल स्थिर आवेश के लिए सत्य है। इसीलिए आपने कूलाम के नियम में पहला सेंटेंस देखा होगा, देखो इसीलिए बोला कि मैं कथन को याद करके लिखना है। देखो कूलाम ने अपने नियम में क्या लिखा है, दो स्थिर बिंदु आवेशों के बीच। तो एक एक शब्द को आपको ध्यान देना है। यदि आपको बोर्ड एग्जाम में 100% मार्क्स गेन करना है फिजिक्स में, तो एकदम छोटी-छोटी बातों को केयर। कई लोग लिख देते हैं दो आवेशों के बीच लगने वाला बल, ये स्थिर बिंदु आवेश को हटा देते हैं और बोल देते हैं दो आवेशों के मध्य लगने वाला बल। तो एक्चुअल में वो परफेक्ट डेफिनेशन नहीं है। दो स्थिर बिंदु आवेश कहना मस्ट कंपलसरी है, बहुत जरूरी है। किसी भी दो आवेश के बीच थोड़ी लग जाएगा वो, दो बिंदु, दो स्थिर बिंदु आवेशों के मध्य लगेगा। तो देखो यहाँ पर हम लिमिटेशन में यहाँ पर बता रहे हैं आपको कि इसका जो ये वैल्यू है कि यह नियम केवल बिंदु आवेश के लिए सत्य है, यह नियम केवल स्थिर आवेशों के लिए सत्य है, गतिशील आवेशों के लिए नहीं। साफ-साफ लिमिटेशन में लिखा गया है कि यह गतिशील आवेशों के लिए लागू नहीं होता। उसके बाद देखो, यह नियम अधिक दूरियों, बहुत अधिक दूरी, यदि दो आवेशों के मध्य दूरी बहुत अधिक हो तथा ten to the power minus fifteen metre से कम दूरी के लिए सत्य नहीं होता। मतलब दूरी बहुत अधिक हो, बहुत अधिक का कोई रेंज नहीं होता, बहुत अधिक तो इन्फिनिटी हो जाता है, लेकिन मिनिमम का रेंज है कि उसके बीच का जो डिस्टेंस है ten to the power minus fifteen metre से कम ना हो। यदि उनके बीच की दूरी से कम हो जाए तो कूलाम का नियम लागू नहीं होता। तो ये जो सीमाएं बता रहा हूं इसके पॉइंट्स कॉम्पिटिटिव एग्जाम में पूछे जाते हैं।
ये पॉइंट कई बार कॉम्पिटिटिव एग्जाम में पूछा गया है कि कूलाम के नियम लागू होने के लिए दो आवेशों के मध्य के बीच, बीच की दूरी कम से कम कितनी होनी चाहिए या कम से कम किससे, किससे कम नहीं हो सकता, तो ten to the power minus fifteen metre से कम नहीं हो सकता, उससे अधिक ही होना चाहिए। ठीक है, चलिए आगे देखिए। अब हम देखते हैं स्थिर विद्युत बल और गुरुत्वाकर्षण बल की तुलना। ये एक ऐसा टॉपिक है जो बोर्ड एग्जाम में आ सकता है, बहुत बार पूछा गया है और बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट वाला टॉपिक है। अभी मैं स्टार्टिंग से ही बार बार आपको बोल रहा हूं कि स्थिर वैद्युत बल और ये दो दो बल हैं, स्थिर वैद्युत बल और गुरुत्वाकर्षण बल। मैंने चैप्टर के डिस्कशन का स्टार्टिंग भी इन्हीं दोनों से किया है। जब मैं आपको पढ़ाना शुरू किया कूलाम का नियम, तो सबसे पहले यही बात बोला कि स्थिर विद्युत बल और गुरुत्वाकर्षण बल आपस में तुलनात्मक हैं, दोनों का नेचर एक जैसा है। तो यहाँ पर हम देखेंगे कि स्थिर विद्युत बल जो कूलाम ने दिया और गुरुत्वाकर्षण बल जो न्यूटन ने दिया, इसका हम कंपेयर करेंगे कि इनके बीच में किस तरह का कंपैरिजन है। गणितीय रूप से तुलना करेंगे और सामान्य उसमें जो अंतर पूछता है एग्जाम में वो तो अलग चीज़ है, इन दोनों में अंतर अलग है और तुलना अलग है। यहाँ पर हम उसका मैथमेटिकल मतलब उसके न्यूमेरिक वैल्यू का तुलना करेंगे। तो देखो यहाँ पर हम इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन के मध्य लगने वाले बल के बारे में हम बात करें तो देखो सपोज यहाँ पर हम इमेजिन करते हैं कि एक न्यूक्लियस में पॉजिटिव चार्ज पार्टिकल है प्रोटॉन, और आपको मालूम है कि इलेक्ट्रॉन क्या होते हैं, इसके चारों ओर घूमते हैं। हम्म, देखो ध्यान से, ये पॉजिटिव चार्ज पार्टिकल प्रोटॉन है और ये निगेटिव चार्ज पार्टिकल क्या है, इलेक्ट्रॉन है। ये इलेक्ट्रॉन है और ये प्रोटॉन है। अब आपको मालूम है कि इलेक्ट्रॉन अपने नाभिक के चारों ओर गति करता है। मैंने आपको पहले भी डिस्कस किया कि प्रोटॉन का मास ज़्यादा होता है इलेक्ट्रॉन के कंपैरिजन में, इसलिए वो हैवी पार्टिकल होने के कारण न्यूक्लियस के सेंटर पर होता है और इलेक्ट्रॉन उसके चारों ओर चक्कर लगाता है। अब आपको ये बात पता है कि कोई भी पिंड, कोई भी पिंड यदि वृत्तीय गति करता है तो वृत्तीय गति करने के लिए उसके पास अभिकेंद्र बल होना चाहिए। बिना अभिकेंद्र बल के कोई भी पिंड वृत्तीय गति नहीं कर सकता। तो नेचुरली यहां पर इलेक्ट्रॉन के पास अभिकेंद्र बल होगा। ये इलेक्ट्रॉन जब प्रोटॉन के चारों ओर, न्यूक्लियस के चारों ओर घूम रहा है तो इसके पास निश्चित रूप से क्या होगा, सेंट्रीपेटल फोर्स होगा, मतलब अभिकेंद्र बल होगा। तो अब यहाँ पर सवाल ये उठता है कि भाई इसको अभिकेंद्र बल मिलता कहाँ से है? तो यहाँ पर अभिकेंद्र बल के इसके पास दो रिसोर्स हैं, इसके पास अभिकेंद्र बल के दो रिसोर्स हैं। क्या क्या रिसोर्स हैं, चलिए हम इस पर डिस्कस करें कि भाई इसके पास कौन कौन से दो स्रोत हैं। तो पहला स्रोत तो यह है कि इन दोनों के अपने द्रव्यमान हैं, इन दोनों के अपने द्रव्यमान हैं। इसका द्रव्यमान मान लो, इसका द्रव्यमान है एम ई, एम ई मतलब मास ऑफ इलेक्ट्रॉन, और इसका द्रव्यमान है मान लो M P, mass of proton. तो जब दोनों के द्रव्यमान हैं तो न्यूटन का कहना है कि इस ब्रह्मांड में प्रत्येक पिंड जिनके पास द्रव्यमान है एक दूसरे को आकर्षित करते हैं, तो निश्चित रूप से इनके बीच में जो लगने वाला बल है वो गुरुत्वाकर्षण बल के कारण होगा। लेकिन अब दूसरी बात क्या कि इसमें आवेश होता है, इसमें इलेक्ट्रॉन में आवेश होता है जिसको मैंने कह दिया क्यू ई, मतलब इलेक्ट्रॉन का आवेश, और प्रोटॉन के पास भी आवेश होता है जिसको मैंने कह दिया क्यू पी। तो दोनों के पास जब आवेश होता है तो अभी कूलाम ने बताया कि दो आवेशों के मध्य भी बल लगता है। तो भैया यहाँ बड़ा कंफ्यूजन हो गया। कैसे बड़ा कंफ्यूजन हो गया कि द्रव्यमान के कारण लगने वाला बल और उसके आवेश के कारण लगने वाले बल में कौन बल जिम्मेदार है उसको अभिकेंद्र बल प्रदान करने के लिए, लग तो दोनों रहे हैं। तो एक बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है कि यहां पर हमको समझना है कि इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन के बीच में जो आकर्षण बल लग रहा है वह न्यूटन के अकॉर्डिंग मास के कारण और कूलाम के अकॉर्डिंग चार्ज के कारण है। तो हमको इन्हीं दोनों का तुलना करना है कि वास्तव में भैया बल किसके कारण है और कौन किसका कितना गुना है, कितना कम या ज़्यादा है। तो दोनों मान को हम भरते हैं देखो, और दोनों के लिए हम निकालते हैं बारी बारी से। तो सबसे पहले अकॉर्डिंग टू न्यूटन, हम सबसे पहले न्यूटन के हिसाब से बल निकालें, और इसको मैं लिख रहा हूं F N, N for Newton. F N लिखा है मतलब न्यूटन के कारण लगने वाला, मतलब न्यूटन के कारण, मतलब <laughs> न्यूटन के कारण बल नहीं लग रहा है, द्रव्यमान के कारण लग रहा है, लेकिन न्यूटन ने बताया था इसलिए हमको न्यूटन बल कह रहे हैं, ठीक है। फिर आप सोचोगे कि न्यूटन के कारण बल, न्यूटन तो साइंटिस्ट है ना। तो six point six seven into ten to the power minus eleven into into electron का द्रव्यमान। एक बार मैं संकेतों में लिख दूं, क्या संकेतों में लिख देता हूं एक बार तो ज्यादा अच्छा क्लियर होगा। जी, उसके बाद mass of electron into mass of proton और उनके बीच का दूरी आर, मान लो इसके बीच की दूरी को हमने आर मान लिया। अब इसके मान को पुटअप कर देते हैं, six point six seven into ten to the power minus eleven into electron का मास कल ही मैंने बताया था आपको nine point one into ten to the power minus thirty one. इसके पहले वाले क्लास में सब मैं बताया हुआ हूँ। देखो आप लोग क्लास रेगुलर आओगे तो आपका इम्प्रूवमेंट ज़बरदस्त होगा।
कल भी मैंने आपसे डिस्कस किया था कि जितने स्टूडेंट रेगुलर क्लास ज्वाइन करेंगे उनको तो सवाल ही नहीं कि कोई चीज़ समझ में ना आए। प्रॉब्लम उनको होता है जो क्लास स्किप कर देते हैं या बीच-बीच में क्लास एब्सेंट करते हैं, उनको प्रॉब्लम होता है। तो चलो, मास ऑफ प्रोटॉन कितना होता है? 1.67 into ten to the power minus twenty seven, और इनके बीच की दूरी को अभी हम आर ही लिखते हैं, दूरी हमको पता नहीं लेकिन उसको हम आर के रूप में लिखेंगे। ये हो गया अकॉर्डिंग टू न्यूटन। अब हम लिख लेते हैं अकॉर्डिंग टू कूलाम। अब कूलाम्स के अकॉर्डिंग हम इसको लिखें तो उसको हम कह देते हैं F C force. F C मतलब C for Coulomb, Coulomb force. तो कितना होता है? Nine into ten to the power nine into charge, charge on electron into charge on proton और अपान आर का स्क्वायर। ये क्लियर। अब इसके मान को हम भरेंगे तो यहां पर एक महत्वपूर्ण बात है कि इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन के द्रव्यमान तो अलग-अलग होते हैं, इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन के द्रव्यमान अलग-अलग होते हैं, लेकिन उनका आवेश बराबर होता है। ये एक मजेदार रिलेशन है उनमें कि वो छोटे बड़े होते हैं मास में, लेकिन आवेश बराबर रखते हैं। इसके पास भी 1.6 point six into ten to the power minus nineteen coulomb होता है प्रोटॉन के पास, और इलेक्ट्रॉन के पास भी 1.6 point six into ten to the power minus nineteen coulomb होता है। बस दोनों में अंतर यह है कि एक धन आवेशित होता है, एक ऋण आवेशित होता है, इसीलिए तो इनकी संख्या समान होती है और पदार्थ जो होता है वह विद्युततः उदासीन होता है। जब तक इनकी संख्या को डिस्टर्ब ना करें इनमें आवेश उत्पन्न नहीं होता। ये प्रीवियस क्लास में हमने कंप्लीट डिटेल डिस्कस किया हुआ है। चलिए इसके मान को भरें तो क्या हो जाएगा, nine into ten to the power nine into, अब दोनों आवेश का मान पुटअप कर दो, धन ऋण लिखने की जरूरत नहीं है, one point six into ten to the power minus nineteen into one point six into ten to the power minus nineteen और अपान आर स्क्वायर. तो ये हो गया gravitational force relation number first और ये हो गया Coulomb force relation number second. अब चूंकि हमको दोनों में तुलना करना है तो एक में दूसरे को विभाजित कर देते हैं, भाग कर देते हैं। अब आप सोचो इतने बड़े बड़े वैल्यू को भाग दे के गुणा भाग करके परीक्षा में लिखना है, तब तो आधा घंटे का काम यही हो गया। तो भाई ऐसा नहीं करना है, इतना कैलकुलेशन वहाँ नहीं करना है बोर्ड एग्जाम में, ना तो कॉम्पिटिटिव एग्जाम में। सीधा सीधा डिवाइड करके हमको डेटा को याद करके रखना है कि कितना आता है भाग देने से। चलिए तो हम इसको भाग दे के देखें और डायरेक्ट रिलेशन को लिखूं मैं तो डायरेक्ट यहाँ पर रिलेशन लिख रहा हूँ, इसलिए first divided by second, first में सेकंड को डिवाइड करने से हमको क्या मिलता है, F C upon F N. ये सेकंड में फर्स्ट को डिवाइड किया समझ, जैसा मैं वहां रिलेशन लिखा हूं उसके हिसाब से सेकंड डिवाइडेड बाई फर्स्ट है भाई, क्योंकि मैं कुलाम नियम को सेकंड दिया हूं। तो ये क्या हो जाएगा, F C Upon F N equal to ये आता है two point two seven into ten to the power thirty nine. अब इतना आता है, आपके पास समय हो, फुर्सत हो तो गुणा भाग करके देख लेना, और नहीं समय है तो करके देखने की जरूरत नहीं है, आप उसको याद कर लेना। भाग देने से इतना आएगा two point two seven into ten to power thirty nine. कई बार ये डेटा आपको कुछ बुक में अलग-अलग मिल सकता है, क्योंकि ये नेग्लिजिबल क्वांटिटी है दस के घात उनतालीस के सामने, तो इसका तो कोई महत्व है नहीं। तो अगले लाइन में हम क्या लिख सकते हैं, therefore F C, F C equal to क्या हो जाएगा, two point two seven into ten to the power thirty nine into F N. मतलब ये रिलेशन क्या बोल रहा है भाई, ये रिलेशन क्या कहता है, ये रिलेशन कहता है कि इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन के बीच में लगने वाला जो स्थिर वैद्युत बल है वह न्यूटन मतलब उसके गुरुत्वाकर्षण बल का दस की घात उनतालीस गुना होता है, दस की घात उनतालीस। अब सोचो, कूलाम फोर्स न्यूटन फोर्स का दस के घात उनतालीस गुना होता है। मतलब वास्तव में देखा जाए तो इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन के बीच में जो आवश्यक अभिकेंद्र बल उत्पन्न हो रहा है, जो इलेक्ट्रॉन को उसके चारों ओर घुमा रहा है, उसके लिए विद्युत बल ज़्यादा जिम्मेदार है बजाय कि गुरुत्वाकर्षण बल के। इनके बीच में आवेश नहीं होता तो इसको उतना अभिकेंद्र बल नहीं मिलता कि वो गोल गोल घूमता, वो तो सारे के सारे इलेक्ट्रॉन फ्री इलेक्ट्रॉन हो जाते हैं। कोई क्वांटम नंबर नहीं होता, कुछ नहीं होता, कोई principal quantum number, azimuthal quantum number, कुछ नहीं होता। ये सब हो रहा है आवेश के कारण, क्योंकि ये कॉन्सेप्ट क्या कहता है कि कूलाम का जो फोर्स है वह न्यूटन के फोर्स का दस का घात उनतालीस गुना होता है। मतलब ज़्यादा कौन हुआ, कूलाम, दस के घात उनतालीस गुना ज़्यादा हुआ। ठीक है, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, कई बार इसको बोर्ड एग्जाम में पूछा जाता है। तीन नंबर का पूछने लायक क्वेश्चन है, बोलता है कि स्थिर वैद्युत बल तथा गुरुत्वाकर्षण बल की तुलना कीजिए। ये टॉपिक का हमारा नाम है, स्थिर वैद्युत बल और गुरुत्वाकर्षण बल की तुलना, comparison between electrostatic force and gravitational force. Next topic, next topic हम देखें,
हम आज पढ़ेंगे विद्युत क्षेत्र की तीव्रता। विद्युत क्षेत्र की तीव्रता क्या होता है ये सबसे पहले आज हमको पढ़ना है। तो यहाँ पर बहुत ध्यान से सुनना, आपके विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का कॉन्सेप्ट क्या है। सबसे इंपॉर्टेंट टर्म है यह इलेक्ट्रिसिटी का, क्योंकि मेरा जहाँ तक एक्सपीरियंस है मैंने देखा है कि बहुत बार स्टूडेंट क्या करते हैं, उनको किसी भी फिजिकल क्वांटिटी का प्रॉपर कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं रहता और उस वर्ड का वो बार-बार यूज करते रहते हैं। जैसे विद्युत क्षेत्र की तीव्रता, विद्युत क्षेत्र की तीव्रता हम बार-बार बोल रहे हैं, बार-बार यूज कर रहे हैं, बट अपने को उसका रियल सेंस नहीं पता रहता कि भाई वास्तव में विद्युत क्षेत्र की तीव्रता है क्या। तो इसके कारण बड़ी परेशानी होती है। तो थोड़ा ध्यान से स्टार्टिंग से आप समझना। देखो, सबसे तो पहले हम ये समझ ले कि वास्तव में विद्युत क्षेत्र क्या है। विद्युत क्षेत्र क्या है, उसके बाद हम उसकी तीव्रता पर बात करेंगे। तो किसी भी क्षेत्र का मतलब होता है जहां तक उसका प्रभाव हो। जैसे आपने इलेवेंथ क्लास में ग्रेविटेशनल फील्ड पढ़ा, गुरुत्व क्षेत्र पढ़ा, तो गुरुत्व क्षेत्र में आपने क्या पढ़ा? पृथ्वी के चारों ओर का वह क्षेत्र जहां तक गुरुत्व का प्रभाव होता है। एग्जैक्टली उसी तरह से मान लो अपने पास कोई आवेश है, सपोज इमेजिन करो कि अपने पास ये कोई प्लस चार्ज है। अब ये प्लस चार्ज क्या करेगा, अपने चारों ओर एक क्षेत्र निर्मित करेगा। तो सपोज ये मैंने ब्लू बॉर्डर लाइन जो बनाया है वहां तक उस आवेश का प्रभाव है। तो किसी भी आवेशित पिंड के, चाहे वो ऋण आवेश हो चाहे वो धन आवेश हो, उसके चारों ओर जहां तक उसका प्रभाव होता है वह विद्युत क्षेत्र कहलाता है। ये तो हो गई बात किसकी, विद्युत क्षेत्र की। अब हम देखें उसकी तीव्रता क्या है। तो विद्युत क्षेत्र की तीव्रता को समझने के लिए सबसे पहले आपको एक इंपॉर्टेंट यहाँ पर नोट लिख रहा हूँ, इस नोट को आपको ध्यान से समझना है। वो नोट ये है कि वैज्ञानिकों ने क्या किया, हमारे पास धन आवेश था और ऋण आवेश था, उसमें से धन आवेश को, वो भी एकांक धन आवेश को, कल मैंने कूलाम्स लॉ पर आपको समझाया है, तो एकांक धन आवेश को, एकांक धन आवेश को परीक्षण आवेश माना। एकांक धन आवेश को क्या माना, परीक्षण आवेश, टेस्ट चार्ज। परीक्षण आवेश का मतलब इसको क्या माना गया, टेस्ट चार्ज, ये टेस्ट चार्ज। तो एकांक धन आवेश का मतलब क्या हुआ, एकांक मतलब ऐसा आवेश जिसका वैल्यू, जिसका जो परिमाण है वो इकाई हो, लेकिन उसका नेचर क्या हो, धन हो, मतलब वह पॉजिटिव हो। तो एकांक धन आवेश को वैज्ञानिकों ने परीक्षण आवेश माना। अब यहाँ आपके दिमाग में एक क्वेश्चन आता है, मुझे मालूम है, जनरली स्टूडेंट्स जब ये मैं पढ़ाता हूँ तो मुझसे पूछते हैं कि सर धन आवेश को ही, एकांक धन आवेश को ही परीक्षण आवेश क्यों माना गया, ऋण आवेश को क्यों नहीं माना गया? तो एक्चुअल में ऐसे क्वेश्चन का कोई आंसर नहीं है, क्योंकि एक कन्वेंशन है। कन्वेंशन मतलब परिपाटी। कुछ चीज़ों को फिजिक्स में या साइंस में हम कंसीडर कर लेते हैं, मान लेते हैं और उसको हम यूनिवर्सल फैक्ट की तरह बिहेव में लाते हैं।
जैसे आपने प्रकाश के चैप्टर में पढ़ा होगा, आगे भी ट्वेल्थ क्लास में भी आप पढ़ोगे कि आपतित किरण की दिशा में मापी गई दूरियों को धनात्मक लेते हैं, या जब हम किरचॉफ का नियम पढ़ते हैं तो बोलते हैं कि संधि की ओर जाने वाली विद्युत धाराओं को धनात्मक लेते हैं। ये सब परिपाटी कहलाते हैं, इंग्लिश में हम इसको कन्वेंशन कहते हैं, जो कि माना गया चीज़ है। तो ध्यान में रखना, इसमें आपको कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए कि एकांक धन आवेश को ही परीक्षण आवेश माना गया, लेकिन उसको फिर यूनिवर्सल फैक्ट की तरह सबने स्वीकार किया कि भाई ये मानना है। अब हमारे दिमाग में क्वेश्चन ये आना चाहिए कि एकांक धन आवेश या परीक्षण आवेश मानने का जरूरत क्यों पड़ा। तो एक्चुअल में जो हम पढ़ने वाले हैं विद्युत क्षेत्र की तीव्रता, उसको डिफाइन करने के लिए हमको परीक्षण आवेश की आवश्यकता होती है, परीक्षण आवेश का जरूरत पड़ता है। इसी के अकॉर्डिंग हम क्या करते हैं, इसका यूज करते हैं। वॉइस, वॉइस क्लियर नहीं है क्यों? वॉइस क्लियर नहीं है? वॉइस स्लो है? एक मिनट मैं खुद चेक कर लेता हूं। वॉइस तो क्लियर है भाई, वॉइस क्लियर है। आप लोग के साइड से कोई प्रॉब्लम होगा, आप परेशान मत हो, आप थोड़ा साउंड बढ़ा के सुनो। वॉइस क्लियर है और बहुत अच्छा है। तो मैंने क्या बताया कि परीक्षण आवेश, टेस्ट चार्ज इसको माना जाता है। तो इसका नेचर कैसे होगा? पॉजिटिव होगा और ये एकांक होगा, मतलब प्लस वन, ऐसा कह सकते हो प्लस वन। तो ये है इलेक्ट्रिक फील्ड। अब देखो, मान लो हमारे इलेक्ट्रिक फील्ड में कोई एकांक धन आवेश रखा है, ये मान लो प्लस क्यू आवेश है, इसको हमने प्लस क्यू आवेश कहा, और मान लो यहाँ पर हम एक दूसरा आवेश रखते हैं, वो क्या है, प्लस वन आवेश है। ये हमने कहाँ रखा, इस विद्युत क्षेत्र में रखा। तो जब विद्युत क्षेत्र में हम इस प्लस क्यू आवेश को रखेंगे तो इन दोनों के बीच में बल लगेगा, इन दोनों के बीच में बल लगेगा, प्रतिकर्षण बल लगेगा। मान लो निगेटिव फील्ड होता, मान लो जो विद्युत क्षेत्र हमने निर्मित किया है वो ऋणात्मक होता तो आकर्षण बल लगता, और हमने यदि धनात्मक क्षेत्र उत्पन्न किया हुआ है तो यहाँ पर प्रतिकर्षण बल लगेगा, क्योंकि यह तो पॉजिटिव ही रहेगा। एकांक धन आवेश जो परीक्षण आवेश है वो कभी निगेटिव नहीं हो सकता, वो ऑलवेज पॉजिटिव होगा। ओके, तो अब इसकी परिभाषा क्या हो जाएगी, देखो यहाँ पर जो एकांक धन आवेश रखा है वह जितने बल का अनुभव करता है उसे हम विद्युत क्षेत्र की तीव्रता कहते हैं। जैसे सबसे पहले हम कूलाम के नियम से लिखें कि F इक्वल टू होता है one upon four pi epsilon naught Q one into Q two upon R square. ये होता है दो आवेशों के मध्य कि हमारा ये जो दूसरा आवेश है, ये हमारा जो दूसरा आवेश है वह क्या है, इकाई है। कहने का मतलब यदि हम यहाँ पर कंडीशन अप्लाई करें, क्या कंडीशन अप्लाई करें कि यदि जो दूसरा आवेश है Q2 वह इकाई हो, तो उस कंडीशन में केवल एक आवेश होगा Q1, जिसको हम Q मान लेते हैं। ये जो हम Q आवेश है उसको हम ना Q मान लेते हैं। तो उस समय ये जो बल होगा उसका मान हो जाएगा one upon four pi epsilon naught, ये हो जाएगा Q अपान आर स्क्वायर. और इस कंडीशन में हम इसको बल ना कह के इसके नाम को बदल देते हैं और इसको बोलते हैं विद्युत क्षेत्र की तीव्रता और E से प्रदर्शित करते हैं। इस प्रकार से यहाँ पर ये जो विद्युत क्षेत्र की तीव्रता है उसका फार्मूला हो जाता है ये E equal to one upon four pi epsilon naught Q upon R square. तो इसकी परिभाषा हम कैसे करेंगे, ध्यान से सुनना। देखो मैंने आपको पढ़ाना स्टार्ट किया उसके पहले बोल दिया कि यदि आपको विद्युत क्षेत्र की तीव्रता समझ में नहीं आया तो मान के चलो आपको पूरा चैप्टर समझ में नहीं आएगा। याद करने की बात नहीं कर रहा हूं, मेरे शब्दों को ध्यान देना, समझने की बात कर रहा हूं मैं। जब तक आप विद्युत क्षेत्र की तीव्रता को बहुत अच्छे से नहीं समझेंगे तो आगे का कोई भी टॉपिक समझ में नहीं आने वाला है, इसलिए उसको बहुत ध्यान से आप समझो। अब देखो यहाँ पर हम ये देखें कि एकांक आवेश इतना बल का अनुभव कर रहा है उसको विद्युत क्षेत्र की तीव्रता कहते हैं। यदि मैं इसमें थोड़ा सा और चेंजेस करूं इस फार्मूला में, दैट इंप्लाइज वो क्या है, दोनों साइड में क्या है क्यू नाट का मल्टीप्लाई कर देता हूं। यदि दोनों साइड क्यू नाट क्यू नाट का मल्टीप्लाई कर दूं तो Q naught into E equal to हो जाएगा one upon four pi epsilon naught Q into Q naught upon R square, ये हो जाएगा। ये विद्युत क्षेत्र की तीव्रता के फार्मूला के मैंने दोनों साइड क्या किया, क्यू नाट का मल्टीप्लीकेशन कर दिया, ठीक है। तो इस प्रकार से क्यू नाट का मल्टीप्लीकेशन करने के बाद, क्यू नाट का मल्टीप्लीकेशन करने के बाद किस तरह का यहाँ पर कंडीशन बन गया, Q naught equal to one upon four pi epsilon naught Q into Q naught upon R square हो गया। अब देखो इसके राइट साइड को, अब इसके राइट साइड को हम दोबारा एफ कह सकते हैं क्योंकि वह कूलाम के नियम से बल है। तो इस प्रकार से इसको क्या लिखा जा सकता है, अब हम इसको लिख सकते हैं Q naught into E equal to F. तो यहाँ पर हमको एक और नया रिलेशन मिलता है कि एफ इक्वल टू होता है क्यू नाट इंटू ई। ये सब फार्मूले आपको याद रहना चाहिए, अदरवाइज आपको आगे समझ में नहीं आएगा। क्लियर?
तो Q naught into E equal to क्या होता है, एफ। और इसको यदि हम ई के लिए लिखें तो इस फार्मूला को जब हम ई के लिए लिखेंगे तो इस प्रकार से लिख सकते हैं। यहाँ पर फिर मैं इसको अलग से हाईलाइट करके लिख रहा हूँ। इसको यदि हम एफ लिखें, सॉरी ई निकालें, तो क्यू नॉट को उधर ट्रांसफर कर दें तो ई इक्वल टू क्या हो जाएगा, F upon Q naught, F upon Q naught. और यहीं से इसका परिभाषा बनता है कि एकांक आवेश जितने बल का अनुभव करता है, ये जो हमने एकांक आवेश लिया है, यह एकांक आवेश जितने बल का अनुभव करता है उसे विद्युत क्षेत्र की तीव्रता कहते हैं। क्लियर? आवेश किसे कहते हैं ये जानने के लिए आपको LECTURE नंबर वन को देखना होगा अंकित, ठीक है। आवेश किसे कहते हैं, कूलाम का नियम किसे कहते हैं, ये सब जानना है तो जितने स्टूडेंट लेट में क्लास ज्वाइन किए हैं वो इसके दो पार्ट और हो चुके, विद्युत आवेश तथा क्षेत्र का पार्ट नंबर वन और पार्ट नंबर टू, ये दोनों पार्ट को आप देखो ध्यान से तो समझ में आ जाएगा। चलिए तो हम विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का एक बार परिभाषा रिपीट करते हैं, ध्यान से सुनना। विद्युत क्षेत्र में रखा, विद्युत क्षेत्र में रखा एकांक धन आवेश जितने बल का अनुभव करता है उसे विद्युत क्षेत्र की तीव्रता कहते हैं। दैट मीन्स यहां से ये बात आप ध्यान में रखना कि विद्युत क्षेत्र की तीव्रता भी एक तरह से बल ही, एक तरह से क्या बल ही है वो। विद्युत क्षेत्र की तीव्रता भी बल है, लेकिन कौन सा बल है? जो एकांक आवेश महसूस करता है। एकांक आवेश जो बल महसूस करता है उसे हम क्या कहते हैं? विद्युत क्षेत्र की तीव्रता कहते हैं। ओके, कोई प्रॉब्लम यहां तक? ठीक है। तो ये सब नोट, ये सब नोट्स तो आपको मिलेगा हमारे एप्लीकेशन पर, एप्लीकेशन से आप नोट्स देख लेना। अब हम देखें विद्युत क्षेत्र रेखाएं और उसकी प्रॉपर्टीज। देखो यहाँ पर हमने इसकी प्रॉपर्टीज को कंप्लीट पीडीएफ फॉर्म में आपको प्रोवाइड करा दिया है, ताकि हम यहाँ पर इसको आपको एक्सप्लेन भी कर दें पॉइंट टू पॉइंट। यहाँ पर देखो विद्युत क्षेत्र, विद्युत बल रेखाएं, विद्युत क्षेत्र बल रेखाएं और उनके कुछ प्रॉपर्टीज। तो सबसे पहले मैं आपको एक्सप्लेन कर दूं कि विद्युत बल रेखाएं है क्या, उसके बाद इस पर हम डिस्कस करेंगे, ठीक है। चलिए तो पहले तो मैं आपको बता दूं इलेक्ट्रिक लाइंस ऑफ फोर्सेस, फिर इसके थ्योरेटिकल पार्ट पर डिस्कशन करेंगे। Electric lines of forces, English में ही लिख दिया मैं, इलेक्ट्रिक लाइंस ऑफ फोर्सेस, विद्युत बल रेखाएं। इलेक्ट्रिक लाइंस ऑफ फोर्सेस क्या होता है ये हमको समझना है। इसके बाद हम इसके प्रॉपर्टीज वगैरह पर डिस्कस करेंगे एक एक करके। ये भी परीक्षा में दो या तीन नंबर का पूछा जाता है। विद्युत बल रेखाएं किसे कहते हैं, इसके गुण लिखो, या किसी इसके पर्टिकुलर प्रॉपर्टी पर क्वेश्चन पूछा जाता है। तो किसी पर्टिकुलर प्रॉपर्टी पर क्या क्वेश्चन होता है वो हम प्रॉपर्टी पढ़ते पढ़ते आपसे डिस्कस करेंगे, ठीक है।
अब देखो, <clears throat> मान लो अपने पास एक पॉजिटिव चार्ज है और एक निगेटिव चार्ज है। इमेजिन करो कि ये हमारे पास एक पॉजिटिव चार्ज पार्टिकल है और सपोज यहाँ पर एक निगेटिव चार्ज पार्टिकल है। इसको हमने पॉजिटिव चार्ज ले लिया, ये मान लो धन आवेश है और यह मान लो ऋण आवेश है। इस प्रकार से एक पॉजिटिव चार्ज है, एक निगेटिव चार्ज है। अब ये दोनों मिलके जो विद्युत क्षेत्र बनाते हैं, पॉजिटिव चार्ज और निगेटिव चार्ज मिलके जो इलेक्ट्रिक फील्ड बनाएंगे, यदि हम इस इलेक्ट्रिक फील्ड पर एकांक धन आवेश को रखें, मान लो हम यहाँ पर एकांक धन आवेश को रखते हैं प्लस वन चार्ज को, जो कि टेस्ट चार्ज है। अभी मैंने बताया कि एकांक धन आवेश की कल्पना विद्युत क्षेत्र की तीव्रता को परिभाषित करने के लिए किया गया। तो यहाँ पर यदि हम एकांक धन आवेश रखें तो ये जो धन आवेश है वह क्या करेगा, उस एकांक धन आवेश को प्रतिकर्षित करेगा, उसको प्रतिकर्षित करेगा क्योंकि वो भी धन आवेश है। तो इस तरह से ये इस पर प्रतिकर्षण बल लगाएगा और ये क्या करेगा, इसको अपनी ओर आकर्षित करेगा। इस तरह से यदि हम एकांक धन आवेश को गमन कराएं तो एकांक धन आवेश धीरे धीरे गमन करते हुए इस निगेटिव चार्ज पार्टिकल तक पहुंच जाएगा। तो इन जिन जिन बिंदुओं से होके वह एकांक धन आवेश गमन करता है, मतलब जिस पथ पर वो गति करता है, ये पूरा पथ ही क्या कहलाता है, विद्युत बल रेखा कहलाता है। <clears throat> इस प्रकार से विद्युत बल रेखा का परिभाषा क्या हो जाएगा, विद्युत क्षेत्र में रखा एकांक धन आवेश जिस पथ पर गति करता है उस पथ को हम विद्युत बल रेखा कहते हैं। मतलब एकांक धन आवेश के गति करने का पथ ही विद्युत बल रेखा कहलाता है। दैट मीन्स ये सब क्या है, विद्युत बल रेखाएं हैं, इसको हम विद्युत बल रेखा कह सकते हैं। अब यहाँ पर एक खास बात आप क्या देख रहे हो कि विद्युत बल रेखा की जो दिशा होती है वह हमेशा धन से ऋण की ओर होती है। ये धन से ऋण की ओर होती है, माने विद्युत जो बल रेखाएं हैं वो धन से ऋण की ओर गति करती हैं और धन से जाके ऋण में समाप्त हो जाती हैं। इस प्रकार से वो ओपन कर्व बनाती हैं, वो क्लोज्ड कर्व नहीं बनाते, मतलब वो माइनस से प्लस की ओर कभी नहीं आ सकते, वो माइनस से प्लस की ओर नहीं आ सकते। तो प्रॉपर्टी, कुछ प्रॉपर्टी मैं यहाँ पर आपको एक्सप्लेन करते जा रहा हूँ। सबसे इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी तो ये है कि ये खुला वक्र बनाते हैं, ओपन कर्व बनाते हैं, मतलब विद्युत जो बल रेखाएं हैं वह धन से प्रारंभ होकर ऋण में समाप्त हो जाते हैं, मतलब ये खुला वक्र बनाते हैं। कुछ महत्वपूर्ण पॉइंट को यहाँ पर डिस्कस कर रहा हूँ, बाकी आपको आगे बताऊंगा। दूसरा इंपॉर्टेंट पॉइंट इसका यह है कि जैसे मान लो विद्युत बल रेखा के किसी बिंदु पर हम विद्युत क्षेत्र की तीव्रता निकालना चाहते हैं, विद्युत बल रेखा के किसी बिंदु पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता निकालना चाहते हैं। मान लो हमने यहाँ पर एक पॉइंट सेलेक्ट किया और इस पॉइंट पर हम चाहते हैं कि विद्युत क्षेत्र की तीव्रता की दिशा क्या है। ये पॉइंट हम सेलेक्ट किए और यहाँ पर हम चाहते हैं कि विद्युत क्षेत्र की तीव्रता की दिशा क्या होगी। एक्चुअल में विद्युत क्षेत्र की तीव्रता एक सदिश राशि है, और सदिश राशि की अपनी दिशा होती है। तो यहाँ पर हम जानना चाहते हैं कि विद्युत बल रेखा में किसी बिंदु पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता की दिशा क्या होती है। तो इसके लिए क्या करना होता है, हमको यहाँ पर एक स्पर्श रेखा खींचना होता है। तो यहाँ पर हम एक स्पर्श रेखा खींच लेते हैं। ये ये यहाँ पर हमने एक स्पर्श रेखा खींचा, यहाँ पर हम एक स्पर्श रेखा खींचे, और ये जो हम स्पर्श रेखा खींच रहे हैं, यही स्पर्श रेखा की जो दिशा होती है वह विद्युत क्षेत्र की तीव्रता की दिशा होती है। मतलब अब इसको मैं यहाँ पर लिख नहीं रहा हूँ क्योंकि मैं आगे पॉइंट्स पर उसको सब एक्सप्लेन कर दिया हूँ, आगे मैं उसको रीड करूंगा। तो दूसरा प्रॉपर्टी क्या मैंने बताया कि स्पर्श रेखा किसी बिंदु पर खींची गई जो स्पर्श रेखा है वह विद्युत क्षेत्र की तीव्रता की दिशा, मतलब स्पर्श रेखा किसकी दिशा बताती है, ई की दिशा। ये शॉर्टकट में मैं लिख देता हूं। विद्युत बल रेखाओं के किसी बिंदु पर खींची गई स्पर्श रेखा उस बिंदु पर विद्युत क्षेत्र की दिशा को प्रदर्शित करता है। दैट इज इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी, ये बहुत महत्वपूर्ण गुण है, ठीक है। इसके बाद इसका तीसरा जो प्रॉपर्टी है जो बहुत महत्वपूर्ण ये है, वो है कि दो विद्युत बल रेखाएं एक दूसरे को कभी नहीं काटती। ये क्वेश्चन कई बार बोर्ड एग्जाम में पूछा जा चुका है, कभी नहीं काटती, और बोर्ड एग्जाम में पूछता है क्यों, ये पूछा जाता है। ये पॉइंट कई बार बोर्ड एग्जाम में पूछा गया है कि विद्युत बल रेखाएं एक दूसरे को कभी नहीं काटती क्यों। देखो अभी से आप हर छोटी छोटी चीज़ों को ध्यान से समझो, उस पर डिस्कस करो, तो आपके बोर्ड एग्जाम के टाइम में आपको सब कुछ याद हो जाएगा और आपको सब चीज़ आसान लगेगा। और इन छोटी छोटी चीज़ों पर आप अभी डिस्कस, उस समय स्टूडेंट हमसे पूछते हैं सर वन मार्क्स में कैसा क्वेश्चन आएगा, टू मार्क्स में कैसा क्वेश्चन आएगा, ऐसा वाला आ जाएगा क्या, वैसा वाला आ जाएगा क्या। अभी आपको कुछ सोचने का जरूरत नहीं है, आप हंड्रेड परसेंट स्टडी करो, आपको कुछ पूछने की जरूरत नहीं पड़ेगा सर एग्जाम में क्या आना है। कुछ भी पूछे आप बना के आओगे, कुछ भी पूछे आप बना के आओगे। इसके लिए जरूरी है कि हर चीज़ को बहुत ध्यान से आप समझो। इंपॉर्टेंट छांटने का टाइम नहीं है, अभी आपको हंड्रेड परसेंट स्टडी कर, करना है। ये उनके लिए होता है जो लास्ट मोमेंट में बहुत शॉर्ट टाइम में स्टडी करते हैं, आपको तो पूरा डेप्थ में पूरा डिटेल स्टडी करना है। तो ये एक इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी है कि विद्युत बल रेखाएं एक दूसरे को कभी नहीं काटती, क्यों? <clears throat> ओके, <clears throat> विद्युत बल रेखाएं एक दूसरे को नहीं काटती क्यों? अब इसको मैं एक्सप्लेन कर रहा हूं। पहले तो इफेक्ट यह है कि एक दूसरे को नहीं काटते हैं। अब हम देखते हैं कि क्यों नहीं काटते। तो क्यों नहीं काटने का कारण क्या है? मान लो हमारे पास एक ब-, दो बल रेखा है और सपोज हम इमेजिन करते हैं कि दोनों एक दूसरे को काटते हैं। मान लो एक बल रेखा मैं ये लिया और दूसरी बल रेखा ये लिया, और मान लो मैंने ये मान लिया कि मान लो विद्युत बल रेखाएं एक दूसरे को काटती हैं, तो जब विद्युत बल रेखाएं एक दूसरे को काटती तो ये जो कटान बिंदु है उस कटान बिंदु पर हम दो स्पर्श रेखा खींच सकते हैं। कटान बिंदु पर दो स्पर्श रेखा क्यों? क्योंकि दोनों का हमको दिशा बताना है। लेकिन यह पूर्णतः गलत है। क्यों? जैसे मान लो पहले के लिए मेरे को यहाँ पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता जानना है तो ये मैं उस बिंदु पर एक स्पर्श रेखा खींच दिया। अब दूसरा वाला लाइन बोलेगा भैया उस बिंदु पर मेरा भी विद्युत क्षेत्र की तीव्रता बता दो, तो मेरे को वहां पर एक और स्पर्श रेखा खींचना पड़ेगा जो कि पॉसिबल नहीं है, क्योंकि मैथ्स का कॉन्सेप्ट कहता है कि एक बिंदु पर सिर्फ एक ही स्पर्श रेखा खींची जा सकती है, एक बिंदु पर दो स्पर्श रेखा नहीं खींची जा सकती। तो ये मानना कि विद्युत बल रेखाएं एक दूसरे को काटती हैं गलत है, क्योंकि जब विद्युत बल रेखाएं एक दूसरे को काटेंगी तो कटान बिंदु दोनों का उभयनिष्ठ बिंदु होगा। आपको मालूम है कि जब दो रेखाएं एक दूसरे को काटती हैं तो कटान बिंदु दोनों में उभयनिष्ठ होता है, कॉमन होता है, और उस पॉइंट पर स्पर्श रेखा यदि हम खींचें तो दो स्पर्श रेखा खींचना पड़ेगा दोनों की दिशा बताने के लिए, विच इज नॉट पॉसिबल. तो यहां पर आंसर में आप क्या लिखोगे, अब ध्यान से सुनो। यदि विद्युत बल रेखाएं एक दूसरे को काटती तो कटान बिंदु पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता की दिशा बताने के लिए दो स्पर्श रेखा खींचना पड़ेगा या दो स्पर्श रेखा की आवश्यकता होगी, जो कि संभव नहीं है। अतः स्पष्ट है कि विद्युत बल रेखाएं एक दूसरे को कभी नहीं काटती। ये कंप्लीट डिटेल एक्सप्लेनेशन आपको हमारे नोट्स में मिलेगा, आप उसको नोट्स से पढ़ लीजिए हमारे एप्लीकेशन से, ठीक है। कंप्लीट फ्री नोट्स डला हुआ है हमारे एप्लीकेशन पर, ओरिजिन द लर्नर्स हब पर, वहां से आप देख लीजिए। टेलीग्राम चैनल पर हमारे टेलीग्राम चैनल को आप ज्वाइन कर लीजिए और हमारे एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लीजिए। वहां पर बिना किसी फी के आपको कंप्लीट नोट्स फ्री में प्रोवाइड कराया गया है। तो यह है विद्युत बल रेखाएं और उसके प्रॉपर्टीज। चलिए तो अब इसको हम आपको यहाँ पर भी कुछ नोट्स प्रोवाइड कराने का कोशिश कर रहे हैं, जो थ्योरेटिकल पार्ट है उसको हम यहाँ पर भी, ताकि आप स्क्रीनशॉट ले लो और स्क्रीनशॉट लेके आप इमीडिएट उसकी पढ़ाई कर सकते हो, और हम उसको आप एक एक लाइन को एक्सप्लेन भी कर देते हैं। देखो, सबसे पहले विद्युत क्षेत्र रेखा विद्युत क्षेत्र में खींचा गया वह काल्पनिक निष्कोण वक्र है। काल्पनिक क्यों? क्योंकि ये वास्तव में खींचा नहीं जाता, इसकी केवल कल्पना की जाती है। निष्कोण क्यों? क्योंकि ये कर्व है, कहीं पर कोण नहीं बनाते, इसीलिए तो नहीं काटते। यदि एक दूसरे को काटते तो कोण बनाते। जिस पर पृथक स्वतंत्र एकांक धन आवेश गमन करता है। मतलब अभी आपको मैं बार बार बता रहा हूं कि इस पर स्वतंत्र एकांक धन आवेश गमन कर सकता है। अब हम देखते हैं विद्युत बल रेखाओं के कुछ गुण, जिसमें पहला, विद्युत क्षेत्र रेखाएं धन आवेश से प्रारंभ कर ऋण आवेश पर समाप्त हो जाती हैं। यहाँ पर मैंने आपको फिगर में बताया, देखो ये धन आवेश से प्रारंभ होती है और ऋण आवेश में जाके समाप्त हो जाती हैं। तो पहला प्रॉपर्टी है कि ये धन आवेश से प्रारंभ कर ऋण आवेश पर समाप्त हो जाती हैं। दूसरी प्रॉपर्टी क्या है, विद्युत क्षेत्र रेखा के किसी बिंदु पर खींची गई स्पर्श रेखा उस बिंदु पर परिणामी विद्युत क्षेत्र को प्रदर्शित करता है या विद्युत क्षेत्र की तीव्रता को प्रदर्शित करता है। ठीक है, इसके बाद हमारा नेक्स्ट पॉइंट है, दो क्षेत्र रेखाएँ एक दूसरे को कभी नहीं काटती। ये मैं एक्सप्लेन कर चुका आपको कि क्यों नहीं काटती। और उसके बाद देखो, विद्युत क्षेत्र रेखाएँ के अंदर होकर नहीं गुजरती, अतः चालक के अंदर विद्युत क्षेत्र नहीं होता। ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो मैं आपको बताया कि ये जाके धन से जाके ऋण में समाप्त हो जाती है, उसके अंदर प्रवेश नहीं करती। मतलब विद्युत बल रेखाएँ किसी आवेशित पिंड के अंदर से होके नहीं जाती, केवल उसके बाहरी पृष्ठ पर जाकर समाप्त हो जाती हैं। ओके, तो सभी पॉइंट क्लियर आपको? किसी पॉइंट पर कोई प्रॉब्लम? ये क्वेश्चन बोर्ड एग्जाम में आ सकता है। विद्युत बल रेखाएँ किसे कहते हैं, उसके गुण लिखो। और दूसरा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि विद्युत बल रेखाएँ एक दूसरे को कभी नहीं काटती, क्यों? एनी प्रॉब्लम? टॉपिक कंप्लीट होने के बाद जनरली मैं आपके चैट पढ़ता हूं और यदि उसमें कोई प्रॉब्लम हो तो उसको फिर मैं आपको बता दूं। ठीक है, है कोई प्रॉब्लम किसी को? No problem, okay, very good. Next, विद्युत द्विध्रुव। अब यहाँ पर हमको एक कॉन्सेप्ट जो समझना है वो है विद्युत द्विध्रुव, इलेक्ट्रिक डाइपोल। देखो भाई, विद्युत द्विध्रुव क्या होता है? नाम से स्पष्ट है, द्वि मतलब दो और इलेक्ट्रिक के पोल। तो इलेक्ट्रिक डाइपोल, इलेक्ट्रिक डाइपोल क्या होता है, बाद में हम इसके डाइपोल मोमेंट भी पढ़ेंगे। इलेक्ट्रिक डाइपोल का कॉन्सेप्ट ये है कि सपोज ये एक आवेश है और ये दूसरा आवेश है, और ये दोनों आवेश की क्या-क्या खासियत है, क्या की विशेषता है, इसको देखो। ये दोनों आवेश एक दूसरे से कुछ निश्चित दूरी पर रखे हुए हैं और इस निश्चित दूरी को हम टू ए से रिप्रेजेंट करते हैं। मान लो इनके बीच की जो निश्चित दूरी है वह मान लो क्या है, टू ए है, या टू एल भी लिखते हैं। ये ये प्लस क्यू आवेश है और ये माइनस क्यू आवेश है।
मतलब द्विध्रुव होने के लिए दोनों आवेश एक निश्चित दूरी पर होने चाहिए, पहली बात। दूसरी बात, उसमें से एक को पॉजिटिव चार्ज होना चाहिए, दूसरे को निगेटिव होना चाहिए। यदि दोनों पॉजिटिव होंगे तो उसको विद्युत द्विध्रुव नहीं कहा जाएगा। क्लियर? और यदि उनका परिमाण भी अलग-अलग हो, एक Q1 हो एक Q2 हो, तब भी उनको विद्युत द्विध्रुव नहीं कहा जाएगा। तो विद्युत द्विध्रुव का मतलब क्या होता है? समान परिमाण तथा विपरीत प्रकृति के, विपरीत नेचर के दो आवेश जब एक निश्चित दूरी पर रखे हुए हों तब हम इसको क्या कहते हैं? विद्युत द्विध्रुव कहते हैं। अब यहां पर हमको समझना है विद्युत द्विध्रुव आघूर्ण। मेन टॉपिक हमारा यह है कि हमको समझना है विद्युत द्विध्रुव आघूर्ण, कि भाई विद्युत द्विध्रुव का आघूर्ण क्या होता है। तो विद्युत द्विध्रुव आघूर्ण एक मैथमेटिकल टर्म है और इस मैथमेटिकल टर्म को हम आगे समझते हैं। जब हमको इलेक्ट्रिक डाइपोल समझ में आ गया तो इलेक्ट्रिक डाइपोल मोमेंट क्या होता है, उस फिगर को मैं दोबारा रिपीट करता हूं। यहाँ पर ये एक चार्ज है, ये एक दूसरा चार्ज है, दोनों के बीच का डिस्टेंस टू ए डिस्टेंस पे रखे हुए हैं दोनों। एक प्लस क्यू चार्ज है और ये माइनस क्यू चार्ज है। तो यहाँ पर विद्युत द्विध्रुवी आघूर्ण को हम P से प्रदर्शित करते हैं, P से, और P इक्वल टू होता है दोनों में से कोई एक आवेश का परिमाण, दोनों में से कोई एक आवेश का परिमाण मतलब Q और इनटू दोनों आवेशों के बीच की दूरी जो कि क्या है, टू ए है। तो P बराबर Q इंटू टू ए होगा और इस तरह से इसको हम लिख सकते हैं P equal to two Q A. ये कहलाता है विद्युत द्विध्रुवी आघूर्ण और यह एक सदिश राशि होता है। ये बात आप कभी नहीं भूलना। भले ही आवेश, भले ही यहाँ पर आवेश क्या है, अदिश राशि है, लेकिन विद्युत द्विध्रुव को सदिश राशि माना गया है, क्योंकि कई बार स्टूडेंट यहाँ पर कंफ्यूज हो जाते हैं कि सर अदिश है कि सदिश है, और सदिश है तो क्यों है यहाँ पर। तो यह एक कन्वेंशन है और ये बात भी ध्यान में रखना कि इसकी जो दिशा होती है, इसकी जो दिशा होगी वो हमेशा निगेटिव टू पॉजिटिव। यह एक परिपाटी है, यह एक कन्वेंशन है कि वैज्ञानिकों ने विद्युत द्विध्रुव की दिशा को माइनस क्यू चार्ज से प्लस क्यू चार्ज की ओर माना। ठीक है, हाँ, टू ए को टू एल भी लिख सकते हैं। बहुत से राइटर क्या है, टू ए को टू एल लिखा रहते हैं, उसमें कोई फर्क नहीं पड़ता क्योंकि ये कंसीडर किया हुआ है, टू ए भी लिख सकते हैं और एल भी लिख सकते हैं, ठीक है। या इसी को मैं लिख देता हूँ यहाँ पर, कोई कंफ्यूजन न रहे आपको, P equal to two Q L इस रूप में भी हम प्रदर्शित करते हैं। और ध्यान रखना कि इसकी दिशा हमेशा निगेटिव से पॉजिटिव होती है, मतलब विद्युत द्विध्रुव की दिशा ये होती है, ये इसकी दिशा होती है, क्योंकि आगे हमको पूरा विद्युत द्विध्रुव पर ही कार्य करना है, ठीक है। आगे हमको कंप्लीट विद्युत द्विध्रुव पर ही कार्य करना है, तो आपको पूरा पता होना चाहिए कि विद्युत द्विध्रुव क्या है। यहाँ पर विद्युत द्विध्रुव को निगेटिव, ए, सॉरी वेक्टर माना गया है क्योंकि इसकी दिशा होती है। कुलाम मीटर इसका क्या होता है, यूनिट। क्यू का कुलाम और ए का डिस्टेंस है तो मीटर, कुलाम इंटू मीटर इसका यूनिट होता है। चलिए नेक्स्ट टॉपिक अब हम देखें, विद्युत द्विध्रुव के कारण विद्युत क्षेत्र की तीव्रता, अनुदैर्ध्य स्थिति या अक्षीय स्थिति। अब हम यहाँ पर अपने एक मेन टॉपिक पर पहुँचते हैं और इस टॉपिक में आपको देखो पढ़ना क्या है कि विद्युत द्विध्रुव के कारण विद्युत क्षेत्र की तीव्रता क्या होती है। अभी हमने विद्युत क्षेत्र की तीव्रता पढ़ा कि अलग-अलग कंडीशन पर, अलग-अलग कंडीशन पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का गणना हमको यहाँ पर करना है। ई जो हमने पढ़ा उसको तीन पोजीशन पर हमको पढ़ना है, जिसमें सबसे पहले ये कहलाता है अनुदैर्ध्य स्थिति या अक्षीय स्थिति, इंड ऑन पोजीशन या एक्सियल पोजीशन, ठीक है। तो सबसे पहले हमको इसी के लिए पढ़ना है विद्युत क्षेत्र की तीव्रता की दिशा। ये मैं हाईलाइट कर देता हूं। ये है हमारा टॉपिक इंड ऑन पोजीशन या एक्सियल पोजीशन, अनुदैर्ध्य स्थिति या अक्षीय स्थिति, इंड ऑन पोजीशन। तो सबसे पहले मैं आपको ये एक्सप्लेन करूं कि अक्षीय स्थिति होता क्या है, ठीक है। यहां तक क्लियर सबको? तो अक्षीय स्थिति कहते कहते हैं, किसे कहते हैं, ये मैं आपको एक फिगर से समझा रहा हूं कि अक्षीय स्थिति होता क्या है। देखो ये एक बिंदु आवेश है और यह एक दूसरा बिंदु आवेश है। इन दोनों आवेशों को हम एक रेखा से मिलाते हैं, इस लाइन से हम इसको मिला देते हैं इस तरह से। और यहाँ पर आप जो देख रहे हो, इन दोनों आवेशों से होकर जाने वाली जो रेखा है, इन दोनों आवेशों से होकर जाने वाली जो रेखा है, इस रेखा के किसी भी बिंदु को हम क्या कहेंगे, अक्षीय स्थिति कहेंगे। अब यहाँ पर हम कंसीडर कर लें इसके सभी वैल्यूज़ को कि कौन-कौन सा वैल्यू क्या है। तो सपोज हम इन दोनों के बीच के डिस्टेंस को सपोज कर लेते हैं टू ए या ए जो भी है, और इसके सेंटर से जिस बिंदु पर हमको तीव्रता निकालना है उस डिस्टेंस को हम आर सपोज कर लेते हैं। पहले दूरियों को मैं एक्सप्लेन कर देता हूं, फिर आपको सब चीज़ एक्सप्लेन करूंगा। ये, ये है प्लस क्यू आवेश, ये है सपोज माइनस क्यू आवेश। इन दोनों आवेशों के बीच की दूरी, मान लो ये ए बिंदु पर रखा हुआ है, ये बी बिंदु पर रखा हुआ है, और इन दोनों आवेशों के बीच की दूरी को हमने टू ए सपोज कर लिया, ठीक है, या टू एल सपोज कर लेते हैं। ज़्यादातर लोग एल पर कंफर्टेबल होते हैं लगता है मुझे, तो चलो इसको मैं टू एल सपोज कर लेता हूँ ये। और ये एक पॉइंट है, इस पॉइंट पर ये मान लो पॉइंट पी है, और इस पॉइंट पी पर हमको विद्युत क्षेत्र की तीव्रता निकालना है, और उसकी इसकी मध्य बिंदु से, ये इसका मध्य बिंदु है जिसको हमने ओ कह दिया, उदासीन बिंदु है, यहाँ से इस बिंदु पी की दूरी कितनी है, आर है। तो इस दूरी पर हमको क्या करना है, विद्युत क्षेत्र की तीव्रता ज्ञात करना है। अक्षीय स्थिति का सेंस समझ में आ गया आपको? एक बार ध्यान से सुनो। दो विद्युत द्विध्रुव जो होते हैं, इसीलिए हमने सबसे पहले विद्युत द्विध्रुव के कॉन्सेप्ट को पढ़ा। तो विद्युत द्विध्रुव को मिलाने वाली जो सीधी रेखा होती है, उस सीधी रेखा के किसी बिंदु पर जब हमको तीव्रता ज्ञात करना होता है तब हम उसको अक्षीय स्थिति कहते हैं। ओके, ये अक्षीय स्थिति कहलाता है। अब हमने क्या कंसीडर किया कि दोनों आवेशों के बीच की दूरी टू एल है, इनके बीच के मध्य बिंदु से जिस बिंदु पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता ज्ञात करना है उसकी दूरी क्या है, आर है। अब यहाँ पर हम देखते हैं कि चूंकि बिंदु P पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता निकालना है तो वहां पर हम एकांक धन आवेश की कल्पना करेंगे, क्योंकि एकांक धन आवेश जितने बल का अनुभव करता है उसे हम, हम विद्युत क्षेत्र की तीव्रता कहते हैं। तो यहाँ पर रखा जो एकांक धन आवेश है वो कितने बल का अनुभव करेगा, तो यहाँ पर देखना, ध्यान से समझना कि यहाँ पर रखा एकांक धन आवेश कितने बल का अनुभव करेगा। ये जो माइनस क्यू आवेश है, यह माइनस क्यू आवेश क्या करेगा, उसको अपनी ओर आकर्षित करेगा। क्यों आकर्षित करेगा, क्योंकि यह धन आवेश है और यह ऋण आवेश है, तो माइनस क्यू आवेश उसको आकर्षित करेगा और ये जो प्लस क्यू आवेश है ये क्या करेगा, इसको प्रतिकर्षित करेगा। इस तरह से यहाँ पर दो बल कार्य करेंगे, दो तीव्रता कार्य करेंगे, एक माइनस क्यू के कारण आकर्षण, एक प्लस क्यू के कारण प्रतिकर्षण। तो यहाँ पर <clears throat> इसके वैल्यूज को हम कंसीडर कर लेते हैं कि मान लो ये जो आकर्षण बल है माइनस क्यू के कारण, इस संकेत संकेत को हमने लिख लिया ई और नीचे में छोटा सा माइनस क्यू। मैं जनरली ई वन ई टू नहीं लिखता, ई वन ई टू क्यों नहीं लिखता, क्योंकि ई वन ई टू से पता नहीं चलता कि कौन ऋण आवेश के कारण है कौन धन आवेश के कारण है। और E minus Q E plus Q लिख दो तो सीधा सीधा पता चल जाता है कि E minus Q minus Q आवेश के कारण है और E plus Q plus Q आवेश के कारण है। तो यहाँ पर जो प्रतिकर्षण बल लगेगा ये हो जाएगा ई प्लस क्यू, क्यों? कारण समझ में आया? क्योंकि बिंदु P पर एकांक धन आवेश रखा हुआ है, इसलिए ऋण आवेश उसको अपनी ओर आकर्षित करेगा और ये जो धन आवेश है ये इसको प्रतिकर्षित करेगा। इस प्रकार से दो विद्युत क्षेत्र यहाँ पर कार्य करेंगे और इसके बाद फिर हमको क्या करना है, यहाँ पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता की गणना करना है। क्लियर? तो फिगर आपको समझ में आ गया। अब हम बारी बारी से लिखते जाते हैं इसके वैल्यूज। तो सबसे पहले कैलकुलेशन में यहाँ से मैं गणना स्टार्ट करता हूँ। गणना के लिए सबसे पहले हम चित्र की व्याख्या करेंगे, माना कि लिखेंगे, ये सब आपको हमारे नोट्स में मिल जाएगा, या अपने शब्दों में इसको आप एक्सप्लेन कर सकते हो कि माना कि ए और बी में माइनस क्यू प्लस क्यू आवेश रखा हुआ है, जिनके बीच की दूरी टू एल है, इसके अक्ष में कोई बिंदु पी है जिस पर एकांक धन आवेश रखा हुआ है, जिस पर माइनस क्यू आवेश के कारण विद्युत क्षेत्र की तीव्रता माइनस क्यू है, E minus Q, E plus Q. इस पर एरो लगाना क्योंकि ये दोनों क्या है, सदिश राशि है, तो इसमें वेक्टर निकाल लगाना जरूरी है। अब इसकी गणना करें तो सबसे पहले मैं लिख लेता हूं किसका वैल्यू, ई माइनस क्यू का। सपोज मैं ई माइनस क्यू का वैल्यू निकाल रहा हूं तो ई माइनस क्यू का वैल्यू अभी हमने सूत्र पढ़ा है विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का, one upon four pi epsilon naught, one upon four pi epsilon naught Q upon R square. तो क्यू अपान इनके बीच की दूरी देखो, ये माइनस क्यू है और ये एकांक धन आवेश है, तो इनके बीच की दूरी क्या है, पी बी या बी पी। इसके बीच की दूरी क्या है, पी बी, पी से लेके बी तक। तो इसको मैंने लिख दिया क्या, पी बी और पी बी का स्क्वायर। और यहाँ पर हमको इसका दिशा भी बताना पड़ेगा क्योंकि सदिश राशि है। तो यहाँ पर मैंने एरो लगाया है, देखो पी से बी की ओर, क्योंकि माइनस क्यू आवेश उसको आकर्षित कर रहा है। तो यहाँ पर आप पी बी लिखोगे और पी बी के ऊपर ऐसा एरो लगाओगे, ये कंप्लीट एक्सप्लेनेशन होगा। मतलब यहाँ पर यह बताया जा रहा है कि विद्युत क्षेत्र की तीव्रता की दिशा क्या है। ठीक है, अब यहाँ पर देखो ई माइनस क्यू निकालने के बाद इसके वैल्यूज को हम पुटअप कर देते हैं, that equal one upon four pi epsilon naught Q upon Q upon P B. तो पी और बी के बीच का डिस्टेंस क्या होगा, ध्यान से देखना, ओ से लेके पी तक का डिस्टेंस क्या है, आर है, और ओ से लेके बी तक इसका मिड पॉइंट है, तो ये डिस्टेंस कितना होगा, एल, ये डिस्टेंस एल होगा। तो पी से लेके बी तक का जो डिस्टेंस होगा उसमें आर में हम एल को माइनस कर देंगे, मतलब आर माइनस एल, तो ये हो जाएगा आर माइनस एल का होल स्क्वायर। तो ये हमने निकाल लिया क्या, E minus Q. E minus Q निकालने के बाद हम ई प्लस क्यू निकालेंगे, again E minus E plus Q.
E plus Q निकालेंगे तो क्या होगा, one upon four pi epsilon naught Q upon, Q upon यहाँ पर देखो, अब हम इसके कारण निकाल रहे हैं तो यहाँ से डिस्टेंस क्या है, ये ए पी, ए से लेके पी तक का डिस्टेंस, तो ये हम लिख देंगे क्या, ए पी स्क्वायर। और यहाँ पर भी हमको दिशा दिखाना होगा, दिशा मैं साइड में लिख देता हूँ छोटा सा, ठीक है। तो डायरेक्शन क्या है इसका, डायरेक्शन है ए से पी की ओर, ये डायरेक्शन है। तो यहाँ पर हम यहाँ पर इसका डायरेक्शन लिख देंगे, इसके साथ कंफ्यूजन मत हो आपको, dotted A P, A P इसका डायरेक्शन होगा। ओके, अब हम ए पी का वैल्यू पुट करेंगे वहां पर, तो ए पी, ये जो पी है वो कितना हो जाएगा, यहाँ से यहाँ तक आर है और यहाँ से यहाँ तक ये एल है, तो कितना हो जाएगा R plus L, R plus L का होल स्क्वायर। तो ये हो जाएगा E plus Q equal to one upon four pi epsilon naught Q upon R plus L का होल स्क्वायर, आर प्लस एल का होल स्क्वायर। ये रिलेशन नंबर टू, ये था रिलेशन नंबर फर्स्ट, इसको हमने रिलेशन नंबर फर्स्ट कहा। अब देखो यहाँ पर हमको निकालना है परिणामी तीव्रता। एक E प्लस क्यू इधर लग रहा है, यह चित्र में आप ध्यान से समझना कि E plus Q, E minus Q, E minus Q इधर लगा हुआ है और E प्लस क्यू उधर लगा हुआ है, मतलब दोनों एक दूसरे के ठीक विपरीत दिशा में लगे हुए हैं। और जब दो बल किसी बिंदु पर एक दूसरे के ठीक विपरीत दिशा में लगे होते हैं तो उनका परिणामी निकालने के लिए हम अधिक बल से कम बल को माइनस करते हैं। तो यहाँ पर हमको परिणामी निकालना है किसका, E प्लस क्यू का E माइनस क्यू के साथ। तो परिणामी निकालने के लिए हमको अधिक से कम को माइनस करना पड़ता है। तो अब मैं आप लोगों से ये पूछ रहा हूँ, ध्यान से समझना और चैट में कमेंट्स लिखना कि E प्लस क्यू और E माइनस क्यू में अधिक कौन है, बड़ा कौन है। ये E प्लस क्यू है और ये E माइनस क्यू है, तो ज़्यादा किसका है, वैल्यू बड़ा किसका है, E प्लस क्यू का कि E माइनस क्यू का। चूंकि E माइनस क्यू बड़ा होगा, E माइनस क्यू बड़ा होगा किससे, E प्लस क्यू से। यहां पर वेक्टर लगाने की जरूरत नहीं है, परिमाण में, नॉट डायरेक्शन। तो E minus Q E plus Q से बड़ा होगा, E minus Q E plus Q से बड़ा होगा। क्यों होगा? क्योंकि इसका हर छोटा है, क्योंकि इसका हर छोटा है और इसका हर क्या है, बड़ा है। तो जिस भिन्न में हर बड़ा होता है वह राशि छोटी, वह राशि छोटी होती है, तो ये बड़ा हो जाएगा। दूसरी बात, यदि आप उसको इस ढंग से सोचो तो यहाँ पर इस दूरी पर बल लग रहा है, दूरी कम है और इसके साथ इतनी दूरी पर बल लग रहा है। तो कूलाम ने बोला था कि दूरी के वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती होता है, मतलब दूरी का मान जितना घटेगा बल उतना ही होगा, ये उतना ही अधिक होगा। तो यहाँ पर दूरी का मान कम है, ये दूरी कम है, आर माइनस एल दूरी कम है, इसलिए इसका मान अधिक होगा। तो यहाँ पर ये क्लियर हो गया कि ई माइनस क्यू क्या है, ई प्लस क्यू से अधिक है, बात क्लियर है। और जब E minus Q E plus Q से बड़ा है तो परिणामी निकालने के लिए हम बड़े में से छोटे को माइनस करेंगे, तो क्या हो जाएगा फिर अगला हमारा कैलकुलेशन क्या हो जाएगा, इसलिए परिणामी तीव्रता, इसलिए परिणामी तीव्रता, परिणामी तीव्रता का जो मान होगा जिसको हम ई कहेंगे वो हो जाएगा E minus Q minus E plus Q. यहाँ पर आपको कारण पता होना चाहिए कि ई माइनस क्यू में ई प्लस क्यू को क्यों माइनस कर रहे हैं, इसलिए मैंने आपको सबसे पहले बताया कि E minus Q E plus Q से बड़ा है, इसलिए हम उसमें से उसको माइनस करेंगे। क्योंकि कई बार स्टूडेंट कंफ्यूज होते हैं, पूछते हैं कि सर उसमें से उसको माइनस क्यों नहीं किए, ई माइनस क्यू में ही ई प्लस क्यू को क्यों माइनस किए, क्योंकि ई माइनस क्यू बड़ा है, इसलिए सबसे पहले हम उसको एक्सप्लेन किए। ठीक है, चलिए तो अब इसका वैल्यू को हम पुटअप करते हैं। तो वैल्यू पुटअप करेंगे तो क्या हो जाएगा, that equal one upon four pi epsilon naught Q upon, ये माइनस क्यू के कारण डिस्टेंस था वो क्या था, आर माइनस एल का whole square minus one upon four pi epsilon naught Q upon R plus L का होल स्क्वायर, ये होगा। दैट इक्वल यहाँ से Q upon four pi epsilon naught को कॉमन कर लेते हैं तो Q upon four pi epsilon naught common हो गया, यहाँ से हो जाएगा one upon R minus L का होल स्क्वायर और minus one upon R plus L का होल स्क्वायर, ये होगा। अब इसको सॉल्व करने के लिए क्या करेंगे, हम यहाँ पर एलसीएम निकालेंगे। तो एलसीएम क्या हो जाएगा, Q upon four pi epsilon naught. देखो यहाँ पर जो एलसीएम होगा वो कितना होगा, यहाँ पर इन दोनों का एलसीएम, इसका जो लघुत्तम होगा तो दोनों का गुणनफल के बराबर क्या हो जाएगा, R square minus L square का होल स्क्वायर, ये होगा। तो इसका मल्टीप्लिकेशन यहाँ पर आर प्लस एल का होल स्क्वायर माइनस R minus L का होल स्क्वायर, ये होगा। अब एल्जेब्रा में हम एक फार्मूला जानते हैं जो आपको हमने बेसिक मैथमेटिकल टूल्स पढ़ाते समय बताया था, ए माइनस बी का whole square minus A plus B का whole square, A plus B का whole square minus A minus B का होल स्क्वायर जो होता है वह फोर ए बी के बराबर होता है, यह फोर ए बी के बराबर होता है। ठीक है, ये फार्मूला मैंने आपको बताया था। ठीक, तो यहाँ पर a प्लस बी का whole square minus A minus B का whole square equal to four A B होता है। और इसका जो वैल्यू है, ये जो वैल्यू है, इस वैल्यू का यदि हम यूज़ करें, इस फार्मूला का यदि हम यूज़ करें तो हमारा कैलकुलेशन यहाँ पर बहुत आसान हो जाएगा। यदि इसको यूज़ नहीं करेंगे तो यहाँ पर ये बहुत लेंदी हो जाता है, इसलिए मैं इस फार्मूला को यूज़ कर रहा हूँ और यूज़ करके फिर इसको लिख रहा हूँ। देखो तो ये हो जाएगा E equal Q upon four pi epsilon naught, और यहाँ पर क्या हो जाएगा, अब थोड़ा सा यहाँ पर स्पेशल केयर करना, ए प्लस बी का whole square minus A minus B का होल स्क्वायर, यहाँ पर आर प्लस एल का whole square minus R minus L का whole square four A B होता है, तो ये हो जाएगा फोर आर एल, ये हो जाएगा फोर आर एल, और नीचे में तो यही रहेगा R square minus L square का whole square. That implies E equal Q upon four pi epsilon naught, और यहाँ पर हम क्या करें, थोड़ा सा एडजस्टमेंट करें, उसके बाद हम इसको लिखेंगे one upon four pi epsilon naught, ये फोर को मैं लिख रहा हूँ टू क्यू एल और into two R upon R square minus L square का होल स्क्वायर। मतलब हमने फोर को टू इंटू टू लिख लिया। ऐसा क्यों किया, अब मेरे को आप लोग ये बताओ कि ये किसका वैल्यू है, टू क्यू एल किसका मान है, टू क्यू एल किसका मान है भाई, that implies E equal one upon four pi epsilon naught, two Q L किसका मान है, पी का। ओके वेरी गुड, ये पी का वैल्यू होता है, तो क्या हो जाएगा ये two P R, two P R upon R square minus L square का होल स्क्वायर। तो ये होता है विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का फार्मूला। अक्षीय स्थिति में विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का फार्मूला होता है E equal to one upon four pi epsilon naught two P R upon R square minus L square का होल स्क्वायर। अब इसमें हम एक स्पेशल केस देखते हैं। इसका स्पेशल केस क्या है, देखो स्पेशल केस में हम यहाँ पर ये देखें, ये जो मैं फिगर बताया वहाँ पर ध्यान से सुनो, ये दोनों के बीच का जो डिस्टेंस टू एल है वो ये आर के कंपैरिजन में क्या हो जाए, बहुत कम हो जाए, मतलब टू एल बहुत कम डिस्टेंस हो, आर बहुत ज़्यादा हो, तो उस कंडीशन में क्या होगा, देखो टू एल, जब टू एल लेंथ है वो बहुत ही छोटा हो जाए किससे, आर से, तब यहाँ पर हमारा जो फार्मूला है, एक बार फार्मूला को रिपीट करता हूँ, ई इक्वल टू हमने लिखा है one upon four pi epsilon naught two P R upon R square minus L square का होल स्क्वायर। अब इस कंडीशन में देखो, जब टू एल आर से बहुत छोटा हो तो हम इस एल को नेग्लिजिबल मान सकते हैं, क्योंकि ये क्या है, आर के कंपैरिजन में बहुत ही कम है, तो हम उसको नेग्लिजिबल मान लेंगे। तो नेग्लिजिबल मानने के कंडीशन में अब ये फार्मूला क्या हो जाएगा, that implies E equal one upon four pi epsilon naught two P R upon, ये जीरो हो गया तो आर का पावर टू, टू के साथ में क्या हो जाएगा, are to the power four हो जाएगा, और एक आर इसके साथ में कैंसिल आउट होगा, तब हमको फार्मूला क्या मिल जाएगा, E equal to one upon four pi epsilon naught, एक आर कैंसिल आउट हो गया तो यहाँ से मिलेगा अपने को two P upon R to the power three. तो ये होता है स्मॉल डिस्टेंस के लिए फार्मूला। ओके, तो ये विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का फार्मूला है। विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का यूनिट क्या होता है, क्या होता है, force into charge, F equal to Q, Q equal to F into E होता है, एफ अपान ई, ठीक है। तो क्या यूनिट हो जाता है इसका, यूनिट क्या हो जाएगा, अभी मैंने आपको बताया कि E इक्वल टू होता है एफ अपान क्यू नॉट. तो विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का यूनिट क्या होगा, न्यूटन कूलाम इनवर्स या newton per coulomb, newton coulomb inverse, ये इसका यूनिट होता है। तो ये हमारा कंप्लीट हो गया अक्षीय स्थिति।
वो है अनुप्रस्थ स्थिति या निरक्षीय स्थिति। कल हमने अक्षीय स्थिति पढ़ा था और आपको मालूम है कि आज का हमारा जो टॉपिक है वह निरक्षीय स्थिति, जिसको हम बोलते हैं ब्रॉड साइड ऑन पोजीशन या इक्वेटोरियल पोजीशन। तो अनुप्रस्थ स्थिति क्या होता है या निरक्षीय स्थिति क्या होता है, दोनों में से एक एग्जाम में हमेशा पूछा जाता है, या तो अक्षीय पूछता है या तो निरक्षीय पूछता है। ओके, तो निरक्षीय स्थिति का सबसे पहले हम फिगर बना लें, फिगर से ही आपको समझ में आएगा कि निरक्षीय स्थिति हम किसे कहेंगे। देखो यहाँ पर एक आवेशित पिंड है, ये दूसरा आवेश ये है। अब यहाँ पर निरक्षीय स्थिति होता क्या है, थोड़ा ध्यान से समझना। ये दोनों आवेश को मिलाने वाली रेखा है और इससे होकर जाने वाली जो लंबवत रेखा है, ये इस जो इसके न्यूट्रल पॉइंट से होकर जाती है, ये क्या कहलाता है, इसका उदासीन अक्ष कहलाता है। ये इसका उदासीन अक्ष कहलाएगा। अब देखो यहाँ पर मान लो प्लस क्यू चार्ज है, यहाँ पर मान लेते हैं हम कि यहाँ पर प्लस क्यू चार्ज है, ये है प्लस क्यू चार्ज, ये है माइनस क्यू चार्ज, और ये दोनों चार्ज के बीच का डिस्टेंस सपोज टू एल है ये। अब ये प्लस क्यू चार्ज है, ये यहाँ पर जो यूनिट चार्ज होगा, इस यूनिट चार्ज को जो कि क्या है, एकांक धन आवेश है, तो ये जो प्लस चार्ज है इस एकांक धन आवेश को प्रतिकर्षित करेगा। इस प्रकार से इसका जो डायरेक्शन होगा वो ऐसा होगा, ये इधर प्रतिकर्षित करेगा ये, लेकिन ये माइनस क्यू आवेश है, ये माइनस क्यू आवेश क्या करेगा, उसको अपनी ओर आकर्षित करेगा, ये इस तरह से आकर्षित करेगा। अब यहाँ पर आप फिगर में देखो कि ये प्रतिकर्षण का बल है और ये क्या है, आकर्षण का बल है। मान लो इसके इस बिंदु से, ये बिंदु ए है, ये बिंदु बी है और ये बिंदु ओ है, और ये यहाँ पर जिस बिंदु पर हमको विद्युत क्षेत्र की तीव्रता ज्ञात करना है वह बिंदु पी है। जिस बिंदु पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता ज्ञात करनी होती है उस बिंदु पर हम एकांक धन आवेश की कल्पना करते हैं। यहाँ एकांक धन आवेश रखा हुआ है, तो यहाँ से प्रतिकर्षण है या आकर्षण है। मान लो यह कोण थीटा है, तो चूंकि ये दोनों भुजा आपस में बराबर होंगे तो किसी त्रिभुज के आमने सामने के भुजा बराबर हो तो आमने सामने के कोण भी बराबर होते हैं, तो ये थीटा हो जाएगा। मान लो यहाँ से ओ से पी तक, ओ से पी तक का मान लो डिस्टेंस को हमने आर सपोज कर लिया, ये आर डिस्टेंस है। अब यहाँ पर देखो ये थीटा है, ये थीटा है, तो ये त्रिभुज का बाह्य कोण है, और त्रिभुज का जो बाह्य कोण होता है वह दो दूरस्थ अंतः कोणों के योगफल के बराबर होता है। त्रिभुज का जो बाह्य कोण होता है वह दो दूरस्थ अंतः कोणों के योगफल के बराबर होता है। तो ये थीटा है, तो ये थीटा है, <coughs> तो <coughs> दोनों का योग क्या हो जाएगा, टू थीटा होगा। इस प्रकार से यहाँ पर हम विद्युत क्षेत्र की तीव्रता की बात करें <coughs> तो ये माइनस क्यू आवेश के कारण है, तो इसको हम कहेंगे ई माइनस क्यू, और ये प्लस क्यू आवेश के कारण है तो इसको हम क्या कहेंगे, ई प्लस क्यू, ये हम इसको ई प्लस क्यू कहेंगे। इस प्रकार से E minus Q, E plus Q, ये दोनों का जो रिजल्टेंट होगा, दोनों का जो परिणामी होगा, वह परिणामी का जो डायरेक्शन होगा वह यह होगा, ये इसके परिणामी का डायरेक्शन होगा, और परिणामी तीव्रता ही हमको यहाँ पर निकालना है। मान लो इसकी तीव्रता क्या है, यहाँ पर ई है।
तो देखो यहाँ पर परिणामी का तीव्रता का दिशा निकालने के लिए हम समांतर चतुर्भुज का जो नियम होता है, जो इलेवेंथ क्लास में हम बेसिक मैथमेटिकल टूल्स में पढ़ते हैं। अच्छा, एक इंपॉर्टेंट बात आपको मैं शेयर कर दूं, वो ये कि आप ट्वेल्थ क्लास के स्टूडेंट हो, आप इलेवेंथ पास करके आ चु-, आ चुके हो, तो आपको ये बात पता है कि फिजिक्स को समझने के लिए सबसे ज़रूरी है कि आपका मैथमेटिकल टूल्स स्ट्रांग होना चाहिए। मतलब आपको एल-, एल्जेब्रा, ट्रिग्नोमेट्री, वेक्टर एल्जेब्रा विशेष रूप से और कैलकुलस विशेष रूप से, ये आपको अच्छे से तैयार रहना चाहिए। तो हमारे चैनल पर इसके बहुत से वीडियो डले हुए हैं, प्लेलिस्ट में कई जगह आपको मिलेगा। मूलभूत गणितीय अवधारणा का अलग से प्लेलिस्ट है। तो आप सभी को मेरा सजेशन है कि आप टाइम निकाल के अभी से ये चारों पांचों मैथमेटिक्स को स्ट्रांग कर लो, क्योंकि फिजिक्स में अच्छा करना है तो उसके लिए सबसे ज़रूरी है कि आपका मैथमेटिकल टूल्स स्ट्रांग होना चाहिए। यदि वो आपका कमज़ोर है तो फिजिक्स आपका परेशान करेगा। फिजिक्स स्ट्रांग करने का पहला स्टेप है मूलभूत गणितीय अवधारणा। इसलिए अभी हमारा बैच स्टार्ट ही हुआ है, बिल्कुल शुरुआत का क्लास है ये, और इसमें अभी टाइम है आपके पास कि आप उसको स्ट्रांग कर लो, बाद में ये मौका नहीं मिलेगा। ओके, तो ये हो गया इसका कंप्लीट सिचुएशन। अब यहाँ पर देखो, ये चूंकि यहाँ से यहाँ तक की जो दूरी, ये टोटल एल टू एल है, तो ये कितना हो जाएगा, एल होगा, और ये कितना है, आर है। तो ये देखो, यह इस त्रिभुज का कर्ण है, ए पी ओ का कर्ण है, तो कर्ण क्या हो जाएगा, पाइथागोरस प्रमेय से ये हो जाएगा R square plus L square, R square plus L square इसका कर्ण हो जाएगा। इस प्रकार से ये जो पी ए डिस्टेंस है वो इसके बराबर होगा। अब हम यहाँ पर कैलकुलेशन स्टार्ट करते हैं। तो गणना बहुत ध्यान से समझना, गणना कैलकुलेशन। तो कैलकुलेशन में हम सबसे पहले क्या निकाल लें, माइनस क्यू आवेश के कारण विद्युत क्षेत्र की तीव्रता, जिसको हम कहते हैं E minus Q, E minus Q जो कि सदिश राशि है, तो एरो लगा देंगे और इक्वल टू हो जाएगा वन अपान फोर पाई, इसको तो वाइट में E minus Q equal one upon four pi epsilon naught Q upon इनके बीच की दूरी, तो इनके बीच की दूरी क्या है, पी बी, इनके बीच की दूरी है पी बी, तो ये हो जाएगा पी बी का स्क्वायर। इसका रिलेशन नंबर फर्स्ट दे दो, और इसकी दिशा क्या है, पी से बी की ओर। आप चित्र में देख रहे हो कि यह आकर्षण बल है और इसकी दिशा क्या है, पी से बी की ओर है। यह रिलेशन नंबर फर्स्ट है। क्लियर। इसके बाद हम निकालेंगे E प्लस क्यू।
तथा E प्लस क्यू। तो E plus Q equal to होता है one upon four pi epsilon naught P upon P upon ये जो डिस्टेंस होगा ए से पी की ओर, तो ये हो जाएगा A P square, A P square, ये रिलेशन नंबर टू। और इसका जो डायरेक्शन है आप चित्र में देखो ए से पी की ओर है। यहाँ पर दिशा बताना जरूरी है क्योंकि विद्युत क्षेत्र की तीव्रता सदिश राशि है और यहाँ पर दिशा बताना है। देखो यदि आपको फुल मार्क्स लाना है, यदि आपको पूरे नंबर पाना है तो हर छोटी-छोटी बात का आपको अपने एक्सप्लेनेशन में उल्लेख करना है। जैसे यहाँ पर मैं दिशा लिखा तो दिशा बराबर लिखना है, क्योंकि विद्युत क्षेत्र की तीव्रता हम बता रहे हैं तो हमको ये भी बताना है कि उसकी दिशा क्या है, ठीक है। तो अब यहाँ पर देखो E plus Q E minus Q हमने निकाल लिया। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर परिणामी तीव्रता निकालेंगे। तो उसके पहले हम इन दोनों में संबंध देखें, संबंध क्या है। परंतु आप यहाँ पर देखो चित्र से, चित्र से क्या क्लियर है कि ये जो ए पी डिस्टेंस है, ये जो ए पी डिस्टेंस है वह पी बी डिस्टेंस के बराबर है। ये आमने सामने कोण थीटा थीटा भी है, तो ये दोनों दूरी आपस में बराबर हैं। तो हम क्या कह सकते हैं कि ए पी बराबर पी बी है, ए पी पी बी के बराबर है। अब इन दोनों संबंधों को देखो कि ये जो ए पी है वह यदि पी बी के बराबर हो जाए, ए पी जब पी बी के बराबर हो जाए तो ये पूरा का पूरा आपस में बराबर हो जाएगा, क्योंकि one upon four pi epsilon naught तो दोनों में है, क्यू दोनों में है, तो इस प्रकार से उसके बराबर होने पर कंप्लीट वो बराबर हो जाएगा। इस प्रकार से जब ये दोनों बराबर हो जाएगा तो देयरफॉर तब हम क्या लिख सकते हैं, ये दोनों को आपस में बराबर लिख सकते हैं। That means E minus Q, यहाँ पर हम एरो नहीं लगाएंगे क्योंकि दिशा में बराबर नहीं है। E minus Q equal to E plus Q. देखो कितनी छोटी छोटी बातों को केयर करना होता है। यहाँ पर मैंने दिशा लगाया हुआ है, लेकिन यहाँ पर मैंने उसका ऊपर से एरो हटा दिया। क्यों? क्योंकि E माइनस क्यू और E प्लस क्यू परिमाण में बराबर है, दिशा में बराबर नहीं है। दिशा तो इसकी ये है और इसकी ये है, तो दोनों इक्वल हैं only in magnitude not direction. तो हमने दोनों को यहाँ पर बराबर बता दिया। अब हमको एक चीज़ पता है जो नेक्स्ट स्लाइड में आपको बताता हूँ कि ये चीज़ आप नोट करके रखना, ये आप नोट करके रखो, या उसको मैं साइड में लिख दूंगा, उसको, उसको साइड में लिखता हूँ मैं। कुछ भी नोट और एडिशनल मटेरियल को मैं साइड में लिखता हूँ, ध्यान रखना। नोट ये है कि हम जानते हैं, इसको याद रखना, इसको बहुत ज़्यादा यूज होगा।
जैसे मान लो अपने पास दो सदिश है, एक सदिश ये है और दूसरा सदिश ये है, और इनका जो परिणामी है वो परिणामी सदिश मान लो ये आर है। तो हमने इलेवंथ क्लास में बेसिक मैथमेटिकल टूल्स में पढ़ा है कि इस कंडीशन में मान लो ये वेक्टर ए है और मान लो ये वेक्टर बी है, और वेक्टर ए और वेक्टर बी के बीच का कोण क्या है, यदि थीटा है, तो ये जो बीच का जो आप देख रहे हो जिसको हम आर से रिप्रेजेंट करें, ये इसका रिजल्टेंट है, परिणामी है। तो समांतर चतुर्भुज का नियम क्या कहता है कि यदि ए और बी परिमाण में बराबर हो जाए, मतलब ये वाला वेक्टर और ये वाला वेक्टर दोनों परिमाण में यदि आपस में बराबर हो जाएं, तो उनका परिणामी, तो उनका जो परिणामी आर होता है वह होता है two A cos theta by two. ये रूल हम जानते हैं, ये रूल हम जानते हैं, ये बेसिक मैथमेटिकल टूल्स में हम आपको समांतर चतुर्भुज के नियम में पढ़ाते हैं, लेकिन आप लोग का याद नहीं होगा करके मैं यहाँ पर उसको एक बार समझा रहा हूँ। वेरी गुड, कुछ लोग इस फार्मूला को बता रहे हैं, बहुत अच्छी बात है सौरभ, वेरी गुड। तो हम इस फार्मूला को यहाँ पर यूज करेंगे। देखो इस फार्मूला को हम यहाँ पर यूज करेंगे, R A equal to two A cos theta by two. इस सूत्र को हम यहाँ पर यूज करेंगे। क्यों कर सकते हैं? क्योंकि ए बराबर बी होता है तभी हम करते हैं, और यहाँ पर ये दोनों आपस में बराबर हैं। तो जब दो सदिश आपस में बराबर हो परिमाण में, तो उनका परिणामी उस सूत्र से निकाल सकते हैं। तो सबसे पहले हमने E माइनस क्यू को E प्लस क्यू के बराबर सिद्ध किया। इसके बाद देखो इसका परिणामी, इसलिए परिणामी क्या हो जाएगा, इसलिए परिणामी तीव्रता, इसलिए परिणामी तीव्रता E बराबर टू और A, A का मतलब हम कुछ भी लिख सकते हैं यहाँ पर E माइनस क्यू या E प्लस क्यू। तो टू ए कास और दोनों के बीच का कोण है टू थीटा, तो टू थीटा बाई टू होगा। देखो यहाँ पर ये दोनों के बीच का जो कोण है ये कितना है, यहाँ पर टू थीटा है। E minus Q E plus Q के बीच का कोण टू थीटा है और परिणामी है ई। तो यहाँ पर जो फार्मूला में थीटा आता है उसके जगह हम यहाँ पर लिखेंगे, उसके जगह हम लिखेंगे क्या, two theta by two, that equal, आगे इसको सॉल्व किया जाए तो क्या हो जाएगा, देखो that equal to E minus Q का वैल्यू पुट कर देते हैं, तो one upon four pi epsilon naught और क्यू अपान, क्यू अपान क्या होगा, ये फार्मूला थोड़ा देखना कि यहाँ पर इसका वैल्यू है पी बी या पी ए, तो यहाँ पर पी ए पी बी के बराबर है और यहाँ पर चित्र में हम आपको बता के रखे हैं root of R square plus L square होता है, root of R square plus L square होता है, लेकिन सूत्र में स्क्वायर है तो रूट वहां से हट जाएगा, तो हो जाएगा R square plus L square और इन टू यहाँ पर टू टू हो कटेगा तो कास थीटा बचेगा। और चित्र में देखो कास थीटा क्या है, यहाँ पर यदि ये थीटा है तो कास थीटा बराबर क्या होगा, आधार बटे कर्ण, कास थीटा होगा आधार बटे कर्ण। इस प्रकार से यहाँ पर देखो आधार है ये जो कि एल है और कर्ण है ये, तो L upon root of R square plus L square होगा, ठीक है। तो आधार बटे कर्ण से L upon under root of R square plus L square ये हो जाएगा। दैट इक्वल, आगे हम इसको सॉल्व करें तो ध्यान देना ये टू और क्यू और एल, टू क्यू एल मिल के बन जाएगा पी, जिसको हम विद्युत द्विध्रुव आघूर्ण कहते हैं। तो अब उसको हम क्या लिख सकते हैं, पी लिख सकते हैं। तो आगे हमारा फार्मूला हो जाएगा one upon four pi epsilon naught और ये हो जाएगा पी अपान, यहाँ पर देखो इसका पावर वन है और इसका जो पावर है वह वन बाई टू है, तो one plus one by two घातांक नियम से दोनों के पावर जुड़ेंगे तो one plus one by two मतलब कितना हो जाएगा थ्री बाई टू। तो ये हो जाएगा R square plus L square का होल पावर थ्री बाई टू। इस प्रकार से देखो ये इसका वैल्यू हो जाएगा। तो ये जो हमने फार्मूला निकाला यह निरक्षीय स्थिति पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता के लिए फार्मूला है। अब इसमें हम कंडीशन अप्लाई करेंगे, ये इसका फाइनल इक्वेशन है, लेकिन अब इसमें हम कंडीशन अप्लाई करेंगे। कौन सा कंडीशन, जो पिछले टाइम हमने किया था, क्या कि यदि जो टू एल है वो बहुत छोटी राशि हो किससे, आर से, मतलब दोनों आवेशों के बीच की जो दूरी है वो बहुत कम है आर के कंपैरिजन में, तब इस कंडीशन में हम इस आर एल को नेग्लिजिबल मान सकते हैं। और तब हमारा फार्मूला क्या बन जाएगा, तब हमारा फार्मूला हो जाएगा E equal one upon four pi epsilon naught और पी अपान ये जीरो हो गया, तो आर का स्क्वायर जब ओपन होगा तो आर स्क्वायर का होल पावर थ्री बाई टू, तो टू टू कटेगा, तो यहाँ पर क्या मिल जाएगा आर क्यूब। इस तरह से ये इसका फाइनल इक्वेशन हो जाएगा। ओके, ये हो गया इसका final equation E equal to one upon four pi epsilon naught P upon R cube. ये है इसकी परिणामी तीव्रता। अब यहाँ पर हम थोड़ा सा डिस्कशन करेंगे कि अक्षीय और निरक्षीय स्थिति पर दोनों के बीच में क्या संबंध होता है। तो देखो स्पेशल नोट, ये नोट आप ध्यान रखना, आप स्क्रीनशॉट ले लिया करो बीच में। नोट, ये जो कंडीशन हम देख रहे हैं if two L is very less than R, इस कंडीशन में तो पहला फार्मूला हमने देखा क्या, ई अक्षीय स्थिति के लिए। ये जो अक्षीय स्थिति के लिए हमने विद्युत क्षेत्र की तीव्रता देखा, जो हमने इसके पहले वाले क्लास में, मतलब कल वाले क्लास में हमने इसको डिराइव किया, तो क्या पाया, यह होता है one upon four pi epsilon naught two P upon R cube, ये हमने देखा। और अभी हमने ये निकाला कि ई जो निरक्षीय स्थिति होता है, जो निरक्षीय स्थिति होता है, सिर्फ इस कंडीशन की बात हो रही है ना, सिर्फ इस कंडीशन के लिए। तो हमने ये निकाला है one upon four pi epsilon naught P upon R cube, ये निकाला है। अब हम इन दोनों में संबंध देखना चाहें तो इन दोनों में संबंध हमको क्या मिल जाएगा, देखो यहाँ पर इन दोनों में संबंध यदि हम निकालना चाहें तो यह इसका दुगुना है, देखो बाकी पूरा का पूरा बराबर है, तो ई अक्षी क्या है, निरक्षी का दुगुना है। इस प्रकार से हम इसको क्या लिख सकते हैं, इसलिए ई निरक्षीय स्थिति जो होता है, ई अक्षीय स्थिति जो होता है, माने अक्षीय स्थिति में जो विद्युत क्षेत्र की तीव्रता है वह निरक्षीय स्थिति पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का दुगुना होता है, ये होता है निरक्षीय। तो ई निरक्षीय ये कहलाता है निरक्षीय स्थिति पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का फार्मूला। ओके, ई अक्षीय इक्वल टू ई निरक्षीय। ओके, चलिए तो ये हो गया निरक्षीय स्थिति। अब हम इसमें देखते हैं वैद्युत द्विध्रुव के कारण किसी बिंदु पर, किसी बिंदु मतलब क्या हुआ, एनी पॉइंट। ये बात थोड़ा ध्यान से समझना, यह है किसी बिंदु पर मतलब एनी पॉइंट। यहां पर जो हम विद्युत क्षेत्र की तीव्रता निकालेंगे इसमें न तो वह बिंदु अक्षीय स्थिति में है और न तो वह निरक्षीय स्थिति में है, न तो वह अक्षीय स्थिति में है न तो निरक्षीय स्थिति में है, उसके बजाय किसी और तीसरे जगह में है, तब हमको उसको विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का गणना करना है। लेकिन यहाँ पर कंडीशन ये है कि ये सिर्फ एक कंडीशन के लिए अप्लाई होता है, ध्यान रखना वो कि यदि क्या हो टू एल बहुत छोटा हो आर से, सिर्फ इसी कंडीशन के लिए इस फार्मूला को निकाला जाता है, बाकी कंडीशन के लिए यह अप्लाई नहीं होता। तो बहुत ध्यान से समझना, ये टॉपिक कई लोग को ढंग से समझ में नहीं आता, इसलिए इसको थोड़ा सा ध्यान से आपको समझना है। चलिए तो मैं पहले फिगर आपको बता दूं कि मान लो ये एक आवेश है, मान लो ये एक आवेश है और ये एक दूसरा आवेश है। अब मैं इसके पूरे सिचुएशन को आपको यहाँ पर एक्सप्लेन कर दूं। ये इसकी अक्षीय स्थिति है, ये इसकी अक्षीय स्थिति है और यह इसकी निरक्षीय स्थिति है। लेकिन जिस बिंदु पर हमको विद्युत क्षेत्र की तीव्रता ज्ञात करना है वह बिंदु मान लो यहाँ पर है। इस पॉइंट पर हमको विद्युत क्षेत्र की तीव्रता ज्ञात करना है इस बिंदु पर। अब ऐसे कंडीशन में होगा क्या, देखो ये प्लस क्यू चार्ज है और ये माइनस क्यू चार्ज है। जिस बिंदु पर तीव्रता हमको ज्ञात करना है, मान लो बिंदु P है, वह बिंदु ना तो इसके अक्ष पर है और ना इसके उदासीन अक्ष पर है, इन दोनों को छोड़ के कहीं और पर है। तब हम वहां पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता किस प्रकार से हम निकालेंगे ये हमको देखना है। तो मान लेते हैं कि हमको ये जो कोण है अक्ष के साथ बनाया गया कोण, ये मान लो थीटा है।
अब यहाँ पर हम इसके कंपोनेंट्स फाइंड करें तो कंपोनेंट्स क्या क्या फाइंड हो रहे हैं, कंपोनेंट्स माने घटक, ठीक है। इस लाइन को मैं आगे बढ़ा देता हूँ ये। अब इसके हम टू कंपोनेंट्स फाइंड करें तो इसके टू कंपोनेंट्स इस तरह से मिलेंगे, एक ये मिलेगा और दूसरा कंपोनेंट ये मिलेगा, ये क्षैतिज और ये ऊर्ध्वाधर। यहाँ पर चूंकि यह थीटा कोण है, ये थीटा कोण है तो ये संगत कोण होगा, ये भी थीटा होगा। और यहाँ पर यदि हम क्या करें, इसके चुंबकीय आघूर्ण का जो कि सदिश राशि है, और सदिश राशि का क्या होता है, वियोजन होता है, ठीक है। मेरा नाम Jeetendra Pandey है भाई। तो जब सदिश राशि का वियोजन किया जाता है तो क्षैतिज और ऊर्ध्वाधर घटक निकलते हैं। इस प्रकार से यहाँ पर जो क्षैतिज घटक होगा ये, ये थीटा का पास वाला भुजा है, इसलिए क्या होगा वो पी कास थीटा होगा। यहाँ पर मैं पी नहीं लिख के कुछ और बिंदु उसका नाम दे देता हूँ, क्योंकि इस पी के साथ में कई स्टूडेंट्स को कंफ्यूजन हो जाता है, मुझे मालूम है। तो यहाँ पर इस बिंदु का नाम मैं कुछ और दे देता हूँ। सपोज ये तो बिंदु ओ है, ये बिंदु ए है, ये बिंदु बी है, इस बिंदु को मैंने सी कह दिया मान लो, क्योंकि वहीं पर पी लिखा रहता है तो कई लोग समझते हैं कि वो पी का ही घटक है, ठीक है, ओके। तो यहाँ पर पी साइन थीटा, ये इसका वैल्यू पी साइन थीटा होगा या पी कास थीटा होगा, ये इसके कंपोनेंट्स हो गए। अब यहाँ पर हमको एक कंडीशन इमेजिन करना है कि हमारा जो विद्युत द्विध्रुव है उसको इस प्रकार से हम घुमाते हैं ये दोनों को कि एक बार ये इसके अक्षीय स्थिति में आ जाए और एक बार ये निरक्षीय स्थिति में आ जाए। तो ऐसी हम दो स्थिति बनाते हैं, दोनों स्थिति को आप थोड़ा सा ध्यान से समझना, क्योंकि दोनों स्थिति को आप समझोगे तभी आगे आपको समझ में आएगा। तो एक स्थिति हम इसका बना देते हैं, ये इस स्थिति में उसके अक्षीय स्थिति में आ जाएगा, और ये स्थिति बना देते हैं उसके निरक्षीय स्थिति के लिए, उसके निरक्षीय स्थिति में आ जाएगा। दैट मीन्स यहाँ पर हमने किया क्या है, ये थोड़ा सुनना ध्यान से। ये प्लस क्यू को हम यहाँ पर कर दिए, ये माइनस क्यू को, और माइनस क्यू इस प्लस क्यू को हमने यहाँ पर कर दिया ये। तो अब देखो ये जो पॉइंट सी है वो इसके अक्ष में आ गया, और एक बार हम इसको घुमा के प्लस क्यू को यहाँ कर दिए और माइनस क्यू को यहाँ पर हमने कर दिया घुमा के, तो ये अब क्या हो गया, इसके निरक्षीय स्थिति में आ गया। कहने का मतलब ये कि यहाँ पर हम उस पॉइंट को, जिस पॉइंट पी पर या सी पर, जिस पॉइंट सी पर हमको विद्युत क्षेत्र की तीव्रता निकालनी है, उसको बारी-बारी से मूव करके एक बार अक्षीय स्थिति में ले आते हैं और एक बार उसको निरक्षीय स्थिति में ले आते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर दो कंडीशन में उसकी तीव्रता निकालेंगे और बाद में फिर दोनों का परिणामी निकालेंगे। तो ये इसका कॉन्सेप्ट है, ध्यान से समझो, क्योंकि मैं समझता हूँ कि बहुत लोग इसको समझ नहीं पाते, मेहनत नहीं करते, ध्यान नहीं देते, इसलिए, इसलिए नहीं कि ये कठिन है, इसलिए कि वो ध्यान देते नहीं। तो अब हम उसको बारी-बारी से इसकी गणना करते हैं। सबसे पहले, सबसे पहले अक्षीय स्थिति पर, तो पहला कंडीशन अक्षीय स्थिति पर, यदि हम अक्षीय स्थिति में बात करें तो ये इसका अक्षीय स्थिति है और यहाँ पर मैं विद्युत क्षेत्र की तीव्रता को E1 कर देता हूँ तो E1 इक्वल टू होगा one upon four pi epsilon naught. अब यहाँ पर देखो two P upon R cube होता है, तो P ये अक्षीय स्थिति है। देखो ये जो P cos थीटा है, ये P cos थीटा इसके अक्ष के समानांतर है, इसलिए अक्षीय स्थिति में P cos थीटा कंपोनेंट को यूज करेंगे। तो अभी मैंने बताया कि टू पी होता है, तो यहाँ पर हो जाएगा two P cos theta upon R cube, ये हो जाएगा अक्षीय स्थिति में। अब इसी को निकालें हम निरक्षीय स्थिति में, इसी प्रकार से निरक्षीय स्थिति में। तो जब हम यहाँ पर निरक्षीय स्थिति में इसकी गणना करेंगे तो निरक्षीय स्थिति में इसका वैल्यू क्या होगा, ई टू, और ई टू इक्वल टू हो जाएगा one upon four pi epsilon naught और ये हो जाएगा P sine theta upon R cube. तो E one equal to one upon four pi epsilon naught two P cos theta upon R cube और E two equal to one upon four pi epsilon naught P sine theta upon R cube. इस प्रकार से ये दोनों हमको कंपोनेंट्स मिलेंगे। अब हम इन दोनों का क्या निकालें, परिणामी। तो इसलिए परिणामी तीव्रता निकालेंगे, तो चूंकि दोनों आपस में लंबवत है तो क्या निकलेगा देखो, इसलिए परिणामी तीव्रता, इसलिए परिणामी तीव्रता E बराबर हो जाएगा अंडर रूट ऑफ, परिणामी तीव्रता E बराबर under root of E one square plus E two square. क्यों निकलेगा? क्योंकि कभी भी दो सदिश जब परस्पर लंबवत होते हैं, कभी भी दो सदिश जब परस्पर लंबवत होते हैं तो उनका जो परिणामी होता है वह इस तरह से root of A square plus B square के बराबर होता है। ठीक है, तो यहाँ पर हम दोनों का वैल्यू पुटअप कर दें, दैट इक्वल टू ये हमको मिल जाएगा ई वन का value one upon four pi epsilon naught two P cos theta, two P cos theta upon R cube का होल स्क्वायर और प्लस ये निकल जाएगा one upon four pi epsilon naught P sine theta upon R cube का होल स्क्वायर। अब इसको आगे सॉल्व, सॉल्व किया जाए तो क्या क्या होगा देखो, यहाँ पर ये जो one upon four pi epsilon naught है, one upon four pi epsilon naught है, ये पी है, ये वाला पी है और आर क्यूब, ये आर क्यूब, ये क्या होगा कॉमन निकल जाएगा और कॉमन निकलने के बाद क्या होगा ये one upon four pi epsilon naught P upon R cube, क्योंकि स्क्वायर है तो रूट से बाहर निकलने के बाद उसका स्क्वायर हट जाएगा और रूट के अंदर हमारे पास क्या बच जाएगा, देखो रूट के अंदर यहाँ पर टू का स्क्वायर, तो टू का स्क्वायर कितना हो गया फोर, और ये बचा है कास थीटा, तो ये हो जाएगा कास स्क्वायर थीटा और प्लस यहाँ पर साइन थीटा, तो ये हो जाएगा साइन स्क्वायर थीटा। इस प्रकार से ये हो जाएगा। अब इसको आगे हम सॉल्व करें तो थोड़ा सा और सिंप्लीफाई होगा एक लाइन, उसके बाद फाइनल इक्वेशन हमको मिल जाएगा। ये हो जाएगा E equal to one upon four pi epsilon naught P upon R cube, और रूट के अंदर में देखो ये क्या होगा, ये है कास स्क्वायर थीटा और प्लस साइन स्क्वायर थीटा। तो दोनों को साइन या दोनों को कास बना लें तो क्या होगा, ये वाला जो साइन है उसको हम लिख लेते हैं one minus cos square theta, और जब उसको one minus cos square theta लिखेंगे तो यहाँ से एक कास स्क्वायर थीटा उसमें से घट जाएगा तो फोर थ्री हो जाएगा, तो थ्री कास स्क्वायर थीटा और प्लस वन। इस तरह से ये जो फार्मूला यहाँ पर लिखा गया है यही इसका फाइनल इक्वेशन है, ये इसका फाइनल इक्वेशन है ये इक्वेशन, और ये आपको याद रखना है, ये प्रूफ हो गया। तो हमने इस चैप्टर का सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक यही है बोर्ड एग्जाम में चार या पांच नंबर का लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन पूछने के लिए, ठीक है। एक होगा अक्षीय स्थिति, दूसरा होगा निरक्षीय स्थिति, एक अक्षीय स्थिति, दूसरा निरक्षीय स्थिति, और तीसरा क्या होगा एनी पोजीशन, मतलब कोई भी स्थिति। तो तीनों में से कोई एक एग्जाम में आता ही है, तीनों में से कोई भी एक एग्जाम में आता है। इसमें आपको कोई प्रॉब्लम हो तो एक बार पूछिए, ठीक है। आप इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। चलिए ठीक है, अब हम देखें नेक्स्ट टॉपिक, ये है एक समान विद्युत क्षेत्र में रखे वैद्युत द्विध्रुव पर बल युग्म। मतलब एक समान चुंबकीय क्षेत्र में यदि कोई विद्युत द्विध्रुव रखा है तो उसमें बल युग्म या बल युग्म का आघूर्ण कितना होता है, इसका हम कैलकुलेशन करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर एक समान विद्युत क्षेत्र पहले हम बना लें, ध्यान देना। मान लो ये कोई एक समान विद्युत क्षेत्र है, ये जो ब्लू कलर से यहाँ पर लाइन बनाया गया है वह एक समान विद्युत क्षेत्र है और इसमें दो विद्युत द्विध्रुव रखे हुए हैं। एक चार्ज को इधर लिया, सपोज दूसरा चार्ज यहाँ पर लिया, और इनके बीच का जो डिस्टेंस है, ये इनके बीच का डिस्टेंस है, ये दोनों एक समान विद्युत क्षेत्र में रखे हुए हैं और इनके बीच का जो डिस्टेंस है, सपोज हम इसके जो बीच का डिस्टेंस है उसको टू एल ले लेते हैं।
ये इनके बीच का डिस्टेंस टू एल है यहाँ से यहाँ तक, और ये एक प्लस क्यू चार्ज है, ये सपोज प्लस क्यू चार्ज है, ये सपोज माइनस क्यू चार्ज है, और ये एक समान विद्युत क्षेत्र है ई, और ये क्या है, इसके साथ में थीटा कोण बना के रखा हुआ है, ये थीटा कोण बना के रखा हुआ है इक्विलिब्रियम कंडीशन में। तो इस प्रकार से इस टॉपिक का मतलब क्या है, यदि किसी विद्युत द्विध्रुव को हम किसी एक समान विद्युत क्षेत्र में इस प्रकार से संतुलन की स्थिति पर रखें तो इसमें बल आघूर्ण कितना कार्य करता है, इस बल आघूर्ण का हमको यहाँ पर गणना करना है। तो देखो माइनस क्यू आवेश को विद्युत क्षेत्र की तीव्रता अपनी ओर खींचेगा अपने समांतर लाने के लिए, जिसके कारण वहां पर एक बल कार्य करेगा, और इस बल का जो मान होगा वो क्या होगा, देखो इस दिशा में बल कार्य करेगा और यहाँ पर भी इस दिशा में एक दूसरा बल कार्य करेगा। तो ये दोनों बल के बल युग्म का निर्माण करेंगे और इस बल का मान कितना होगा, F equal to Q into E होता है, तो ये हो जाएगा F equal to Q into E, और इतना ही बल यहाँ पर भी लगेगा F equal to Q into E. तो यहाँ पर बल युग्म का, ये आप इलेवंथ क्लास में पढ़े हो, बल युग्म, बल युग्म का आघूर्ण। अब जब हमको इनके बीच का बल युग्म का आघूर्ण निकालना होगा तो बल युग्म का आघूर्ण का फार्मूला होता है दोनों समांतर बलों में से कोई एक बल और दोनों के बीच की लंबवत दूरी। तो यहाँ पर A और B, ए बी के बीच की दूरी टू एल है, लेकिन यह लंबवत दूरी नहीं है, ये उसकी तिर्यक दूरी है। तो यहाँ पर लंबवत दूरी ज्ञात करने के लिए क्या करेंगे, हम उसमें लंब डालेंगे, ठीक है। तो किस तरह से लंब डालेंगे, देखो ये, ये रेखा को हम यहाँ पर पीछे बढ़ा देते हैं इस तरह से, और इस रेखा पर हम इससे एक लंब डाल देते हैं, ये ये हमने इस पर एक लंब डाल दिया। अब ये जो दूरी आप देख रहे हो ये इसकी लंबवत दूरी होगी ए सी, ये ए से लेकर सी तक के बीच की दूरी ये इसकी लंबवत दूरी है। देखो ये कोण यदि थीटा है तो दोनों समानांतर रेखा है, तो यह भी कोण क्या होगा, एकांतर कोण है, ये थीटा होगा। अब ए सी यहाँ पर लंबवत दूरी है, तो यहाँ पर बल आघूर्ण निकालने के लिए हम फार्मूला यूज करेंगे। बल इलेवंथ क्लास में आपने पढ़ा है बल युग्म का आघूर्ण या बल आघूर्ण, इसलिए, इसलिए बल आघूर्ण जिसको हम टा या टाउ से प्रदर्शित करते हैं, तो बल आघूर्ण टा इक्वल टू कितना हो जाएगा, दोनों में से कोई एक बल, तो दोनों में से कोई, कोई एक बल हम एफ ले लेते हैं और दोनों के बीच की लंबवत दूरी ए सी, यहाँ चित्र में देखो यह ए सी दोनों के बीच की लंबवत दूरी है। लेकिन अब यहाँ पर हम क्या करें, यदि इस लंबवत दूरी को हम निकालना चाहें तो क्या होगा, इस त्रिभुज में यहाँ पर एक त्रिभुज है, देखो त्रिभुज है ए बी सी, तो त्रिभुज ए बी सी में त्रिभुज ए बी सी में यदि हम इस त्रिभुज ए बी सी में साइन थीटा निकालना चाहें तो त्रिभुज ए बी सी में साइन थीटा बराबर क्या होगा, लंब बटे कर्ण। तो देखो थीटा का सामने वाला लंब होता है तो ए सी लंब है और ए बी क्या है यहाँ पर कर्ण है, तो हो जाएगा A C upon A B, A C upon A B, therefore A C equal to A B का जो वैल्यू है वह क्या है, उसकी लंबाई है, दोनों आवेशों के बीच की दूरी जो कि टू एल है, तो हो जाएगा two L into sine theta. तो A C equal to two L sine theta होगा। इस वैल्यू को यदि हम यहाँ पर पुटअप कर दें, इस वैल्यू को हम यहाँ पर पुटअप कर दें ए सी का, तो उस कंडीशन में टाई इक्वल टू क्या हो जाएगा, एफ का वैल्यू भी पुट कर दें तो एफ बराबर क्यू इंटू ई होता है, एफ का मान क्यू इंटू ई होता है, तो क्यू इंटू ई और ए सी का वैल्यू हो गया two L into sine theta. अब यहाँ पर हमको पता है कि टू एल और क्यू, टू क्यू एल जो कि विद्युत द्विध्रुव आघूर्ण होता है उसको हम पी लिख सकते हैं। तो इस तरह से टा का जो फार्मूला हमको मिलेगा तो that implies tau equal to हो जाएगा P E sine theta, P sine theta मिलेगा। और हमको वेक्टर क्रॉस प्रोडक्ट से पता है कि दो वेक्टर का जो क्रॉस प्रोडक्ट होता है जिसको हम सदिश गुणा कहते हैं, A cross B equal to A B sine theta होता है। तो यहाँ पर पी साइन थीटा है तो इसको हम सदिश रूप में लिखना चाहें तो therefore vector tau equal to कितना हो जाएगा, पी क्रॉस ई। इस तरह से पी क्रॉस ई क्या होगा, इसका क्रॉस प्रोडक्ट हो जाएगा और ये इसका फाइनल इक्वेशन होगा। तो tau equal to P cross E या tau equal to P E sine theta होता है। क्लियर, ये कहलाता है विद्युत द्विध्रुव आघूर्ण। अब यहाँ पर हम इसके दो स्पेशल केस आपको यहाँ पर साइड में लिख के बता रहे हैं। पहला स्पेशल केस ये है, फर्स्ट कंडीशन, कि यदि थीटा जीरो हो, यदि थीटा जीरो हो, देखो यदि ये जो थीटा एंगल है वो जीरो हो जाए, मतलब ये जो विद्युत द्विध्रुव है इसके समानांतर हो जाए, तो थीटा का वैल्यू यहाँ पर हम जीरो पुट करेंगे तो साइन जीरो जीरो होता है, तो पूरा उस कंडीशन में टा का वैल्यू क्या हो जाता है, जीरो, और इस समय टा मिनिमम होता है, मतलब थीटा इक्वल टू जीरो के लिए टा मिनिमम होता है। और दूसरा कंडीशन है यदि थीटा 90 डिग्री हो जाए, if theta equal to 90 degree, theta 90 degree हो जाए, देखो तो ये थीटा का मान यदि इस दिशा में, मतलब जो विद्युत द्विध्रुव है वह विद्युत क्षेत्र के लंबवत हो जाए, तो उसके लंबवत होने के कंडीशन में साइन 90 का वैल्यू 1 होता है, तो हो जाएगा P इंटू ई, और उस समय इसका वैल्यू मैक्सिमम होता है। तो आप मिनिमम और मैक्सिमम वैल्यू को ध्यान रखना। कई बार कॉम्पिटिटिव एग्जाम में पूछा जाता है कि बल आघूर्ण न्यूनतम कब होता है और बल आघूर्ण अधिकतम कब होता है। तो बल आघूर्ण न्यूनतम कब होता है, जब विद्युत द्विध्रुव विद्युत क्षेत्र के समानांतर हो, मतलब थीटा जीरो हो। और बल आघूर्ण मैक्सिमम कब होता है, जब विद्युत द्विध्रुव क्या हो, विद्युत क्षेत्र की तीव्रता के लंबवत हो, मतलब उसके बीच में 90 अंश का कोण हो। ओके, चलिए तो आप लिख लीजिए इसको, स्क्रीनशॉट ले लीजिए। एक समान विद्युत क्षेत्र में रखे वैद्युत द्विध्रुव पर बल युग्म। हम्म, अगला जो हमारा टॉपिक है वो है एक समान विद्युत क्षेत्र में द्विध्रुव को घुमाने में किया गया कार्य। हम यहाँ पर किए गए कार्य की गणना करेंगे। ये घुमाने में किया गया कार्य कि कितना वर्क होता है जब विद्युत ध्रुव द्विध्रुव को उस तरह से घुमाया जाता है, मतलब चित्र वही बनेगा। अब मान लो उसको हम थीटा कोण से घुमाते हैं तो कितना कार्य करना पड़ता है, ये हम, ये उसी के आगे का टॉपिक है। तो सबसे पहले हम निकाल लेते हैं अल्प कोण डी थीटा, छोटा कोण। तो डी थीटा कोण घुमाने में किया गया कार्य, घुमाने में किया गया कार्य, डी थीटा कोण घुमाने में किया गया कार्य, जिसको हम क्या कहते हैं डी डब्ल्यू। तो डी डब्ल्यू इक्वल टू हो जाता है tau into D theta, tau into D theta, क्योंकि कार्य बराबर होता है बल गुणित विस्थापन, और आपको मालूम है कि जब उसमें टार्क लगा हो तो कोणीय विस्थापन का गुणा होता है tau equal to D into theta, that equal tau का वैल्यू पुटअप कर दें तो अभी हमने निकाला है पी ई साइन थीटा। तो P E sine theta into D theta क्या होगा, इसके डी डब्ल्यू का वैल्यू होगा P sine theta into D theta. अब यहाँ पर जो हम डी थीटा कोण घुमाने में किया गया कार्य है उसको पूरा कार्य निकालें, इसलिए थीटा कोण घुमाने में किया गया कार्य, इसलिए थीटा कोण घुमाने में किया गया कार्य, थीटा कोण घुमाने में जो किया गया कार्य है यदि हम उसको W से प्रदर्शित करें तो W इक्वल टू हो जाएगा integration of D W, integration of D W, integration of D W मतलब इस छोटे छोटे किए गए कार्य का समाकलन, और समाकलन मतलब होता है योग। अब हम क्या कर रहे हैं, इसको जीरो से थीटा मतलब प्रारंभिक स्थिति, और प्रारंभिक स्थिति को हम जीरो कहते हैं, तो प्रारंभिक स्थिति जीरो से थीटा कोण घुमाने में किया गया कार्य हमको निकालना है, ठीक है। तो क्या हो जाएगा वो zero to theta, zero to theta हम इसका लिमिट पुट कर देंगे। अब आगे हम इसको सॉल्व करें तो आगे हम इसको समाकलन करें वैल्यू को पुटअप करके, दैट इंप्लाइज, दैट इंप्लाइज ये हो जाएगा W equal to integration of zero to theta. अब हम डी डब्ल्यू का वैल्यू को यहाँ पर ला के पुटअप कर देते हैं P E sine theta into D theta, तो हो जाएगा P E sine theta, P E sine theta into D theta, that equal इसको समाकलन करें तो पी ई कांस्टेंट है वो समाकलन से बाहर आ जाएगा। इस तरह से ये हो जाएगा P E integration of zero to theta sine theta D theta, that equal P E sine theta का जो इंटीग्रेशन होता है वह क्या होता है, माइनस कास थीटा, साइन थीटा का इंटीग्रेशन माइनस कास थीटा होता है, तो माइनस को मैं बाहर लिख देता हूं और अंदर cos theta zero to theta, that implies minus P E. अब हम लिखेंगे upper limit minus lower limit, तो यहाँ पर थीटा अपर लिमिट है तो क्या हो जाएगा cos theta minus cos zero, इस प्रकार से cos theta minus cos zero. अब माइनस को मैं अंदर मल्टीप्लाई कर दूं तो therefore W equal to minus अंदर मल्टीप्लाई होके ये हो जाएगा पी ई और ये माइनस वाला प्लस हो जाएगा। कास जीरो का वैल्यू वन होता है उसको मैं पहले लिख लेता हूँ तो ये हो जाएगा वन और ये minus cos theta, one minus cos theta, ये इसका वैल्यू हो जाएगा। इस तरह से आप देखो कि ये W equal to P E under bracket one minus cos theta होगा, W equal to P E under bracket one minus cos theta. चलिए नेक्स्ट टॉपिक, चलिए एक समान विद्युत क्षेत्र में वैद्युत द्विध्रुव की स्थितिज ऊर्जा। अभी हमने दो टॉपिक कल दो टॉपिक पढ़ा जिसमें पहले हम बल आघूर्ण निकाले और बल आघूर्ण निकालने के बाद हमने कार्य निकाला। अब कार्य के बाद हम निकाल रहे हैं स्थितिज ऊर्जा। तीनों टॉपिक एक दूसरे से कनेक्टेड है, ठीक है। तो अब यहाँ पर ये जो टॉपिक हम पढ़ेंगे इसमें पूरा के पूरा इसी टॉपिक को हम पूरा पूरा इसी टॉपिक को रिपीट करेंगे। बस यहाँ पर जो जो जीरो टू थीटा इंटीग्रेशन का यूनिट है वो pi by two to theta हो जाएगा, बस और कुछ आपको नहीं करना है। देखो तो स्थितिज ऊर्जा को हम पोटेंशियल एनर्जी कहेंगे, ध्यान से समझना। तो यहाँ पर जो पोटेंशियल एनर्जी का वैल्यू होता है P E equal integration of tau into d theta ही होगा, लेकिन अब इसका लिमिट होगा pi by two to theta. कहने का मतलब पोटेंशियल एनर्जी का फार्मूला क्या है, 90 डिग्री से थीटा कोण घुमाने में जो किया गया कार्य होता है, किसी विद्युत द्विध्रुव को 90 अंश से थीटा कोण तक घुमाने में किया गया कार्य है, उसको हम क्या कहते हैं, पोटेंशियल एनर्जी कहते हैं। चलिए वैल्यू को पुटअप करो और सॉल्व करो। Integration of pi by two to theta tau equal to होता है P E sine theta d theta. आगे इसको सॉल्व करो तो पी ई कांस्टेंट है, बाहर कर लिया, इंटीग्रेशन माइनस को बाहर लिख गया, ये हो गया साइन थीटा का इंटीग्रेशन क्या हो गया माइनस कास थीटा, माइनस को बाहर लिख दिया कास थीटा और ये pi by two to theta. आगे इसको सॉल्व किया जाए तो that implies potential energy equal to हो जाएगा माइनस पी इंटू ई और under bracket upper limit minus lower limit, तो cos theta minus cos zero, sorry ninety. अब यहाँ पर यही अंतर है दोनों में, ये कास नाइन्टी हो जाएगा मतलब कास पाई बाई टू होगा। That implies P E That implies P equal to हो जाएगा minus P E under bracket cos theta minus zero. अब इस माइनस के अंदर में मल्टीप्लाई कर दें तो पोटेंशियल एनर्जी, ये पोटेंशियल एनर्जी है ना, ये पी अलग है, दोनों के साथ कंफ्यूज मत हो जाना। तो minus P E cos theta ये इसका फार्मूला होता है, minus P E cos theta ये इसका फार्मूला है। तो ये टॉपिक हम कंप्लीट किए। अब हमारा नेक्स्ट क्लास जो होगा वो विद्युत आवेश तथा क्षेत्र का दूसरा पार्ट स्टार्ट होगा, जिसको हम कहते हैं गास का प्रमेय। गास का प्रमेय इसका एक सेकंड पार्ट है। अभी तक जो कुछ भी हमने पढ़ा वो कूलाम के नियम पर था, और अगला पार्ट जो हमारा होगा वो होगा गास का प्रमेय। तो फ्लक्स, गास का प्रमेय और गास के प्रमेय का अनुप्रयोग, जो कि एग्जाम में हंड्रेड परसेंट आता है। गास के प्रमेय का अनुप्रयोग एग्जाम में हंड्रेड परसेंट आता है। देखो आज हम गास का प्रमेय पढ़ेंगे, और गास के प्रमेय को पढ़ाने से पहले मैं आपको बता दूं, यह इलेक्ट्रोस्टैटिक का एक ऐसा टॉपिक है जिसके बिना आपके फिजिक्स का क्वेश्चन पेपर सेट नहीं हो सकता। दैट मीन्स गास के थ्योरम से रिलेटेड प्रश्न ना हो और वो फिजिक्स का पेपर हो, ऐसा हो ही नहीं सकता। अब इससे ज़्यादा इंपॉर्टेंस बताने का ज़रूरत नहीं है, इसलिए आप शुरुआत से बहुत ध्यान से समझना। तो मैं जीरो लेवल के बेसिक से समझा रहा हूँ गास थ्योरम को समझने के लिए, और जिन चीज़ों की आवश्यकता होती है वहाँ से मैं स्टार्ट कर रहा हूँ। चलिए तो क्लास स्टार्ट करें, विद्युत आवेश तथा क्षेत्र। और सबसे पहले मैं आपको एक्सप्लेन करूं वैद्युत फ्लक्स। सबसे पहले हम इलेक्ट्रिक फ्लक्स से डिस्कशन स्टार्ट करेंगे कि भाई विद्युत फ्लक्स होता क्या है। तो वास्तव में विद्युत फ्लक्स है क्या? देखो, विद्युत फ्लक्स का मतलब है विद्युत बल रेखाएं। वास्तव में विद्युत फ्लक्स जो है वह विद्युत बल रेखाएं हैं। किस तरह की विद्युत बल रेखाएं? देखो, इलेक्ट्रिक फ्लक्स, आगे चल के हम मैग्नेटिक फ्लक्स भी पढ़ेंगे। तो पहले विद्युत फ्लक्स को अपन ध्यान से समझ लें। जैसे मान लो अपने पास कोई इलेक्ट्रिक फील्ड है, इमेजिन करो कि हमारे पास कोई इस तरह से एक विद्युत क्षेत्र है। मान लो ये धन आवेश है, ये धन आवेशित क्षेत्र है, ये पूरा पिंड जो है धन आवेशित है। अब यहाँ से क्या, पिछले चैप्टर में मैंने आपको विद्युत बल रेखाएं बताया था। तो जब हमारे पास कोई विद्युत क्षेत्र होता है और यदि वो पॉजिटिव हो तो वहां से बल रेखाएं बाहर निकलती हैं। तो इस पृष्ठ से विद्युत बल रेखाएं बाहर निकलेंगी। तो यहाँ पर मैं आपको शो करके दिखा दूं कि जो विद्युत बल रेखाएं इस तरह से इस पृष्ठ से बाहर निकल रही हैं।
ये जो व्हाइट कलर से आप लाइन देख रहे हो, ये सब क्या है, विद्युत बल रेखाएं हैं जो कि पृष्ठ से बाहर निकल रही हैं। अब इस पृष्ठ से बाहर निकलने वाली जो विद्युत बल रेखाएं हैं, इनमें जितनी बल रेखाएं अपने पृष्ठ पर लंबवत है, मान लो ये एक बल रेखा मैं लिया, ये 90 अंश का कोण बना के अपने पृष्ठ से बाहर निकल रही है। मान लो ये वाली बल रेखा भी 90 अंश का कोण बना के बाहर निकल रही है, और मान लो ये वाली बल रेखा 90 अंश का कोण बना के निकल रही है, मान लो, और बाकी नहीं निकल रहे हैं। ये तीन हैं, तीन बल रेखाएं ऐसी हैं जो अपने पृष्ठ से लंबवत बाहर निकल रही हैं। तो इन लंबवत बल रेखाओं को यहां पर मैं टिक कर रहा हूं, इसको, इसको और इसको, इन तीनों को हम फ्लक्स कहेंगे, बाकी को फ्लक्स नहीं कहेंगे, जबकि वो भी बल रेखाएं हैं। इसका मतलब क्या हुआ, इसका सीधा सीधा परिभाषा क्या हो गया, किसी विद्युत क्षेत्र से लंबवत पृष्ठ पर लंबवत निकलने वाली बल रेखाओं को हम विद्युत फ्लक्स कहते हैं। किसी विद्युत क्षेत्र से लंबवत निकलने वाली बल रेखाओं की संख्या को विद्युत फ्लक्स कहते हैं। लेकिन अब यहाँ पर सवाल ये उठता है कि बल रेखाएं हमेशा बाहर थोड़ी निकलती हैं, बल रेखाएं तो पृष्ठ पर प्रवेश भी करती हैं। यदि हमारा विद्युत क्षेत्र ऋणात्मक हो तो वहां पर बल रेखाएं पृष्ठ पर प्रवेश करती हैं। तो यहाँ पर बात बिल्कुल क्लियर है कि फ्लक्स दो प्रकार के होते हैं, एक धनात्मक फ्लक्स होता है, दूसरा ऋणात्मक फ्लक्स होता है। जैसे एक फिगर मैं यहाँ पर और बनाऊं और इस फिगर में आपको इस तरह से शो करूं, मान लो यहाँ पर एक ऋण आवेशित पिंड है, ये निगेटिव चार्ज पार्टिकल है। अब इस निगेटिव चार्ज पार्टिकल पर बल रेखाएं क्या होंगी, अंदर की ओर प्रवेश करेंगी। ये बल रेखाएं इसमें अंदर की ओर प्रवेश कर रही हैं इस तरह से। तो जितनी बल रेखाएं लंबवत इस पर प्रवेश करेंगी वो क्या कहलाएंगे, निगेटिव फ्लक्स कहलाएंगे। इस प्रकार से देखो यहाँ पर लेफ्ट साइड में जो लिखा गया है ये धनात्मक फ्लक्स है और ये क्या है, ऋणात्मक फ्लक्स है। तो इस प्रकार से यहां से बात बिल्कुल क्लियर है को किसी पृष्ठ से, किसी पृष्ठ से लंबवत निकलने वाली, लंबवत बाहर निकलने वाली विद्युत फ्लक्स को धनात्मक विद्युत फ्लक्स कहते हैं और किसी पृष्ठ पर लंबवत अंदर प्रवेश करने वाली बल रेखाओं को हम ऋणात्मक फ्लक्स कहते हैं। अब यहाँ पर देखें कि हम फ्लक्स को प्रदर्शित किससे करते हैं, तो फ्लक्स को रिप्रेजेंट करने के लिए हम फाई और नीचे में छोटा सा ई लिखते हैं, E for electric, E for electric. तो इसको बोला जाता है विद्युत फ्लक्स या वैद्युत फ्लक्स। क्लियर। अब हम यहाँ पर देखते हैं कि ये फ्लक्स निकालने का फार्मूला क्या होता है। फ्लक्स निकालने का हम यहाँ पर फार्मूला पर डिस्कशन करते हैं कि विद्युत फ्लक्स कैसे निकाला जाता है। तो बहुत ध्यान से समझना, फ्लक्स निकालने का फार्मूला होता क्या है।
यहाँ पर इमेजिन करो कि अपने पास कोई एक अल्प पृष्ठ है, एक छोटा सा पृष्ठ है। ये हमने कंसीडर किया एक पृष्ठ। मान लो यहाँ पर एक छोटा सा पृष्ठ है, डीएस पृष्ठ है, और इस पृष्ठ पर हम खींच लेते हैं एक लंब। ये जो ब्लू कलर की लाइन देख रहे हो ये पृष्ठ पर खींचा गया लंब है, और यहाँ पर ये मैं ग्रीन कलर के लाइन से शो कर रहा हूं, ये विद्युत क्षेत्र की तीव्रता की दिशा है। तो यहाँ पर ये सपोज पृष्ठ है और इस पृष्ठ का क्षेत्रफल मान लो डीएस है। ये ब्लू कलर की लाइन यहाँ पर लंब है जिसको मैं एन से रिप्रेजेंट कर दिया। एन फॉर होता है नॉर्मल। तो Hindi medium स्टूडेंट्स को मेरा सजेशन है कि सभी इंग्लिश सिंबल को, सभी अंग्रेजी संकेतों को आप नाम से जानना समझना सीखो, क्योंकि आपने देखा होगा कि मैं अपने Hindi medium के क्लास में इंग्लिश टर्मिनोलॉजी का जरूर यूज़ करता हूँ। अपने इंग्लिश मीडियम के क्लास में तो प्योर इंग्लिश में पढ़ाता हूँ, बट अपने Hindi medium के क्लास में मैं बाइलिंगुअल टर्मिनोलॉजी यूज़ करता हूँ, ताकि Hindi medium का स्टूडेंट कम से कम जो टेक्निकल वर्ड हैं, जो साइंटिफिक लैंग्वेज हैं, उनको इंग्लिश में जान सके। क्योंकि ये सच्चाई आपको पता है कि आफ्टर ट्वेल्थ क्लास जब आप हायर एजुकेशन के लिए जाएंगे, चाहे आप इंजीनियरिंग कॉलेज में जाएं, चाहे आप मेडिकल कॉलेज में जाएं, चाहे आप किसी बड़े यूनिवर्सिटी पर बीएससी एमएससी करने के लिए जाएं, आपको इंग्लिश में पढ़ना पड़ेगा, ये आपको पता है। इसलिए सभी देखो, मैं केवल विद्युत फ्लक्स नहीं लिखा, इलेक्ट्रिक फ्लक्स लिखा, तो सब चीज़ों को मैं इंग्लिश में भी बताता हूँ, खासकर टर्म को। तो आप वो ऐसे ही नहीं है, वो आपके इम्प्रूवमेंट के लिए है। मैं चाहता हूँ कि मेरा Hindi medium के स्टूडेंट भी कम से कम जो साइंटिफिक लैंग्वेज है उसमें इंग्लिश मीडियम के पैरेलल रहे, उसके बराबर रहे, ताकि फ्यूचर में उसको इस तरह का प्रॉब्लम ना आए कि हिंदी के कारण वो पिछड़ रहा है। क्योंकि साइंस का सब्जेक्ट नो डाउट आपको फाइनली इंग्लिश में पढ़ना पड़ता है आगे चल के। तो ये एन, एन फॉर नॉर्मल हो गया, और ये जो आप ग्रीन कलर से देख रहे हो ये क्या है, विद्युत क्षेत्र की तीव्रता है। यह विद्युत क्षेत्र की तीव्रता है ई, और इन दोनों के बीच में जो कोण बना है उस कोण को हम सपोज कर लेते हैं थीटा। ये कोण यहां पर थीटा है। क्लियर? तो यहां पर जो फ्लक्सों की संख्या होता है, यहां पर फ्लक्सों की संख्या निकालने का जो फार्मूला है फाई ई इक्वल टू होता है E D S into cos theta. E into D S into cos theta, ये फ्लक्सों की संख्या का फार्मूला है। क्लियर? अब फ्लक्सों की संख्या का फार्मूला है यह, इसको इसमें कास थीटा आया है तो डॉट प्रोडक्ट से हम वेक्टर के डॉट प्रोडक्ट से जानते हैं। वेक्टर डॉट प्रोडक्ट में हम क्या जानते हैं, यहाँ पर मैं लिख देता हूँ, कुछ इंपॉर्टेंट बातों को हाईलाइट करता हूँ, उसको आप ध्यान से अलग से लिखा करो, है ना। हम जानते हैं क्या A dot B equal to, यहाँ पर मैं लिख देता हूँ, हमको मालूम है A dot B equal to होता है ए बी कास थीटा। ये हम सदिश में जानते हैं A dot B equal to A B cos theta होता है। तो यहाँ पर देखो E D S cos theta है, तो ए बी कास थीटा से उसको आप मैच कराओ तो आपको पता चलेगा कि यह इसी तरह का फार्मूला है। तो इसको हम क्या लिख सकते हैं, इस तरह से इसको लिख सकते हैं phi E equal to E dot D S, ऐसा भी लिखा जा सकता है। तो ये फ्लक्सों की संख्या निकालने का फार्मूला है, ये इससे निकलेगा फ्लक्सों की संख्या, ये फार्मूला है फ्लक्सों की संख्या निकालने का। और यहाँ पर कौन कौन सा वेरिएबल क्या है इसको आप ध्यान रखोगे, क्लियर। अब यहाँ पर एक हमारे दिमाग में क्वेश्चन आता है, हमारे दिमाग में यहाँ पर एक क्वेश्चन आता है। क्वेश्चन ये आता है कि यहाँ पर कास थीटा ही क्यों आया। एक सामान्य सा क्वेश्चन आपके दिमाग में आना चाहिए कि सर जब हम फ्लक्स निकालते हैं तो साइन थीटा भी तो आ सकता था, कास थीटा ही क्यों आया। उसका रीजन क्या है, आप ध्यान से सुनना मेरी बात, क्योंकि मैं बहुत डेप्थ पर डिस्कशन करके पढ़ाता हूँ तो छोटी-छोटी चीज़ों को, है ना, हमेशा मैं आपको याद दिलाता हूँ कि फिजिक्स में कमांड करने का जो पहला स्टेप है वो है आप डीपली स्टडी करो, कॉन्सेप्ट को डेप्थ में पढ़ो, क्योंकि physics completely concept based subject है। यदि आपका कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं है तो आगे जितना मेहनत करो कोई काम का नहीं है। इसलिए छोटी-छोटी चीज़ों पर डिस्कस करना है। और खासकर जो फाउंडेशन क्लास होता है, फाउंडेशन क्लास मतलब जिसमें हम ग्यारहवीं बारहवीं की पढ़ाई करते हैं, जो मैं पढ़ा रहा हूँ, वो बहुत स्ट्रांग होना चाहिए, तो कहीं जाके हम आईआईटी जेईई नीट के प्रिपरेशन के लिए तैयार हो पाते हैं। कई बार स्टूडेंट फाउंडेशन क्लास को बहुत सुपरफिशियल पढ़ लेता है, मतलब ऐसी ऊपरी ऊपरी पढ़ लेता है और बाद में चाहता है कि मेहनत करके वो आईआईटी जेईई नीट वगैरह में अच्छा परफॉर्म, तो मुश्किल होता है, हो भी जाता है तो बहुत मेहनत करना पड़ता है। तो यहाँ पर थोड़ा ध्यान रखना, शुरू से आप ध्यान से पढ़ो। तो मैं आपसे डिस्कस कर रहा था कि डी एस कास थीटा ही क्यों यूज होता है, साइन थीटा क्यों यूज नहीं करते, ये हमारे दिमाग में क्वेश्चन आना चाहिए, मेरे ख्याल से ऐसा क्वेश्चन आना चाहिए। तो क्या रीजन हो सकता है उसका ध्यान से आप समझना। देखो यहाँ पर ई क्या है, विद्युत क्षेत्र है। अब यहाँ पर यदि मैं विद्युत क्षेत्र का घटक निकालूं, जो हम सदिश घटक निकालते हैं, वो घटक यदि मैं निकालूं तो ये जो ई का थीटा का पास वाला घटक है, ये थीटा का पास वाला है, यहाँ पर मैं व्हाइट कलर के लाइन से, डॉटेड लाइन से शो कर रहा हूँ, इसको आपको दिख रहा होगा, ये, ये क्या है, कास घटक होगा। और ये जो दूर वाला घटक है ये साइन घटक होगा, क्योंकि थीटा का दूर वाला थीटा का दूर वाला साइन होता है और थीटा का पास कास होता है। मैंने आपको आपके मैथमेटिक, बेसिक मैथमेटिकल टूल्स में आपको पढ़ाया है। जितने भी स्टूडेंट बेसिक मैथमेटिकल टूल्स का मेरा वीडियो नहीं देखे हैं, आप सबको मेरा सजेशन है और रिक्वेस्ट भी है कि आप बेसिक मैथमेटिकल टूल्स अच्छे से देख लो। यदि आपको फिजिक्स स्ट्रांग करना है तो अभी समय है, बाद में नवंबर दिसंबर में यह समय आपको नहीं मिलने वाला है। तो मैंने वहाँ पर पढ़ाया हुआ है कि थीटा का पास कास होता है। मैं आपको याद रखने का ट्रिक्स बताया था, थीटा के पास कास, थीटा से दूर साइन। तो यहाँ पर ये देखो, ये थीटा है, ये थीटा है और ये थीटा का पास है। तो नेचुरली यहाँ पर इसका जो कंपोनेंट होगा ई का, ये यहाँ पर हो जाएगा E cos theta, E cos theta होगा। और ये वाला जो कंपोनेंट मैंने लिखा है वो कंपोनेंट होगा E sine theta, E sine theta होगा। अब आगे की मेरी बात बहुत ध्यान से सुनना। अभी मैंने आपको बताया कि जब हम फ्लक्स निकालते हैं तो फ्लक्स की क्या परिभाषा है, लंबवत बल रेखाओं की संख्या। यहां पर देखो ये लंब है एन और ई कास थीटा घटक लंब की दिशा में है, मतलब ई कास थीटा अपने सतह पर लंबवत है और ई साइन थीटा जो घटक है वह सतह पर क्षैतिज है। तो यहां पर आप समझ सकते हो कि ई साइन थीटा इसका क्षैतिज घटक है, ये क्षैतिज है, और ई साइन थी, ई कास थीटा इसका लंबवत घटक है। और हम जानते हैं कि विद्युत बल रेखाओं में पृष्ठ पर जो लंबवत होता है उनको फ्लक्स कहते हैं। विद्युत फ्लक्स की परिभाषा है कि लंबवत बल रेखाओं की संख्या। तो यहाँ पर लंबवत घटक को लेंगे, कास घटक को, इसलिए यहाँ पर क्या लिखा जाता है, ई का कास घटक को लिखा जाता है, कास थीटा लिखा जाता है। क्लियर? और हम उसके क्षैतिज घटक को छोड़ देते हैं जो कि यहाँ पर साइन थीटा है। यही कारण है कि फ्लक्सों की संख्या निकालने के लिए हम उसके कास घटक को यूज करते हैं और ये कहलाता है E into D S. Clear यहाँ तक? तो E into D S cos theta clear समझ में आ गया आपको। अब यदि आप देखो तो फाई का, फाई का यूनिट क्या होगा बताइए आप, फाई का मात्रा क्या होगा? कभी-कभी हमारे दिमाग में एक कंफ्यूजन आता है कि फ्लक्सों की संख्या, वो तो संख्या है और संख्या का क्या यूनिट होगा, संख्या का कोई यूनिट नहीं होगा, लेकिन यहां पर इसका यूनिट होता है। <laughs> देखो यह है विद्युत क्षेत्र की तीव्रता और यह है क्या, क्षेत्रफल, क्षेत्रफल है। विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का मैंने आपको बताया था कि E इक्वल टू क्या होता है, F अपान Q, मतलब विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का यूनिट क्या होता है, बल, बल माने न्यूटन, तो विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का यूनिट होता है न्यूटन कूलाम इनवर्स, और यहाँ पर ये क्षेत्रफल है तो मीटर स्क्वायर। क्लियर? तो विद्युत क्षेत्र की तीव्रता बल बटे आवेश होता है, मतलब न्यूटन कूलाम इनवर्स होता है। ठीक है, तो इसको हम क्या कहते हैं, कूलाम मीटर स्क्वायर। न्यूटन भी आएगा ना, newton coulomb inverse metre. Okay, हम्म, चलिए आप इतना स्क्रीनशॉट लो। क्लियर? कई लोग डायमेंशन फार्मूला भी बता रहे हैं, और ठीक वोल्ट मीटर भी होता है, वोल्ट मीटर भी होता है। अब देखो यहां पर <clears throat> ध्यान देना, जब हमको फ्लक्स निकालना होता है, जब किसी बिंदु पर हमको फ्लक्स निकालना होता है तो विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का लंब के साथ में किस तरह का संबंध होता है उसके अकॉर्डिंग हम फ्लक्सों की संख्या को निकालते हैं। तो यहाँ पर एक महत्वपूर्ण बात है, यदि ये नोट आप ढंग से नहीं समझे तो आपको न्यूमेरिकल्स बनाने में और आगे के डेरिवेशन में आपको बहुत प्रॉब्लम होगा। तो इसलिए ये जो नोट लिख-, नोट लिखा रहा हूँ उस नोट को बहुत ध्यान से आप समझना। देखिए ये सपोज अपने पास दो केस आपको मैं यहाँ पर समझा रहा हूँ। ये यहाँ पर फर्स्ट केस में मैं आपको बता रहा हूँ कि ये जो विद्युत क्षेत्र की तीव्रता है, ये मान लो यहाँ पर लंब है, ये लंब है और इसी दिशा में विद्युत क्षेत्र की तीव्रता है, ये ऐसा है। क्लियर? इस केस में आप देखो यहां पर ये विद्युत क्षेत्र की तीव्रता है और ये यहां पर लंब है, ये लंब है और ये तो पृष्ठ होता है, ये आपको पता है, ये पृष्ठ है, ये दोनों यहाँ पर पृष्ठ है, ये ब्लू वाला यहाँ पर एन फॉर नॉर्मल लंब है और ये विद्युत क्षेत्र की तीव्रता है। यहाँ पर ये विद-, लंब है नॉर्मल और ये विद्युत क्षेत्र की तीव्रता है ई। अब यहाँ पर मैं पूछूं आपको कि थीटा का मान कितना होगा, तो पहले केस में थीटा का मान कितना होगा? जैसे यहां पर मैंने बताया है कि थीटा क्या होता है, लंब और विद्युत क्षेत्र की तीव्रता के बीच का कोण होता है। लंब और विद्युत क्षेत्र की तीव्रता के बीच के कोण को हम क्या कहते हैं, थीटा कहते हैं। तो आप इस केस में देखो, इस केस में थीटा कितना होगा, इस तरह के चित्र में आप बताओ कि थीटा का मान कितना होगा। Zero, very good very good very good, बहुत अच्छा। यहां पर कितना होगा, जीरो, जीरो डिग्री। इस केस में थीटा का मान कितना होगा, नेचुरली 90 डिग्री।
नेचुरली यहां पर 90 डिग्री होगा। क्लियर? लेकिन यहां पर जब हम न्यूमेरिकल्स बनाते हैं या गास का प्रमेय का जब अनुप्रयोग पढ़ते हैं तो यहां पर एक समस्या आती है। यहां पर आप लोगों ने बहुत आसानी से, क्यों मेरे एक एक वर्ड बहुत ध्यान से सुनना, क्योंकि जो चीज़ मैं अब बताने वाला हूं वह आगे के आपके बहुत से प्रॉब्लम को, कंफ्यूजन को दूर करेगा, अदरवाइज वो कंफ्यूजन बना रहेगा। यहाँ पर आपने थीटा का वैल्यू जीरो डिग्री बहुत आसानी से इसलिए बता दिया क्योंकि लंब और तीव्रता दोनों आपको दिख रहे हैं, दोनों समांतर दिख रहे हैं। यहाँ पर लंब और विद्युत क्षेत्र की तीव्रता दोनों साफ-साफ लंब दिख रहे हैं, इसलिए आप उसको आसानी से 90 डिग्री बता दिए। लेकिन सपोज यदि हम इस लंब को हटा दें थोड़ी देर के लिए, यदि हमारे पास लंब न हो और यह पृष्ठ हो, यह तो पृष्ठ है भाई, पृष्ठ की दिशा क्या हो सकती है? यहाँ पर मैं पृष्ठ की भी दिशा को आपको शो कर देता हूं। पृष्ठ की दिशा ये है, पृष्ठ क्षैतिज है, ये पृष्ठ की दिशा है। तो इस बात को मैं क्या कह सकता हूं, देखो अब मेरी बात बहुत ध्यान से सुनना। यहां पर आप देखो, ये जो विद्युत क्षेत्र की तीव्रता है यह लंब के समांतर है, या क्या कह सकते हो आप कि यह पृष्ठ के लंबवत है, यह पृष्ठ के लंबवत है भी कह सकते हो। शब्दों को ध्यान देना, ये इसके लंबवत है, पृष्ठ के, देखो पृष्ठ के लंबवत है। और यहां पर देखो यह पृष्ठ के, यह पृष्ठ की दिशा है, ये ई की दिशा है कि पृष्ठ के समांतर हो। तो पहले केस में क्या कह सकते हैं अपन कि जब, जब ई लंब के समांतर, जब ई लंब के समांतर या पृष्ठ के लंबवत हो, यह सब आपको न्यूमेरिकल्स बनाने में काम आएगा। तो, तो थीटा इक्वल टू जीरो डिग्री। दोनों बात को आप ध्यान रखना। कहने का मतलब ये लंब के समांतर या पृष्ठ के लंबवत हो, दोनों कंडीशन में थीटा क्या होता है, जीरो डिग्री होता है। ओके, अब यहां पर इस केस में आप देखो, इस केस में हम क्या कर सकते हैं इस बात को कि जब ई, जब ई लंब के, ये लंब है, लंब के लंबवत हो या पृष्ठ के, पृष्ठ के क्या है यहां पर समांतर हो, हो तो थीटा इक्वल टू 90 डिग्री, तब थीटा क्या होता है, 90 डिग्री होता है। ये दोनों बात आप ध्यान रखना कि लंब के लंबवत या उसी बात को हम कह सकते हैं पृष्ठ के समांतर, दोनों एक ही बात है। क्योंकि कई बार न्यूमेरिकल में होता क्या है, कई बार न्यूमेरिकल प्रॉब्लम में मेरा एक्सपीरियंस है, बहुत मेरा लॉन्ग एक्सपीरियंस, आपको मालूम है कि स्टूडेंट इतनी छोटी बात के लिए कंफ्यूजन होता है, कंफ्यूज होता है कि पूछो मत। मतलब बेसिक फाउंडेशन के क्लास में पढ़ने का एक ही सबसे बड़ा, अ, उद्देश्य होना चाहिए कि कंफ्यूजन तो कोई रहना ही नहीं चाहिए। तो मान लो आपने ये सीखा हुआ है कि जब लंब जो है तीव्रता और लंब एक दूसरे के लंबवत होते हैं तो थीटा 90 डिग्री। मान लो किसी न्यूमेरिकल में आपको ये कह दिया कि विद्युत क्षेत्र की तीव्रता पृष्ठ के समांतर है, बड़ा गड़बड़ी होता है, मुझे मालूम है, मुझे मालूम है कि इतनी गड़बड़ी होती है कि पूछो मत। क्या बोला, ध्यान से सुनना। मान लो किसी न्यूमेरिकल में आपको पूछा है कि विद्युत क्षेत्र की तीव्रता पृष्ठ के समांतर है और समांतर शब्द को सुन के आपने थीटा को न्यूमेरिकल में 0 डिग्री पुट कर दिया, तब तो गए। वो बोल रहा है पृष्ठ के समांतर मतलब थीटा 90। देखो कितना बड़ा कंफ्यूजन है। आप बोलते हो ना कि सर न्यूमेरिकल्स नहीं बनता, आप बोलते हो कि सर चैप्टर पूरा समझ में आ गया है, सब फार्मूला याद आ गया है, न्यूमेरिकल नहीं बनता। न्यूमेरिकल नहीं बनता मतलब चैप्टर समझ में नहीं आया है। आप धोखे में हो कि आप समझ गए हो। यदि स्टूडेंट चैप्टर का कॉन्सेप्ट अच्छे से क्लियर कर ले, उस चैप्टर में जितने फार्मूले आए हैं उनको याद कर ले, न्यूमेरिकल क्यों नहीं बनेगा? न्यूमेरिकल बनेगा। तो कहीं ना कहीं से हमारी कमजोरी होती है, क्योंकि मेरे को सबसे ज़्यादा बार स्टूडेंट यही पूछता है कि सर न्यूमेरिकल्स नहीं बनते, हमारा पूरा चैप्टर तैयार है सर, कहीं से कुछ पूछ लो लेकिन न्यूमेरिकल नहीं बनते, या आप बताते हो उतना ही बनता है, नया नहीं बनता, आप ढंग से समझे नहीं हो। तो मेरी पूरी कोशिश है कि इतनी सूक्ष्मता से आप चीज़ों को समझो कि आपको न्यूमेरिकल में प्रॉब्लम मत आए। इसके लिए आपको भी मेहनत करना पड़ेगा मेरे साथ। तो मैं छोटी-छोटी बातों को लिखा रहा हूँ, ये सब आप नोट करके लिखो। आ गई बात समझ में? जैसे किसी न्यूमेरिकल में बोले कि विद्युत क्षेत्र की तीव्रता पृष्ठ के लंबवत है, तो पृष्ठ के लंबवत बोलने से स्टूडेंट के दिमाग में बचपन से बैठा हुआ है कि लंबवत बोलने से थीटा 90 रखना है, तो भैया यहाँ पर पृष्ठ के लंबवत बोल रहा है, पृष्ठ के लंबवत माने थीटा क्या पुट करना है, जीरो पुट करना है, थीटा वहां जीरो पुट करना है। तो ये दोनों नोट को लिख के रखना, न्यूमेरिकल्स में काम आएगा। चलिए अब इसके बाद एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक पर मैं बात कर रहा हूं, वो है घन कोण, सॉलिड एंगल। अब देखो ये सॉलिड एंगल हम इलेवेंथ क्लास में पढ़े रहते हैं, इस क्लास में मैं इसलिए पढ़ा रहा हूं क्योंकि इसको मैं यहां पर ना बताऊं आपको तो फिर आपको गास का प्रमेय समझ में नहीं आएगा।
देखो आप लोगों ने कोण तो कोण तो आप जानते हो, दो रेखाओं के बीच का जो झुकाव है वो कोण है, दो सतहों के बीच का जो झुकाव है वो कोण है। लेकिन यहाँ पर घन कोण क्या है? घन कोण एक्चुअल में थ्री डायमेंशन फिगर है। आपको इस तरह का एक्सपीरियंस होगा, आपको ध्यान होगा कि जब हम बाजार में तरबूज खरीदने जाते हैं तो तरबूज जब हम खरीदते रहते हैं तो सीधा तरबूज खरीद के कोई भी नहीं लाता। वो तरबूज वाले से पूछता है कि भैया तरबूज कैसा है, ठीक से पका है, क्या है, कैसा है। तो तरबूज वाला एक सरफेस से एक छोटा टुकड़ा निकाल के आपको दिखाता है। ये एक्सपीरियंस मेरे ख्याल से आप सबको होगा, मुझे भी है। वो क्या करता है, मैं तरबूज के एग्जाम्पल से ही आपको समझाऊं इसको कि सपोज अपने पास ये, चलो एक मैंने ग्रीन कलर का तरबूज बना लिया। अब जब हम उसे पूछते हैं इसके बारे में तो हमको एक छोटा सा टुकड़ा निकाल के वो देता है, ठीक है, एक छोटा टुकड़ा निकाल के देता है वो ऐसा, ठीक है। और ये टुकड़ा जो वो निकाल के देता है, एक और मैं डॉटेड लाइन से इसके कंडीशन को शो कर दूं, तीसरी लाइन थ्री डायमेंशन है ये। तो उस छोटे से टुकड़े के ये सेंटर पर, ये कॉर्नर जो बनता है, इस कॉर्नर पर जो कोण बन रहा है वही वास्तव में क्या है, घन कोण है। वो तीन तरह से पिरामिड की तरह ऐसा बनता है, आपने देखा होगा। एक सरफेस, दो सरफेस, वो चाकू से त्रिभुज जैसे काटता है। वो कैसे करता है, ऐसे काटेगा, ऐसे काटेगा, ऐसे काटेगा और टुकड़ा वो निकालता है जनरली। या ऐसा स्क्वायर भी काट ले तो वो तिरछा टुकड़ा निकालता है। वो एकदम स्क्वायर काट के निकालेगा तो टुकड़ा निकलेगा नहीं, उसको आगे जाके किनारा पॉइंटेड करना पड़ता है, क्योंकि पॉइंटेड नहीं करेगा तो टुकड़ा बाहर नहीं निकलेगा। तो यहाँ पर ये बनता है ये घन कोण। वास्तव में घन कोण एक थ्री डायमेंशन फिगर है। इसको डी ओमेगा से हम प्रदर्शित करते हैं। डी ओमेगा मतलब छोटा पार्ट, उसका स्मॉल पार्ट। तो सपोज यहाँ पर इसका जो सरफेस है, ये जो सरफेस आप देख रहे हो, ये ये जो मैंने यहाँ पर सरफेस बनाया, इसको मैं शेडेड कर दिया, ये ये छोटा सा सरफेस है जिसका क्षेत्रफल डी एस है और पूरा जो सरफेस है वो सपोज एस है। तो डी एस एक छोटा सा सरफेस है और इस पॉइंट पर, इस पॉइंट पर यदि मैं एक लंब डाल दूं, मान लो इस बिंदु पर इस दिशा में मैं एक लंब डाल दूं, तो इसके त्रिज्या, जो त्रिज्यी रेखा है उसके और इसके बीच में मान लो यहाँ पर एक थीटा कोण बनता है, थीटा इस प्रकार से। और ये मान लो यहाँ पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता है, मैं इसी कंडीशन में आपको बता रहा हूँ, विद्युत क्षेत्र की तीव्रता है। तो यहाँ पर घन कोण का जो वैल्यू होता है वो क्या होता है, ये फार्मूला आपको ध्यान रखना है। डी ओमेगा इक्वल टू होता है, अभी तो विद्युत क्षेत्र की तीव्रता को छोड़ो, बाद में बात करेंगे, D S Cos theta upon R square, ये घन कोण का मान होता है जो ये छोटे से पृष्ठ के लिए है, <clears throat> ये डी ओमेगा। लेकिन यदि हम पूरे पृष्ठ की बात करें एस पृष्ठ के लिए, तो पूरे उसके केंद्र पर जो कोण बनेगा, पूरे केंद्र पर जो कोण बनेगा उसको हम क्या कहते हैं, ओमेगा कहेंगे। तो ओमेगा जो होगा वह इंटीग्रेशन ऑफ डी ओमेगा होगा। इंटीग्रेशन ऑफ डी ओमेगा मतलब तरबूज वाला हमको पूरा तरबूज थोड़ी दिया है, टुकड़ा काट के दिया है, तो उसके सेंटर पर जो कोण बना है वो डी ओमेगा है। लेकिन अब यदि हम कहें कि पूरा तरबूज का जो सरफेस है, मतलब पूरा स्फीयर का जो सरफेस है वो सेंटर में कितना एंगल बना रहा है, तो सभी डी ओमेगा आपस में जुड़ जाएंगे, छोटे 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 डी ओमेगा सब उड़ जाएंगे, जुड़ जाएंगे, जिसको हम कैलकुलस के लैंग्वेज में इंटीग्रेशन कहते हैं। तो ये जब छोटे छोटे डी ओमेगा जुड़ेंगे तो पूरा हमको ओमेगा मिलेगा, और इसका मान कितना होता है फिर फोर पाई, इसका मान फोर पाई होता है। इसको आपको याद रखना है, ये मैथमेटिकल टर्म है, और इसका यूनिट होता है स्टेरेडियन, स्टेरेडियन। इस तरह से जैसे आपको पता है कि किसी वृत्त के केंद्र पर टू पाई कोण बनता है, उसी प्रकार से किसी ठोस गोले के केंद्र पर फोर पाई कोण बनता है। क्लियर? तो यह है D omega equal to D S cos theta upon R square, और यह है ओमेगा इक्वल टू फोर पाई जो कि पूरे पृष्ठ के लिए है, और ये इसका यूनिट होता है। ये फार्मूला को आप याद रखोगे, ये D S cos theta upon R square और ये ओमेगा इक्वल टू फोर पाई। ये है घन कोण। अब ये दो टॉपिक जो मैं आपको अभी पढ़ाया, मैं आपको पढ़ाया विद्युत फ्लक्स क्या होता है, फ्लक्स निकालने का फार्मूला बताया, यहाँ पर कॉस थीटा क्यों होता है ये बताया, फिर मैंने आपको बताया कि थीटा का वैल्यू किस प्रकार से वेरी करता है सिचुएशन के हिसाब से, फिर आपको बताया घन कोण। इन्हीं सब की सहायता से फिर हम गास थ्योरम पढ़ेंगे, तब गास थ्योरम आपको बहुत आराम से दो मिनट में समझ में आएगा। यदि ये पूरा बेसिक चीज आप क्लियर ना करो तो गास थ्योरम को फिर रट्टा मारो, गास थ्योरम को फिर याद करो, है ना। तो ऐसा जरूरत नहीं पड़ता। गास थ्योरम आप अभी यही तैयार करके जाओगे, गास थ्योरम आप हंड्रेड परसेंट अभी तैयार करोगे। जब मेरा लेक्चर कंप्लीट होगा तो इस क्लास का हर स्टूडेंट गास थ्योरम तैयार कर चुका रहेगा। क्या बोला, समझ में आया? मैं जब मेरा लेक्चर कंप्लीट होगा तो इस क्लास का हर स्टूडेंट गास थ्योरम हंड्रेड परसेंट तैयार कर चुका रहेगा। बस आपका थोड़ा कंसंट्रेशन चाहिए मेरे को कि जितने देर तक मैं गास थ्योरम में बात करूंगा आप सिर्फ और सिर्फ मेरी बात को ध्यान से सुनोगे। आप नोट भी मत करना मेरे साथ, मैं बाद में स्क्रीनशॉट लेने के लिए टाइम दूंगा आपको।
स्क्रीन के सामने से हट जाऊंगा मैं। मेरे साथ पैरेलल लिखना मत, क्योंकि मेरे साथ आप पैरेलल लिखोगे तो आपका कंसंट्रेशन मेरे लेक्चर पर नहीं रहेगा, मेरे डायग्राम पर नहीं रहेगा और आप डाइवर्ट हो जाओगे। इसलिए साथ में कॉपी मत करना, आपको मैं टाइम दूंगा, फिर स्क्रीनशॉट लेना, बाद में आप लिखते रहना, ठीक है। कभी-कभी आप जल्दी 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 साथ में टीचर के लिखते रहते हो तो पूरी बात सुन नहीं पाते, ये अच्छा हैबिट नहीं है। ऑफलाइन क्लास में हम जनरली बच्चों को मना करते हैं कि भाई साथ में मत लिखो, बाद में बोर्ड से उतार लेना, तो पैरेलल वर्क मत करना। चलिए तो स्टार्ट करें हम गास का प्रमेय। यहाँ पर हमने कथन लिखा हुआ है। गास ने क्या बताया कि मान लो कोई हमारे पास बंद पृष्ठ है और उस बंद पृष्ठ से फ्लक्स बाहर निकल रहे हैं, तो किसी बंद पृष्ठ से जब फ्लक्स बाहर निकलते हैं तो उस पर जो टोटल फ्लक्स होता है, उन फ्लक्सों की जो संख्या है, कुल फ्लक्सों की जो संख्या है, वह उस पिंड पर जितना आवेश होता है, जितना आवेश उस पर उपस्थित होता है, उसका एक बटे एप्सिलॉन नॉट होता है। किसी बंद पृष्ठ से निकलने वाले फ्लक्सों की संख्या उस पृष्ठ पर उपस्थित कुल आवेश का एक बटे एप्सिलॉन नॉट गुना होता है। यह है, हमने कथन भी यहाँ पर लिख दिया है। देखो, किसी बंद पृष्ठ से गुजरने वाला संपूर्ण फ्लक्स, विद्युत फ्लक्स, उस बंद पृष्ठ के अंदर निर्वात में उपस्थित कुल आवेश का एक बटे एप्सिलॉन नॉट गुना होता है, मतलब phi E equal to Q upon epsilon naught. यह है गास का प्रमेय। यहाँ पर दो बात को आपको बहुत प्रमुखता के साथ ध्यान में रखना है, वो ये है बंद पृष्ठ। तो बंद पृष्ठ यहाँ पर ऐसे नहीं लिखा गया है, बंद पृष्ठ बहुत महत्वपूर्ण यहाँ पर शब्द है, क्योंकि जब तक ये सरफेस क्लोज नहीं होगा, बंद नहीं होगा, तब तक हम उसमें फ्लक्स में गास का थ्योरम अप्लाई नहीं कर सकते। तो गास प्रमेय के प्रूफ के लिए पृष्ठ का बंद होना जरूरी है। चलिए अब इसको हम प्रूफ करें। तो प्रूफ करने के लिए सबसे पहले हम क्या करते हैं, एक बंद पृष्ठ मान लेते हैं। अभी तो एक कथन हुआ, अब हम करते हैं इसका प्रूफ। तो इसको प्रूफ करने के लिए हमने इस तरह से एक बंद पृष्ठ मान लिया, आड़ा तिरछा कुछ भी, ऐसा नहीं कि आपको उसको परफेक्ट स्फीयर बनाना है। एनी साइज एंड शेप, किसी भी प्रकार का साइज और शेप का बंद पृष्ठ वो हो सकता है, ठीक है। तो ये हमने एक बंद पृष्ठ कंसीडर कर लिया। अब यहाँ पर सभी चीज़ों को रिप्रेजेंट करो जैसा मैंने आपको बताया। मान लो इस बंद पृष्ठ का क्षेत्रफल एस है। अब यहाँ पर भाई अपने को घन कोण दिखाना है, सब वो चीज़ दिखाना है जो मैं आपको अभी पढ़ाया। देखिए तो यहाँ पर ये निकलने वाली बल रेखाएं हैं, इस पृष्ठ से निकलने वाली बल रेखाएं हैं। इसके बाद इसमें हम एक अल्प पृष्ठ ले लेते हैं। मान लो हमने यहाँ पर ये एक अल्प पृष्ठ ले लिया डी एस, या डी एस पृष्ठ यहाँ पर बनाया मैं। ये जो पॉइंट है यहाँ पर सपोज प्लस क्यू आवेश रखा हुआ है, ये प्लस क्यू आवेश है ये बिंदु ओ पर, और यहाँ पर घन कोण दिखाने के लिए हम एक डॉटेड लाइन भी शो कर दें ये, उसके बाद यहाँ पर हम एक लंब रेखा भी शो कर दें, ये यहाँ पर लंब रेखा है इस पृष्ठ पर। यहाँ पर घन कोण का जो मान है सब तो समझा दिया मैं आपको अभी। यहाँ पर जो घन कोण बना है इस घन कोण को हम डी ओमेगा ले लिए। यहाँ पर कोई बिंदु P है, इस बिंदु P पर यह विद्युत क्षेत्र की तीव्रता की दिशा है E, और इसके साथ यहाँ पर बना हुआ कोण क्या है, ये थीटा है, और इस पृष्ठ को हमने ds लिया है, इसके क्षेत्रफल को बिंदु P पर, ये ds, यहाँ पर मैंने पृष्ठ के क्षेत्रफल को ds लिख दिया। देखो चित्र को ध्यान से समझना, क्योंकि चित्र ही सब कुछ होता है। जब तक आप चित्र नहीं समझोगे फिजिक्स में आगे की बात समझ में नहीं आएगी, ठीक है। और ये इसकी त्रिज्या है, इसको हमने मतलब इसका आवेश से इसके पृष्ठ के बीच की दूरी को हमने आर ले लिया। इस प्रकार से हमने ये फिगर बनाया। अब यहाँ पर इसको एक्सप्लेन करने के बाद, फिगर एक्सप्लेन करने के बाद हम इसका कैलकुलेशन स्टार्ट करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले हम यहाँ पर लिखेंगे कि बिंदु P पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता कितनी होती है, ठीक है। या अपन फ्लक्सों की संख्या हम निकाल सकते हैं अल्प पृष्ठ से। तो पहले गणना हम वहीं से स्टार्ट करते हैं। पृष्ठ ds से, पृष्ठ ds से निकलने वाले फ्लक्सों की संख्या, पृष्ठ ds से निकलने वाले फ्लक्सों की संख्या। देखो कैलकुलेशन की स्टेप को आप ध्यान रखना। सबसे पहले हम क्या कर रहे हैं, हमारे पास जो स्मॉल सरफेस है ds, इस हम स्मॉल सरफेस ds से निकलने वाले फ्लक्सों की संख्या को निकाल रहे हैं ds से, और बाद में पूरे पृष्ठ से निकालना होगा, उसका समाकलन कर देंगे, ठीक है। ज्यादातर कैलकुलेशन का जो इस मेथड यही होता है कि छोटे के लिए निकालो और उसको पूरा निकालने के लिए समाकलन कर दो, क्योंकि समाकलन मतलब योग होता है, इसलिए तो अपना इंटीग्रेशन डिफ्रेंशिएशन पढ़ते हैं मैथमेटिकल टूल्स में। तो इससे निकलने वाली फ्लक्सों की संख्या को हम क्या कर सकते हैं, इसमें डी लगा, लगा दिया, डी फॉर डिफ्रेंशिएट, और ये फाई नीचे में छोटा सा ई लिखो, d phi E equal to क्या हो जाएगा, E into D S into cos theta. तो फाई ई इक्वल टू क्या हो जाएगा, E D S cos theta. ये सूत्र अभी हमने पढ़ा है, अभी हमने थोड़ी देर पढ़ा यह सूत्र, तो ये हो जाएगा phi equal to E D S cos theta. अब हमने पृष्ठ डी एस से निकाला है, अब हम संपूर्ण पृष्ठ से निकलने वाले फ्लक्सों की संख्या निकालते हैं, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, इसलिए, इसलिए संपूर्ण पृष्ठ, संपूर्ण पृष्ठ एस से निकलने वाले फ्लक्सों की संख्या, से निकलने वाले फ्लक्सों की संख्या तो संपूर्ण पृष्ठ से निकलने वाले फ्लक्सों की संख्या निकालने के लिए क्या करेंगे, उसको हम फाई ई प्रदर्शित कर देंगे और बराबर हो जाएगा इंटीग्रेशन ऑफ डी फाई। अभी आपको मैं बताया कि ये जो छोटा सा पृष्ठ है, इस छोटे से पृष्ठ से जितना फ्लक्स बाहर निकल रहा है उसका यदि हम क्या कर दें, समाकलन कर दें, तो हमको संपूर्ण पृष्ठ से निकलने वाले फ्लक्सों की संख्या ज्ञात हो जाएगा। क्लियर? चलिए इसको आप स्क्रीनशॉट ले लो, फिर आगे बढ़ेंगे अपन। नोट्स मिलेगा आप लोग को हमारे एप्लीकेशन पर। इंग्लिश मीडियम का आप लोग को अलग क्लास मिलेगा, ये हिंदी मीडियम का क्लास है। इंग्लिश मीडियम का भी हम क्लास प्रोवाइड कराते हैं आपको, उसके लेक्चर आपको अलग से मिलेंगे, इस प्योर इंग्लिश में मिलेंगे। चलिए अब हम इसको आगे सॉल्व करते हैं, ठीक है। दैट इंप्लाइज, चलो भाई अब इसको सॉल्व करो। That implies phi E equal to क्या हो जाएगा, इंटीग्रेशन डी फाई ई, अभी हमने अभी हमने लिखा है, अब हम क्या करें, इसको समाकलन करें। That equal integration of D phi का फार्मूला, देखो डी फाई का वैल्यू निकालें क्या, E D S cos theta, ठीक है। तो ये होता है E D S cos theta, ये होता है। दैट इक्वल, अब इसको सॉल्व करो तो यहाँ पर क्या होगा, E D S cos theta, तो ई का वैल्यू कितना होता है, one upon four pi epsilon naught Q upon R square. तो विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का मान भर दो यहाँ पर, one upon four pi epsilon naught Q upon R square into D S into cos theta, ये होगा। क्या किया हमने, विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का फार्मूला भर दिया, ये हमको मालूम है, पिछले चैप्टर में हमने यही पढ़ा, पिछले लेक्चर में सॉरी है ना, पिछले लेक्चर में हमने पढ़ा है। तो E equal to one upon four pi epsilon naught का वैल्यू पुट अप कर दिया। अब यहाँ पर बहुत स्पेशल ध्यान देना, D S cos theta upon R square, ये देखो D S cos theta upon R square अभी हम पढ़े हैं क्या, D S cos theta upon R square हम क्या पढ़े हैं, डी ओमेगा। तो यहाँ पर डी, इसीलिए उसको मैं पढ़ाया अभी, तो D S cos theta upon R square को हम क्या लिख सकते हैं, डी ओमेगा। तो दैट इक्वल, और ये कांस्टेंट है बाहर आ जाएगा, तो Q upon four pi epsilon naught को बाहर कर दिए और इंटीग्रेशन आप इतना घेरा हूं उसको लिख सकते हैं हम डी ओमेगा, तो इसको हम डी ओमेगा लिख देंगे। इस प्रकार से आप देखो आगे क्या होगा, आगे इसको हम सॉल्व करें तो that implies phi E equal to हो जाएगा one upon four pi epsilon naught into integration of D omega. ये जो इंटीग्रेशन ऑफ डी ओमेगा है यह भी मैं अभी आपको बताया, ये integration of D omega, integration of D omega का वैल्यू कितना होता है, फोर पाई होता है। तो उस वैल्यू को हम यहाँ पर पुटअप कर दें इंटीग्रेशन ऑफ डी ओमेगा का, तो ये वैल्यू फोर पाई हो जाएगा। अब यहाँ पर four pi four pi cancel out होगा, तो दैट इंप्लाइज, अब यहाँ से हम क्या लिख सकते हैं, अब इसको लिख सकते हैं phi E फाई ई इक्वल टू, यहां से, अच्छा क्यू को लिखना भूल गया, सॉरी, यहां पर क्यू को लिखना भूल गया, क्यू तो मेन टर्म, ये क्यू है, तो फाई ई इक्वल टू क्या हो जाएगा, क्यू अपान एप्सिलॉन नॉट, ये, और गास प्रमेय यहां पर प्रूफ हो जाएगा। ये गास प्रमेय यहां पर प्रूफ हो गया। क्लियर? तो मेरे ख्याल से पूरा क्लास गास प्रमेय तैयार कर लिया होगा। एक बार मैं रिपीट करता हूं, ध्यान से सुनो। किसी बंद पृष्ठ से गुजरने वाला संपूर्ण वैद्युत फ्लक्स उस बंद पृष्ठ के अंदर निर्वात में उपस्थित कुल आवेश का एक बटे एप्सिलॉन नॉट गुना होता है, ये है। इसके बाद ये चित्र मैंने आपको एक्सप्लेन किया, ठीक है। इसके बाद देखो पृष्ठ डीएस से निकलने वाले फ्लक्सों की संख्या हम सबसे पहले निकालें, बाद में हम उसको संपूर्ण पृष्ठ से निकलने वाले फ्लक्सों की संख्या निकालने के लिए उसको इंटीग्रेट कर दिए। इंटीग्रेट करते समय हमने क्या किया, फाई का डी फाई का वैल्यू हमने पुट कर दिया, E D S cos theta, E का वैल्यू पुट कर दिया one upon four pi epsilon naught Q upon R square, विद्युत क्षेत्र तीव्रता D S cos theta upon R square D omega होता है, डी ओमेगा का वैल्यू पुट कर दिया, integration of D omega four pi होता है। अब दोनों फोर पाई यहाँ से कट जाएंगे और ये प्रूफ हो जाएगा। तो ये है गास थ्योरम। अब यहाँ पर हम पढ़ेंगे गास थ्योरम का एक स्पेशल केस। कभी-कभी क्या होता है, गास थ्योरम को थोड़ा क्वेश्चन घुमा के पूछता है जब बोर्ड एग्जाम में, या इस पर थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड क्वेश्चन बनाता है, तो गास के प्रमेय को थोड़ा अलग टाइप से पूछ लेता है, तो वो हम पढ़ते हैं गास थ्योरम का स्पेशल केस। क्लियर? एक बार आप लोग नोट्स पढ़ाते समय वीडियो को दोबारा देख लिया करो, है ना। चलिए अब इस पर मैं आपको एक स्पेशल केस समझा रहा हूं। Special case of Gauss theorem. Special case of Gauss theorem, ये स्पेशल केस क्या है? गास थ्योरम का स्पेशल केस कहता है कि यदि आवेश, यदि यदि आवेश पृष्ठ से बाहर हो, यदि आवेश पृष्ठ से बाहर हो तो संपूर्ण पृष्ठ, संपूर्ण फ्लक्स, तो संपूर्ण फ्लक्सों की संख्या, संपूर्ण फ्लक्सों की संख्या शून्य होती है। संपूर्ण फ्लक्सों की संख्या शून्य होती है। ये गास थ्योरम का स्पेशल केस है। ये केस क्या कहता है, अभी आपने इससे पहले जो पढ़ा इसमें क्या देखा है कि ये जो आवेश है वो पृष्ठ के अंदर है। यहां पर देखो, ये जो आवेश हमने लिया था, ये ब्लू कलर से जो मैंने लिखा, ये आवेश पृष्ठ के अंदर है। लेकिन जब स्पेशल केस कहता है कि यदि ये आवेश पृष्ठ से बाहर हो तो फ्लक्सों की संख्या शून्य होती। यदि ऐसा घुमा के पूछ दे क्वेश्चन को तो फिर हम उसका आंसर कैसे बनाएंगे। देखो, ये तो आप बंद पृष्ठ बना लो, बहुत आसान है, दो लाइन का बस कंडीशन है। अब ये आवेश को मैं ले लिया पृष्ठ के बाहर, ये बिंदु ओ पर ये प्लस क्यू आवेश रखा हुआ है। अब यहां से निकलने वाले जो फ्लक्स होंगे, यहां से निकलने वाली जो विद्युत बल रेखाएं होंगी वो कैसी होंगी, देखो ये, ये विद्युत बल रेखाएं हैं, ये सब विद्युत बल रेखाएं हैं जो पृष्ठ पर अंदर जाएंगी, बाहर भी जाएंगी। यहां पर थोड़ा सा स्पेशल गौर करना, ये मान लो एक पृष्ठ हमने लिया, ये जो पृष्ठ लिया ये पृष्ठ मान लो ds है, ये वाला पृष्ठ मान लो एस वन पृष्ठ है, एस वन लिया इसको। इसके बाद यहां पर एक पृष्ठ आप देख रहे हो, ये वाला एरिया, ये पृष्ठ मान लो एस टू है। यहां पर जो घन कोण बनता है ये तो दोनों के लिए कॉमन होगा, ये घन कोण होगा डी ओमेगा। अब यहां पर एक खास बात आप देख रहे होंगे इस चित्र में कि यहां से जो विद्युत बल रेखाएं हैं वो पृष्ठ एस वन में अंदर प्रवेश कर रही हैं, पृष्ठ एस वन में अंदर प्रवेश कर रही हैं और पृष्ठ एस टू, एस टू से बाहर निकल रही हैं। तो नेचुरली यहां पर एस वन में प्रवेश कर रही हैं वो क्या होंगी, निगेटिव होंगी, और जो एस टू से बाहर निकल रही हैं वो पॉजिटिव होंगी, क्योंकि अभी हमने पॉजिटिव और निगेटिव फ्लक्स पढ़ा है कि जो बल रेखाएं पृष्ठ पर अंदर प्रवेश करती हैं वो क्या होती हैं, निगेटिव, और जो पृष्ठ से बाहर निकलती हैं वो क्या होती है, पॉजिटिव होती है। ठीक है, तो यहां पर हम इसका जब कैलकुलेशन करेंगे तो इस प्रकार से करेंगे। पीछे के कैलकुलेशन को हम यहां तक कॉपी करेंगे, कहां तक देखो, ये हमने निकाला, ये सॉरी यहां तक, ये जो हमने निकाला डी फाई ई, वो क्या है, प्रवेश करने वाला फ्लक्स। इसके बाद या यहां तक आप कह सकते हो, यहां तक हम निकालेंगे प्रवेश करने वाला फ्लक्स और फिर बाहर निकलने वाला फ्लक्स। तो दोनों कंडीशन में आप डायरेक्ट डायरेक्ट ऐसा भी लिख सकते हो, क्यू अपॉन एप्सिलॉन not, एक बार प्लस एक बार माइनस। तो एक लाइन आपको एक्स्ट्रा लिखना है, वो क्या होगा देखो, पृष्ठ एस वन पर सबसे पहले हम निकालेंगे पृष्ठ एस वन पर, पृष्ठ एस वन पर प्रवेश करने वाले फ्लक्सों की संख्या, पृष्ठ एस वन पर प्रवेश करने वाले फ्लक्सों की जो संख्या होगा, जिसको हम क्या कह देंगे, phi E one equal to हो जाएगा minus Q upon epsilon naught, क्योंकि पृष्ठ प्रवेश कर रहे हैं, फ्लक्स प्रवेश कर रहे हैं। और दूसरा निकाल लेंगे पृष्ठ एस टू, पूरा लिखने के बाद पृष्ठ एस टू से बाहर निकलने वाले, बाहर निकलने वाले फ्लक्सों की संख्या, बाहर निकलने वाले फ्लक्सों की संख्या, ये जब हम निकालेंगे इसको हम कह, कह देते हैं फाई ई टू। तो phi E two equal to क्या हो जाएगा, क्यू अपॉन एप्सिलॉन नॉट। ये निगेटिव क्यों हुआ, क्योंकि वो अंदर प्रवेश कर रहे हैं। ये निगेटिव क्यों हुआ, क्योंकि वो प्रवेश कर रहे हैं। और ये पॉजिटिव क्यों हुआ, क्योंकि बाहर निकल रहे हैं। तो एक को हम धनात्मक ले लेंगे और एक को ऋणात्मक ले लेंगे। इसके बाद जब हमको संपूर्ण पृष्ठ से निकालना होगा तब हम क्या लिख लेंगे, इसलिए संपूर्ण पृष्ठ, इसलिए संपूर्ण फ्लक्सों की संख्या, बस कुछ नहीं, एक लाइन आपको शो करना है उसके आगे, इसलिए संपूर्ण फ्लक्सों की संख्या। तो संपूर्ण फ्लक्सों की संख्या फाई ई बराबर क्या हो जाएगा, phi E one plus phi E two, और फाई ई वन क्या है, minus Q upon epsilon naught है, और ये क्या हो जाएगा, plus Q upon epsilon naught. अब नेचुरली यहाँ से दोनों कट जाएंगे और इक्वल टू क्या आ जाएगा, जीरो, और ये हो जाएगा प्रूव्ड। ये प्रूफ हो जाएगा कि यदि आवेश पृष्ठ से बाहर हो, मतलब यहाँ पर यह बात प्रूफ होता है कि यदि हमारे पास कोई गॉसियन सरफेस है, गासी पृष्ठ है, और यदि बिंदु क्या है, पृष्ठ से बाहर है, तो बिंदु जब पृष्ठ से बाहर होगा तो उस पृष्ठ पर कुल फ्लक्सों की संख्या शून्य होगा। और यह बात बहुत कॉमन एक्सप्लेन है क्या, कि जितने प्रवेश करेंगे उतने ही पृष्ठ से बाहर निकल जाएंगे। मान लो दस बल रेखाएं अंदर प्रवेश करती हैं तो दस बाहर भी निकलेंगी, कुल मिला के फ्लक्सों की संख्या क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। तो ये हम आज गास थ्योरम को कंप्लीट डिटेल एक्सप्लेनेशन के साथ में हम पढ़े। आज का हमारा क्लास गास थ्योरम पर ही बेस्ड था और कल से हम इसके क्लास में गास थ्योरम के अनुप्रयोग पढ़ेंगे। गास थ्योरम के अनुप्रयोग, application of Gauss theorem. Okay okay okay, चलिए फिर क्लास स्टार्ट करते हैं। एप्लीकेशन, आज गास प्रमेय का अनुप्रयोग हमको पढ़ना है। गास प्रमेय का अनुप्रयोग एक अनुप्रयोग आपका एग्जाम में 100% आ रहा है, सीधे जाके आपको क्वेश्चन पेपर में देखना है कि भैया कौन से नंबर का क्वेश्चन गास थ्योरम का एप्लीकेशन है। 4 नंबर का या 5 नंबर का लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन में आएगा। और यदि आप अलग-अलग डिफरेंट बोर्ड के स्टूडेंट हैं तो जैसा चैप्टर का आपका वेटेज है, जैसा ब्लूप्रिंट है, उसके अकॉर्डिंग लॉन्ग आंसर टाइम में ये क्वेश्चन आएगा। ठीक है, तो गास प्रमेय का अनुप्रयोग के पहले मैं आपको उसके कुछ वर्किंग स्टेप्स बताता हूं। गास प्रमेय के अनुप्रयोग, गास के प्रमेय के अनुप्रयोग में आखिर हम करते क्या हैं, गास के प्रमेय का अनुप्रयोग है क्या। तो गास के प्रमेय को पढ़ने से पहले हम उसका क्या एप्लीकेशन है और किस तरह से उसको हम कैलकुलेट करते हैं, ये हमको सबसे पहले समझना है। तो गास प्रमेय की सहायता से हम क्या करते हैं, विद्युत क्षेत्र की तीव्रता ज्ञात करते हैं। विद्युत क्षेत्र की तीव्रता, विद्युत क्षेत्र की तीव्रता मतलब कैपिटल ई, ये हम ज्ञात करते हैं। तो बात क्लियर है कि गास के प्रमेय से हम करते क्या हैं। गास प्रमेय की सहायता से विद्युत क्षेत्र की तीव्रता ज्ञात करते हैं। किसका? हमारे पास भिन्न भिन्न प्रकार का चालक होता है। मान लो हमारा चालक रेखी चालक है, मान लो हमारा चालक आयताकार चालक है, मान लो हमारे पास कोई गोलाकार चालक है। तो ये different different size and shape के अलग अलग आकृति के जो चालक होते हैं जिनमें आवेश होता है, वो जब अपने चारों ओर विद्युत क्षेत्र निर्मित करता है तो किसी बिंदु पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता कितनी होती है, ये हम इसकी सहायता से ज्ञात करते हैं। ओके, अब हम देखते हैं इसका working step. Working step, working steps का मतलब क्या है, ये ध्यान रखना। कभी भी किसी बड़े डेरिवेशन के लिए मैं वर्किंग स्टेप समझाता हूं। सबसे पहले वर्किंग स्टेप का मतलब है कि जब हम ये एप्लीकेशन पढ़ेंगे तो हमको किस किस स्टेप से वर्क करना है, ये हमको क्या है समझना है। और एक बार वर्किंग स्टेप हम अपने दिमाग में बिठा लिए तो उसी स्टेप से पहले एप्लीकेशन को, उसी स्टेप से दूसरे एप्लीकेशन को, उसी स्टेप से तीसरे एप्लीकेशन को, दैट मीन्स सभी एप्लीकेशन को हम उसी स्टेप की सहायता से सॉल्व करेंगे। मतलब यह एक, एक प्लानिंग है कि हमको किस तरह से वर्क करना है, ये वर्किंग स्टेप होता है। तो वर्किंग स्टेप में सबसे पहले हम क्या करते हैं, पहला काम हमारा होता है वो है आवेश निकालना। आवेश हम ज्ञात करते हैं और आवेश Q का मान हम किस सूत्र की सहायता से ज्ञात करते हैं, इसका मान हम ज्ञात करते हैं आवेश घनत्व आवेश घनत्व और गुणित या तो लंबाई, यदि हमारा चालक केवल लंबाई है तो लंबाई का उसमें गुणा करते हैं, या क्षेत्रफल, क्षेत्रफल का, या आयतन। इस प्रकार से जरूरत के हिसाब से, जरूरत के हिसाब से मतलब वन डायमेंशन बॉडी है, मान लो केवल लंबाई है तो आवेश घनत्व के साथ लंबाई का गुणा करेंगे। यदि टू डायमेंशन बॉडी है तो आवेश घनत्व के साथ क्षेत्रफल का गुणा करेंगे, और यदि थ्री डायमेंशन बॉडी है तो आवेश घनत्व के साथ हम उसके आयतन का गुणा करते हैं। इस प्रकार से हमारा जो पहला एप्लीकेशन है उसमें हम सबसे पहले आवेश निकालेंगे, आवेश घनत्व में गुणा करेंगे या तो लंबाई का, या तो क्षेत्रफल का, या तो आयतन का। ये हमारा पहला काम होगा। ओके, उसके बाद दूसरा जो हमारा काम होगा, सेकंड नंबर का जो हमारा वर्क होगा वो क्या होगा, आवेश घनत्व निकालने के बाद हम कुल फ्लक्सों की संख्या निकालेंगे। इसके बाद हम निकालेंगे कुल फ्लक्सों की संख्या, माने जो हमारे पास आवेशित पिंड होगा उसमें कुल फ्लक्सों की संख्या निकालेंगे फाई ई। तो दूसरा काम होगा हमारा कुल फ्लक्सों की संख्या ज्ञात करना, यह हमारा दूसरा काम होगा। पहला काम हम आवेश निकालेंगे, दूसरा काम हम कुल फ्लक्सों की संख्या निकालेंगे, और कुल फ्लक्सों की संख्या निकालने के बाद, कुल फ्लक्सों की संख्या निकालने के बाद तीसरा हमारा काम है गास के प्रमेय। गास के प्रमेय में जो फार्मूला होता है हमारे पास phi E equal to Q upon epsilon naught. ये जो हमारे पास गास प्रमेय फार्मूला होता है phi equal to Q upon epsilon naught, तो हम क्या करेंगे, यहाँ से जो आवेश का मान निकालेंगे, ये आवेश के मान को यहाँ पर पुटअप कर देंगे, और यहाँ पर जो फ्लक्सों की संख्या निकालेंगे फाई ई, उसको यहाँ पर पुटअप कर देंगे। ध्यान से समझिए, सबसे पहले आवेश निकालेंगे, फिर फ्लक्सों की संख्या निकालेंगे, और आवेश और फ्लक्सों की संख्या को गास प्रमेय में हम पुटअप कर देंगे। और इसको पुटअप करने के बाद, इसको पुटअप करने के बाद हम बाएं पक्ष में विद्युत क्षेत्र की तीव्रता को रखेंगे लेफ्ट साइड में, और बाकी पूरी क्वांटिटी को हम राइट साइड में ट्रांसफर कर देंगे, और इससे फिर हमको विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का गणना हो जाएगा। यहाँ से हम निकाल लेंगे विद्युत क्षेत्र की तीव्रता। ओके ओके, चलें फिर स्टार्ट करें हम। तो पहला हमारा एप्लीकेशन है, अभी मैंने आपको गास थ्योरम के एप्लीकेशन का वर्किंग स्टेप बताया। अब हमारा जो पहला एप्लीकेशन है जो यहाँ पर आपको दिख रहा है, देखो इसका हेडिंग, अनंत लंबाई के सीधे आवेशित चालक, अनंत लंबाई के सीधे आवेशित तार के कारण विद्युत क्षेत्र की तीव्रता, ये हमारा टॉपिक है पहला। Electric field due to an infinitely long straight charge conductor, ये हमारा पहला एप्लीकेशन है। तो पहला एप्लीकेशन में हमको क्या पढ़ना है कि हमारे पास जो चालक तार है वह एक अनंत लंबाई का स्ट्रेट लाइन कंडक्टर है, मतलब सरल रेखी चालक है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, सबसे पहले एक चित्र बनाएंगे, देखो, जिसमें हम अपने अनंत लंबाई के चालक तार को यहाँ पर शो कर रहे हैं। देखो ये मान लो अपने पास एक चालक तार है जो कि अनंत लंबाई का है। अब हमने क्या किया है, चित्र को ध्यान से समझना क्योंकि फिगर का एक्सप्लेनेशन ही सब कुछ है, उसी पर पूरा बेस्ड है। तो यहाँ पर ये एक चालक तार है, मान लो इस चालक तार का नाम हमने एल दे दिया और इस चालक तार को हमने सपोज प्लस क्यू आवेश दिया हुआ है और इस चालक तार पर जो आवेश घनत्व है उसको हमने लेमडा माना है, ठीक है। आवेश घनत्व मान लो इसमें लेमडा है। अब जब इस चालक तार को हम आवेश देंगे, प्लस क्यू आवेश देंगे, तो इस चालक तार के चारों ओर, इस चालक तार के चारों ओर विद्युत क्षेत्र निर्मित होगा। तो चारों ओर जो विद्युत क्षेत्र निर्मित होगा उसके किसी बिंदु पर हमको विद्युत क्षेत्र की तीव्रता निकालनी है। तो उसके लिए हम क्या करते हैं, एक सिलेंडर का हम निर्माण करेंगे। मैं पहले फिगर बना दूं, फिर आपको और प्रॉपर उसको एक्सप्लेन करूंगा। ओके, ये जो डॉटेड लाइन से है वो रचना है, इसलिए हम उसको डॉटेड लाइन से कर रहे हैं। इस प्रकार से देखो, यहाँ पर हमने एक सिलेंडर बनाया और इस सिलेंडर की त्रिज्या, इस सिलेंडर की त्रिज्या हमने सपोज आर ले लिया और इसकी जो लंबाई है उसको सपोज हम एल ले लेंगे। ये मान लो इसकी लंबाई एल है और त्रिज्या हमने क्या ले लिया, आर ले लिया। अब इसके पृष्ठ पर ये कोई बिंदु है, मान लो हमने इसके पृष्ठ पर एक कोई बिंदु पी लिया और इसी बिंदु पर हमको विद्युत क्षेत्र की तीव्रता ज्ञात करना है। इस बिंदु पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता ज्ञात करना है और यहाँ पर सपोज विद्युत क्षेत्र की तीव्रता है वो सपोज ई है। ये हमने यहाँ पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता ले लिया और इसको सपोज कर लिया ई। ये हमको ज्ञात करना है।
अब यहाँ पर देखो, सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि आपके दिमाग में एक क्वेश्चन आना चाहिए कि सर इस बिंदु पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता हमको निकालना है तो हमने बेलन का निर्माण क्यों किया, एल लंबाई और आर त्रिज्या के बेलन का निर्माण क्यों किया, ये पहला क्वेश्चन आता है। तो उस क्वेश्चन का आंसर है इसको बंद पृष्ठ में लाने के लिए, इस बिंदु को बंद पृष्ठ में लाने के लिए हमने बेलन का निर्माण किया, क्योंकि हमको मालूम है कि गास का प्रमेय सिर्फ बंद पृष्ठों के लिए लागू होता है, इसलिए हमने बेलन बनाया। लेकिन अब आपके दिमाग में एक दूसरा क्वेश्चन भी आ सकता है कि सर बेलन ही क्यों बनाया, हम वहां गोला बना सकते थे, हम वहां शंकु बना सकते थे, वहां घन बना सकते थे, वहां घनाभ बना सकते थे, बहुत प्रकार के हमारे पास बंद पृष्ठ हैं, तो बेलन ही बनाना क्यों पड़ा हमको? पहली बात तो बेलन क्यों बनाया बंद पृष्ठ के लिए, फिर बेलन ही क्यों बनाया? तो बेलन ही बनाने का कारण क्या है, देखो कि ये जो हमारा चालक तार है, वास्तव में एक तार बेलन का सबसे छोटा रूप होता है। न्यूनतम त्रिज्या तथा अधिकतम लंबाई का बेलन है वो। यदि हम उस तार को मोटा करें तो बेलन बनेगा। मतलब तार को जब हम चालक, तार को जब हम आवेश देंगे तो चारों ओर जो विद्युत क्षेत्र निर्मित, निर्मित होगा वह बेलनाकार सरफेस के रूप में निर्मित होगा। तो मूल चालक जो है हमारा, हमारा जो मूल चालक है वह तार है, स्ट्रेट लाइन कंडक्टर है, जो कि बेलन का ही एक रूप है, इसलिए हमने बेलन बनाया। और ऐसे भी बेलन क्या होता है, होमोजीनियस बॉडी होता है। होमोजीनियस बॉडी मतलब ऊपर से लेके नीचे तक उसका अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल एक समान होता है। शंकु ऊपर छोटा होता है, नीचे फैलता जाता है, तो वहां पर आवेश समान रूप से वितरित नहीं होता, लेकिन बेलन में आवेश समान रूप से वितरित होता है। तो आपका प्रॉपर कॉन्सेप्ट क्लियर रहना चाहिए, ऐसा नहीं कि आप पढ़ लिए पढ़ लिए पढ़ लिए और उसके बाद रीजन नहीं है। आपको बहुत डेप्थ में डिस्कशन करना है कि भाई ऐसा क्यों किया। ये नेचुरली यदि ऑफलाइन क्लास होता तो यहाँ पर कुछ स्टूडेंट अपने से हैंड राइज करके पूछते कि सर बेलन ही क्यों बनाया, या हम खुद पूछते कि बेलन क्यों बनाया बताओ, ठीक है। तो ध्यान रखना, क्लियर यहाँ तक सबको। तो इसलिए यहाँ पर बेलन का निर्माण किया जाता है। अब देखो जो वर्किंग स्टेप मैंने आपको बताया है उस वर्किंग स्टेप के बेस पर अब हम क्या करेंगे, इसका कैलकुलेशन स्टार्ट करेंगे। ये जो बेलन है हमारा, अब इस बेलन को तीन पृष्ठों से मिलके हम बना मान सकते हैं। बेलन तीन पृष्ठों से मिलके बनते हैं, बनता है, ध्यान देना। एक पहला समतल पृष्ठ एस वन है जो ऊपर देख रहे हो, नीचे एक समतल पृष्ठ एस टू है, और ये, ये वक्र पृष्ठ आपको दिखाई दे रहा है क्या, एस थ्री। तो S one, S two, S three, S one, S two, S three, तीन यहाँ पर क्या है, बंद पृष्ठ हैं। देखो पहला एप्लीकेशन को ढंग से समझना पड़ता है, पहला एप्लीकेशन को अच्छे से समझने के बाद बाकी एप्लीकेशन तो अपने आप फिर उसी पैटर्न पर बन, बनने लगते हैं, क्योंकि मैं आपको जो वर्किंग स्टेप यहाँ पर बताया हूँ ये वर्किंग स्टेप सबके लिए अप्लाई होगा, ठीक है।
चलिए तो अब इसकी हम गणना की शुरुआत करें, विद्युत क्षेत्र की तीव्रता की हम गणना करें। तो सबसे पहले हम क्या लिखेंगे कि यहां पर आवेश, सबसे पहले मैंने आपको क्या निकालने बोला है, आवेश। तो आवेश का मान क्या हो जाएगा, आवेश Q बराबर आवेश घनत्व, यहां पर मैं सूत्र बताया हूं, देखो आवेश बराबर आवेश घनत्व गुणित लंबाई या क्षेत्रफल या आयतन। तो यहां पर आवेश घनत्व हमने क्या माना हुआ है, लेमडा, लेमडा हमने आवेश घनत्व माना है, तो हो जाएगा लेमडा और इनटू हम कितनी लंबाई के तार का उपयोग कर रहे हैं, एल लंबाई का, क्योंकि हमने बेलन की लंबाई को एल लिया हुआ है, तो हो जाएगा लेमडा इंटू एल। यह हो गया समीकरण नंबर एक। तो हमने पहले निकाल लिया सबसे आवेश, सबसे पहले आवेश निकाल लिया। वर्किंग स्टेप में बताया था कि पहले हमको आवेश निकालना है, इसके बाद हमको क्या करना है, फ्लक्सों की संख्या निकालना है। तो फ्लक्सों की संख्या निकालने के लिए हम तीनों सरफेस से बारी-बारी फ्लक्सों की संख्या निकालेंगे। तो यहां पर क्या करेंगे हम, बेलन, बेलन तीन सतहों से मिलकर बना होता है, बेलन तीन सतहों से मिलकर बना होता है, या बेलन में तीन सतह होता है, जैसा भी लिख सकते हो आप। एक्सप्लेनेशन का लैंग्वेज का कोई प्रॉब्लम नहीं, अपने शब्दों में लिखो। बेलन तीन सतहों से मिलकर बना होता है, जिसमें जो पहला सतह है, पहला ये ऊपर का सतह जो कि समतल होता है, वो है समतल सतह एस वन। पहला है ऊपर का सतह जो आप देख रहे हो, समतल सतह एस वन है। इसके बाद दूसरा देखो, नीचे का समतल सतह, नीचे भी क्या है, समतल सतह है, समतल सतह एस टू। और ये जो देख रहे हो ये वक्र सतह है, ठीक है, या इसको कहें गोली सतह, जो चारों ओर घुमा हुआ है, जिसको हम क्या कहेंगे, गोली सतह एस थ्री। इस प्रकार से बेलन के तीन सतह होते हैं, और जब बेलन के तीन सतह होते हैं तो तीनों सतहों से निकलने वाले फ्लक्स अलग-अलग होंगे। तो हमको क्या करना है, जैसे मैंने आपको वर्किंग स्टेप में भी बताया है कि दूसरे नंबर में हम कुल फ्लक्सों की संख्या निकालते हैं। तो कुल फ्लक्सों की संख्या मतलब जब उसके पास तीन पृष्ठ हैं तो तीनों पृष्ठ से अलग-अलग फ्लक्स निकलेंगे। तो एस वन पृष्ठ से अलग फ्लक्स निकालेंगे, एस टू पृष्ठ से अलग फ्लक्स निकालेंगे और एस थ्री पृष्ठ से अलग फ्लक्स निकालेंगे। तो तीनों सतहों से हम अलग-अलग फ्लक्सों की संख्या की गणना करेंगे और बाद में सबको जोड़ देंगे तो कुल फ्लक्स निकल जाएगा। ठीक है, तो कुल फ्लक्स निकल जाएगा। तो चलिए बारी-बारी से हम फ्लक्सों की संख्या की गणना करते हैं। तो सबसे पहले हम लिखें एस वन पृष्ठ से निकलने वाले फ्लक्सों की संख्या। एस वन पृष्ठ से निकलने वाले फ्लक्सों की संख्या, एस वन पृष्ठ से निकलने वाले फ्लक्सों की संख्या। तो हम यहाँ पर देखें कि एस वन पृष्ठ से कितने फ्लक्स निकलते हैं, ठीक है। एस वन पृष्ठ से निकलने वाले फ्लक्सों की संख्या, इसको हम मान लेते हैं क्या, phi E one, phi E one. S one पृष्ठ से निकलने वाले फ्लक्सों की संख्या को हमने फाई ई वन मान लिया। तो फार्मूला क्या होता है, E S one into cos theta that equal, अब यहां पर ध्यान देना, E S one into cos, अब हमको थीटा का वैल्यू बताना है। तो कल मैंने आपको थीटा का वैल्यू फाइंड करने के लिए दो नोट लिखवाया था। क्या लिखवाया था, यदि विद्युत क्षेत्र की तीव्रता पृष्ठ के समांतर हो तो थीटा 90 डिग्री होता है, और यदि विद्युत क्षेत्र की तीव्रता पृष्ठ के लंबवत हो तो थीटा 0 डिग्री होता है। ये मैंने कल के क्लास में आपको दो नोट लिखाया था, आपको याद होगा। तो यहाँ पर आप चित्र को देखो, एक मिनट, इसको मैंने पहले वाले पेज में ऐड कर दिया, ये एक मिनट है, इसको थोड़ा सा दोबारा लिखूंगा मैं, नोट्स में गलत जगह हो जाएगा, एक मिनट, ये चलिए दोबारा राइट करता हूं उसको मैं। एस वन पृष्ठ से पीछे लिख डाला था, एस वन पृष्ठ से निकलने वाले फ्लक्सों की संख्या, एस वन पृष्ठ से निकलने वाले फ्लक्सों की संख्या, इसको हम कहेंगे phi E one equal to हो जाएगा E S one into cos theta that equal ये हो जाएगा ई इंटू एस वन। अब मैं बात कर रहा था थीटा की, तो यहां पर ध्यान देना, ये हमारा एस वन पृष्ठ है। यदि हम अपने एस वन पृष्ठ की दिशा बताना चाहें तो नेचुरली आप समझ सकते हो इसकी दिशा ये होगी, ये एस वन पृष्ठ है, देखो ये एस वन पृष्ठ है और एस वन पृष्ठ पर खींचा गया लंब ये होगा ऊपर की ओर। तो आप देखो ये जो पृष्ठ है एस वन, ये जो एस वन पृष्ठ है वह विद्युत क्षेत्र की तीव्रता के समांतर है।
एस वन पृष्ठ विद्युत क्षेत्र की तीव्रता के समांतर है। और आप मेरा कल का लिखाया हुआ नोट्स को एक बार अपने पीछे पेज पलट के देखो, वहां पर मैंने लिखवाया था कि जब एस वन पृष्ठ या जब कोई पृष्ठ तीव्रता के समांतर हो तो थीटा 90 डिग्री होता है, क्योंकि वह लंब के लंबवत होता है। क्लियर? तो यहाँ पर थीटा क्या हो जाएगा, 90 डिग्री हो जाएगा। तो यहाँ पर हम इसके वैल्यू को पुटअप कर देंगे कास 90 डिग्री, और कास 90 डिग्री से ये पूरा जीरो हो जाएगा, क्योंकि कास 90 जीरो होता है तो पूरा का पूरा क्या हो गया, ये जीरो हो गया। इसी प्रकार से एस टू पृष्ठ से, जैसे हमने निकाला कि पहला एस वन पृष्ठ से, ऐसे ही हम निकाल लेते हैं एस टू पृष्ठ से, एस टू पृष्ठ से निकलने वाले फ्लक्सों की संख्या, एस टू पृष्ठ से निकलने वाले फ्लक्सों की संख्या, एस टू पृष्ठ से निकलने वाले फ्लक्सों की संख्या phi E two, phi E two equal to वही होगा E into S two into cos ninety, क्योंकि वह भी नीचे का पृष्ठ है और उससे भी फ्लक्स क्या होंगे, जीरो होंगे, वो भी उसके लंबवत है। तो ये हमने निकाल लिया एस टू पृष्ठ से निकलने वाले फ्लक्सों की संख्या। अब बच गया हमारा तीसरा पृष्ठ, तो हमारा तीसरा पृष्ठ है एस थ्री। यहां पर आप देखो हमने एस वन निकाल लिया, इसी तरह से हमने एस टू पृष्ठ के लिए निकाल लिया। अब हमको निकालेंगे किसके लिए, एस थ्री पृष्ठ के लिए। तो तीसरा पृष्ठ हमारा एस थ्री है और एस थ्री पृष्ठ से निकलने वाले फ्लक्सों की संख्या क्या होगा, इसकी गणना करते हैं। तो देयरफॉर ये थर्ड है एस थ्री, एस थ्री पृष्ठ से निकलने वाले फ्लक्सों की संख्या, एस थ्री पृष्ठ से निकलने वाले फ्लक्सों की संख्या जिसको हम प्रदर्शित कर देंगे किससे, फाई ई थ्री से। तो phi E three equal to हो जाएगा E into S three into cos, cos कितना अंश होगा, यहां पर देखो ये हमारा एस थ्री पृष्ठ है, ये हमारा एस थ्री पृष्ठ है और विद्युत क्षेत्र की तीव्रता इसके लंबवत है। ये एस थ्री पृष्ठ है, ये विद्युत क्षेत्र की तीव्रता है, और जब तीव्रता पृष्ठ के लंबवत होता है तो थीटा जीरो डिग्री होता है। उस कंडीशन में थीटा जीरो डिग्री होता है। तो यहाँ पर हम थीटा का वैल्यू क्या पुट कर देंगे, जीरो डिग्री पुट कर देंगे। दैट इक्वल, अब इसका मान हो जाएगा ई इंटू एस थ्री क्या है, बेलन का वक्र पृष्ठ है, और बेलन का वक्र पृष्ठ होता है टू पाई आर एल। तो यहाँ पर वैल्यू को पुटअप कर देंगे टू पाई आर एल, और कास जीरो का वैल्यू वन होता है, तो E into two pi R L हो गया। इस प्रकार से देखो हमने फाई ई वन निकाल लिया, फाई ई टू निकाल लिया और फाई ई थ्री निकाल लिया। अब हमको निकालना है कुल फ्लक्सों की संख्या। तो यहाँ पर अब निकाल लेते हैं हम, देयरफॉर कुल फ्लक्सों की संख्या, कुल फ्लक्सों की संख्या, देयरफॉर कुल फ्लक्सों की संख्या, तो कुल फ्लक्सों की संख्या फाई ई इक्वल टू क्या हो जाएगा, phi E one plus phi E two, phi E one plus phi E two plus phi E three. ये तीनों फ्लक्स को हम जोड़ेंगे तो कुल फ्लक्स हमको ज्ञात हो जाएंगे। तो कुल फ्लक्सों की संख्या, इसका मान को भरो तो इसका मान कितना है जीरो, इसका मान भी जीरो, और इसका मान है E into two pi R L, that equal ये हो जाएगा E into two pi R L. इस प्रकार से हमने कुल फ्लक्सों की संख्या निकाल लिया E into two pi R L. अब मैं आपको वर्किंग स्टेप में क्या समझाया हूं, देखो वर्किंग स्टेप में समझाया हूं कि सबसे पहले आवेश निकालो, निकाल लिया। फिर मैं बताया कुल फ्लक्सों की संख्या निकालो, वो भी निकाल लिया। फिर मैंने आपको बताया है कि गास के प्रमेय में दोनों मान को भर दो। तो देखो हम काम कैसा कर रहे हैं, अपने वर्किंग स्टेप के हिसाब से हम काम कर रहे हैं, ठीक है। तो अब हम गास का प्रमेय इसमें अप्लाई कर देते हैं। तो गास का प्रमेय जब अप्लाई करेंगे तो क्या हो जाएगा, देखो देयरफॉर गास के प्रमेय से, देयरफॉर गास के प्रमेय से, अब यहां पर यदि हम गास का प्रमेय अप्लाई करें तो गास का प्रमेय होता है phi equal to Q upon epsilon naught. अब इसके वैल्यू को हम पुटअप कर दें तो फाई ई का वैल्यू हमने निकाला है क्या, E into two pi R L ये निकाला है, और Q upon epsilon naught, Q का वैल्यू हमने लेमडा इंटू एल निकाला है और अपान एप्सिलॉन नॉट ये। अब यहां से देखो दोनों साइड से स्मॉल एल कैंसिल आउट हो जाएगा, तो देयरफॉर जब स्मॉल एल कैंसिल आउट हो जाएगा तो ई इक्वल टू क्या हो जाएगा, इसको बाकी इधर ट्रांसफर करो तो one upon two pi epsilon naught, यहाँ से बचेगा लेमडा और ये यहाँ से आर, तो E equal to two pi epsilon naught lambda upon R, ये होता है किसी सरल रेखी चालक के कारण विद्युत क्षेत्र की तीव्रता। तो E equal to two pi epsilon naught into lambda upon R, ये किसी सरल रेखी चालक के कारण विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का फार्मूला होता है। क्लियर? तो ये हमारा पहला एप्लीकेशन है और पहले एप्लीकेशन में अच्छा कमांड करने के बाद बाकी जो एप्लीकेशन है बिल्कुल ऐसे ही बनते हैं, तो बहुत आसानी से फिर वो समझ में आएगा। एक बार इसको आप ध्यान से लिखो या आप इसका स्क्रीनशॉट लो और उसके बाद फिर हम नेक्स्ट एप्लीकेशन को पढ़ते हैं। टेलीग्राम ज्वाइन कर लो आप लोग, टेलीग्राम पर हम पूरा नोटिफिकेशन देते हैं इसका। नेक्स्ट, स्क्रीनशॉट लो। ओके, एंड लास्ट स्लाइड। चलिए अब हम पढ़ते हैं अगला एप्लीकेशन। नेक्स्ट एप्लीकेशन है एक समान आवेशित अनंत समतल चादर के कारण विद्युत क्षेत्र की तीव्रता। एक समान आवेशित अनंत समतल चादर के कारण विद्युत क्षेत्र की तीव्रता। अब एक समान समतल चादर का मतलब क्या हुआ? प्लेन सीट, ठीक है, किसी भी तरह का जो सीट होता है प्लेन सीट, वो एक समान चादर होता है, ठीक है। एक मिनट, देखो इस तरह से मेरे पास एक पेज है, ये प्लेन पेज है, ये आप समझ सकते हो ये क्या है, एक समान चादर है। और जब इस तरह से एक समान चादर को आवेश दिया जाता है तो इसके दाएँ तरफ और इसके बाएँ तरफ दोनों तरफ विद्युत क्षेत्र का निर्माण होता है। मतलब जब सीट मतलब जिसमें सिर्फ क्या हो, लंबाई और चौड़ाई हो, तो दोनों तरफ क्या होता है, आवेश का निर्माण होता है, और जिसके कारण विद्युत क्षेत्र की तीव्रता जो कैलकुलेट करते हैं वो कैसे करते हैं, यहाँ पर फिगर से आप समझो। सबसे पहले तो यहाँ पर मैं एक प्लेन सीट बना देता हूँ। ये है हमारा, इस तरह से एक प्लेन सीट है। अब देखो इस प्लेन सीट के दोनों ओर जो विद्युत क्षेत्र निर्मित होंगे उसमें किस तरह का सिचुएशन बनेगा। तो सबसे पहले हम यहाँ पर जो बेलन बनाएँगे वो बेलन का हम कंस्ट्रक्शन कर देते हैं। इसमें बेलन क्षैतिज बनेगा। ये बेलन हम इसके आर पार पार किए हैं, समझ लो ये, तो बेलन यहाँ पर क्षैतिज बनेगा, ये ध्यान रखना। ये बेलन अंदर से सीट के अंदर से ये निकला हुआ है, ऐसा समझ लो ये। तो ये क्या है, बेलन इस तरह से हम मतलब सीट को पार करके, ये देखो ये सीट है और यहाँ पर मैं इसको होल करके इस तरह से इसको पार करूँ, देखो ऐसा, तो बेलन इस तरह से सीट के दोनों पार में ऐसा निकला हुआ है। तो बेलन का कंडीशन ऐसा है कि सीट के बाएँ तरफ और सीट के दाएँ तरफ, तो दोनों तरफ क्या है, विद्युत क्षेत्र यहाँ पर निर्मित होगा। अब देखो यहाँ पर हम कंसीडर करें कि क्या क्या वैल्यू क्या है। तो सपोज इसको हमने प्लस क्यू आवेश दिया हुआ है, प्लस क्यू आवेश दिया है और इस पर आवेश घनत्व तो मान लो सिग्मा है। यहाँ पर जो विद्युत क्षेत्र की तीव्रता हमको निकालना है उस विद्युत क्षेत्र की तीव्रता की दिशा ऐसी होगी इस तरह से, और इसको हम कंसीडर कर लेते हैं, ये बिंदु P है और बेलन में इसके अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल मान लो ए है। अब यहाँ पर बेलन में तीन पृष्ठ कौन-कौन से हैं, एक ये वाला पृष्ठ है एस वन, दूसरा ये वाला समतल पृष्ठ है एस टू, और तीसरा ये वक्र पृष्ठ दिख रहा है एस थ्री। ये तीनों हैं बिल्कुल वैसे ही जैसे इससे पहले किया है, बस ये दोनों में अंतर ये है कि वहाँ पर बेलन ऊर्ध्वाधर था, यहाँ पर बेलन क्या है, क्षैतिज है। तो नेचुरली वहाँ पर थीटा का वैल्यू जहाँ जहाँ 90 होता था यहाँ पर जीरो हो जाएगा, और वहाँ जहाँ जीरो था वहाँ 90 होता हो जाएगा, क्योंकि बेलन अब अपनी दिशा को ऊर्ध्वाधर से क्षैतिज कर लिया है। तो ये इसका फिगर होगा और इसके बाद हम इसका कैलकुलेशन करते हैं। इसका कैलकुलेशन अब बहुत आसान है क्योंकि आप, आप समझ गए कि सबसे पहले क्या गणना करना है अपने को, ठीक है। चलिए तो हम इसकी गणना स्टार्ट करें और गणना में सबसे पहले आप क्या निकालते हैं अपन, आवेश। अब तो आप लोग को याद हो गया होगा। तो सबसे पहले हम निकालेंगे आवेश Q, और आवेश Q बराबर क्या होगा, आवेश घनत्व गुणित यहाँ पर क्षेत्रफल होगा। आवेश घनत्व गुणित क्षेत्रफल क्यों होगा, क्योंकि यहाँ पर जो हमारा सीट है वो टू डायमेंशन बॉडी है, उसके पास लंबाई भी है और चौड़ाई भी है। तो यहाँ पर क्या उसके साथ मल्टीप्लाई होगा, आवेश बराबर आवेश घनत्व गुणित क्षेत्रफल। अब हम क्या करेंगे, बारी बारी से तीनों पृष्ठ से निकलने वाले फ्लक्सों की संख्या निकालेंगे। तो एस वन पृष्ठ से अब हम निकालें एस वन पृष्ठ से, एस वन पृष्ठ से निकलने वाले फ्लक्सों की संख्या, एस वन पृष्ठ से निकलने वाले फ्लक्सों की संख्या, एस वन पृष्ठ से निकलने वाले फ्लक्सों की जो संख्या होगी वो क्या होगी, देखो इसको हमने संकेत कर दिया phi E one equal to हो जाएगा E into S one into cos theta, that equal to E into, देखो ये जो एस वन है, ये जो एस वन सरफेस है, इसके अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल हमने क्या माना है ए, तो ई इंटू ए हो जाएगा। और यहाँ पर देखो कास थीटा का वैल्यू, तो यहाँ पर आप देखो ये विद्युत क्षेत्र की तीव्रता की दिशा है, ये जो येलो लाइन आप देख रहे हो यह विद्युत क्षेत्र की तीव्रता की दिशा है। और यहाँ पर जो पृष्ठ है, पृष्ठ का जो डायरेक्शन है सरफेस का, वो पृष्ठ का डायरेक्शन किधर है, यहाँ पर मैं बता रहा हूँ, ये पृष्ठ का डायरेक्शन ये है। तो जब पृष्ठ का डायरेक्शन ऊपर है और ये क्षैतिज है, मतलब तीव्रता पृष्ठ के लंबवत है। देखो उस नोट को बार बार आपको मैं याद दिला रहा हूं जो मैंने पहले बताया था। तो जब तीव्रता, जब तीव्रता पृष्ठ के लंबवत हो, थीटा कितना होगा, जीरो। वेरी गुड, थीटा कितना होगा यहाँ पर, जीरो। तो यहाँ पर हम जीरो लिख दें, cos zero, cos zero one होता है, तो कास जीरो वन होने पर यह हो जाएगा ई इंटू ए। इस प्रकार से phi E one equal to हो जाएगा ई इंटू ए। ये हो गया एस वन पृष्ठ से निकलने वाले फ्लक्सों की संख्या। अब हम निकालते हैं एस टू पृष्ठ से निकलने वाले फ्लक्सों की संख्या।
इसी तरह से निकालें एस टू पृष्ठ से निकलने वाले फ्लक्सों की संख्या, निकलने वाले फ्लक्सों की संख्या, एस वन पृष्ठ से निकलने वाले फ्लक्सों की संख्या को हम फाई ई टू कह देते हैं। तो phi E two equal to कितना हो जाएगा, A S two into cos, यहाँ पर भी जीरो होगा, that equal to E into A और कास जीरो वन हो गया, एस टू कितना होगा ए, ये हो जाएगा एस टू पृष्ठ से निकलने वाले फ्लक्सों की संख्या। अब तथा अब हम तीसरा निकाल लेते हैं किससे, एस थ्री पृष्ठ से, एस थ्री पृष्ठ से, एस थ्री पृष्ठ से निकलने वाले फ्लक्सों की संख्या, निकलने वाले फ्लक्सों की संख्या। अब एस थ्री पृष्ठ से जो फ्लक्स निकलेंगे वो चित्र में देखना किस तरह से होंगे। इसको हमने कह दिया क्या, phi E three equal to हो जाएगा E into S three into cos. अब चित्र को आप देखो, ये हमारा एस थ्री पृष्ठ है, ये एस थ्री पृष्ठ है, और ये जो एस थ्री पृष्ठ की दिशा है वो ऐसी है, ये मतलब विद्युत क्षेत्र की तीव्रता एस थ्री पृष्ठ के समानांतर है, और जब विद्युत क्षेत्र की तीव्रता पृष्ठ के समानांतर होता है तो थीटा का वैल्यू क्या होता है, 90 डिग्री होता है। ठीक है, कई लोग आप लोग जवाब दे रहे हो, Abhinav, Ramesh, okay very good. तो कास 90 डिग्री हो जाएगा, तो कास 90 डिग्री होने के कंडीशन में ये कास 90 और ये पूरा क्या हो जाएगा, जीरो। इस प्रकार से हमने तीनों पृष्ठ से फ्लक्सों की संख्या निकाल लिया। तीनों पृष्ठ से फ्लक्सों की संख्या निकालने के बाद अब हम क्या करेंगे, कुल फ्लक्सों की संख्या निकालेंगे। तो देयरफॉर कुल फ्लक्सों की संख्या, कुल फ्लक्सों की संख्या, कुल फ्लक्सों की संख्या यदि हम फाई ई निकालें तो फाई ई इक्वल टू क्या हो जाएगा, phi E one plus phi E two plus phi E three, ये कुल फ्लक्सों की संख्या होगा। और फाई ई वन का वैल्यू है E into A, phi E two का वैल्यू भी ई इंटू ए और प्लस ये क्या है, जीरो है, लास्ट वाला जीरो है। तो तीनों को हम जोड़ देंगे तो इसका हो जाएगा टू ई इंटू ए, ये हो जाएगा कुल फ्लक्सों की संख्या। अब लास्ट काम हमारा क्या है, गास के प्रमेय से, इसलिए गास के प्रमेय से, अब तो आपको याद हो गया होगा कि क्या काम हम किस स्टेप पर कर रहे हैं। तो गास के प्रमेय से अपने को मालूम है क्या होता है, phi E equal to Q upon epsilon naught, ये होता है। तो गास के प्रमेय में अब हम वैल्यू को पुटअप कर दें, तो वैल्यू पुटअप करेंगे तो क्या हो जाएगा, फाई का वैल्यू कितना है टू ई इंटू ए, और क्यू का वैल्यू हम निकाल के रखे हैं क्या, sigma into A. That implies आगे इसको सॉल्व कर दिया जाए तो दोनों साइड से ए कैंसिल आउट हो जाएगा, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, हाँ, ई इक्वल टू, एक मिनट, और अपान एप्सिलॉन नॉट भी है ना, अपान एप्सिलॉन नॉट, तो ए ए कैंसिल आउट हो जाएगा, तो ई इक्वल टू हमको मिल जाएगा क्या, E equal to sigma upon two epsilon naught, sigma upon two epsilon naught, ये हो जाएगा विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का final equation, sigma upon two epsilon naught. Okay, एक समान आवेशित पतले गोली कोश के कारण विद्युत क्षेत्र की तीव्रता, ये थोड़ा ध्यान से समझो। अब हमारे पास जो गोली पृष्ठ है उसके कारण हमको विद्युत क्षेत्र की तीव्रता निकालना है। मान लो ये गोली पृष्ठ है, अब इस गोली पृष्ठ को हमने सपोज इसकी त्रिज्या मान लो आर है और इसको हमने प्लस क्यू आवेश दिया, ये केंद्र है, इसकी त्रिज्या कैपिटल आर है और इसको सपोज प्लस क्यू आवेश दिया गया है इस तरह से। अब देखो इसका वर्किंग स्टेप थोड़ा बदल जाएगा। क्यों बदल जाएगा? क्योंकि गोला जो होता है वो एक समान पृष्ठ होता है, तो यहाँ पर आवेश का वितरण चारों तरफ समान रूप से होता है, असमान नहीं होता। इसलिए यहाँ पर आवेश घनत्व वगैरह मानने का जरूरत नहीं है। यह सबसे आसान कैलकुलेशन है और बिल्कुल ये दो लाइन में निकल जाता है। ठीक है, तो यहाँ पर हमको तीन क्षेत्र नहीं मानना पड़ेगा क्योंकि बेलन का तीन पृष्ठ होता था लेकिन गोला का सिंगल सरफेस होता है। गोला ऐसा थ्री डायमेंशन बॉडी है जिसका सिंगल सरफेस होता है, सिर्फ गोला ही ऐसा चीज है, इसीलिए वो मिनिमम एरिया कवर करता है। तो जब इसको आवेश देंगे तो इसके चारों ओर जो विद्युत क्षेत्र उत्पन्न होगा उस विद्युत क्षेत्र के किसी बिंदु पर सपोज हमको ये मैं कोई इसके चारों ओर इस तरह से जो क्षेत्र निर्मित होगा उसके किसी बिंदु पर हमको विद्युत क्षेत्र की तीव्रता मान लो निकालना है। तो उसके लिए हमने कोई पॉइंट सपोज कर लिया, मान लो इसके लिए हमने ये पॉइंट सपोज कर लिया यहाँ पर, तो इस बिंदु पर हमको विद्युत क्षेत्र की तीव्रता निकालना है। ये कोई पॉइंट P है और इस बिंदु पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता मान लो ये है जिसका मान है E। यहाँ पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता E है और केंद्र से इसके बीच की दूरी को हमने स्मॉल आर सपोज कर लिया है। मतलब ये जो डॉटेड लाइन से हमने गोला बनाया है उस गोले की त्रिज्या हमने स्मॉल आर ले लिया। तो यहाँ पर अब हम कैलकुलेशन कैसे करेंगे, देखो यहाँ तीन पृष्ठ हमको नहीं मानना है, तो क्या करेंगे, गणना इसका सबसे पहले हम निकालेंगे बिंदु P से निकलने वाले फ्लक्सों की संख्या, ठीक है। तो बिंदु P से निकलने वाले फ्लक्सों की संख्या डायरेक्ट निकालेंगे। P से निकलने वाले फ्लक्सों की संख्या, P से निकलने वाले फ्लक्सों की संख्या, P से निकलने वाले फ्लक्सों की संख्या कितना हो जाएगा, फाई ई सिंगल सरफेस है तो ई एस इंटू कास, देखो ये पृष्ठ पर लंबवत होता है क्योंकि त्रिज्या हमेशा परिधि पर लंबवत होता है, तो यहाँ पर जीरो हो जाएगा क्योंकि तीव्रता पृष्ठ के लंबवत है। देखो हर जगह वो कॉन्सेप्ट काम आ रहा है, तीव्रता पृष्ठ के लंबवत है तो तीव्रता के पृष्ठ के लंबवत होने के कारण ये कास जीरो हो जाएगा। अब इस तरह से इसका जो वैल्यू होगा फाई ई इक्वल, तो फाई ई इक्वल टू हो जाएगा ई इंटू एस। तो एस क्या है, ये गोले का वक्र पृष्ठ है, गोले का वक्र पृष्ठ है जो कि होता है फोर पाई आर स्क्वायर, तो फोर पाई आर स्क्वायर और कास जीरो तो वन हो जाएगा, तो फाई ई इक्वल टू हो जाएगा E into four pi R square. अब यहाँ पर डायरेक्ट लगाएंगे हम गास का प्रमेय, और कुछ नहीं करना है इसमें, सीधा हम लगाएंगे गास का प्रमेय। तो गास के प्रमेय से हम जानते हैं क्या कि फाई ई इक्वल टू होता है क्यू अपॉन एप्सिलॉन नॉट. तो यहाँ पर इसका वैल्यू को हम पुटअप कर देंगे। जब इसका वैल्यू हम पुटअप करेंगे तो फाई ई का वैल्यू क्या पुट करेंगे, E into four pi R square और इक्वल टू ये हो जाएगा Q upon epsilon naught. That implies यहाँ से हम ई को लेफ्ट साइड में रखें और बाकी को राइट साइड में ट्रांसफर कर दें तो ये हमको मिल जाएगा E equal to one upon four pi epsilon naught और क्यू अपॉन आर स्क्वायर. ये होता है इसका फार्मूला, ये इसका फार्मूला होता है जो पृष्ठ से बाहर किसी बिंदु पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का फार्मूला है। तो ये जो पहला हमने फार्मूला निकाला है ये वास्तव में क्या है, पहला है पृष्ठ से बाहर। इसमें तीन कंडीशन में हम कैलकुलेशन करते हैं। ये पहला है पृष्ठ से बाहर, देखो ये जो बिंदु P है वह गोली पृष्ठ से बाहर है। क्लियर यहां तक? गोले के पृष्ठ पर। सेकंड कंडीशन, गोले के पृष्ठ पर, यदि हम गोले के पृष्ठ पर बात करें तो गोले के पृष्ठ पर क्या हो जाएगा, देखो फिगर से आप देखो कि जब यह बिंदु गोले के पृष्ठ पर आ जाएगा तो यह जो कैपिटल आर है वह स्मॉल आर के बराबर हो जाएगा। तो उस कंडीशन में small R equal to capital R होगा और तब विद्युत क्षेत्र की तीव्रता E equal to one upon four pi epsilon naught Q upon capital R square होगा, ये हो जाएगा। और इसका थर्ड कंडीशन है गोले के अंदर, तीसरा है गोले के अंदर। यदि हम गोले के अंदर चले आए तो यहाँ एक बहुत महत्वपूर्ण बात है ध्यान रखना, गोले के अंदर आवेश का मान शून्य होता है, क्योंकि जब किसी खोखले गोले को आवेश दिया जाता है तो आवेश केवल उसके सरफेस पर वितरित होता है और विद्युत क्षेत्र उसके बाहर बनता है। गोले के अंदर कोई आवेश नहीं होता, तो आवेश का मान शून्य होता है। जब आवेश का मान शून्य होता है तो नेचुरली यहाँ पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता चूंकि आवेश शून्य हो जाएगा तो ई का मान भी शून्य हो जाता है। इस प्रकार से यहाँ पर देखो ये गोले के पृष्ठ पर है और ये क्या है, गोले के अंदर है। तो ये है हमारा गोले के कारण, किसी आवेशित गोले के कारण विद्युत क्षेत्र की तीव्रता। क्लियर यहाँ तक? इसके बाद देखो इसमें एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है, वो ये है गास के प्रमेय की सहायता से कूलाम के नियम का सत्यापन। कई बार बोर्ड एग्जाम में ये क्वेश्चन ऐसा पूछा जाता है कि गास के नियम की सहायता से कूलाम के नियम का सत्यापन करो। हमने कूलाम का नियम पढ़ा है और उसका हमको सत्यापन करना है किसकी सहायता से, गास के प्रमेय की सहायता से। तो वास्तव में जब गास के प्रमेय की सहायता से कूलाम के नियम का सत्यापन पूछेगा तो यही टॉपिक पूछ रहा है, ये यही टॉपिक पूछ रहा है। मतलब तब हम क्या करेंगे, पूरा इसी टॉपिक को हम कॉपी करेंगे और इस टॉपिक को कॉपी करने के बाद हम क्या करेंगे, यहाँ पर सपोज कर लेंगे कि मान लो बिंदु P पर क्यू नॉट आवेश रखा हुआ है। सुनो मेरी बात ध्यान से, जब गास के प्रमेय की सहायता से कूलाम के नियम का सत्यापन करने बोलेगा तो ये पूरा टॉपिक को कॉपी करेंगे और उसको कॉपी करने के बाद यहाँ पर कंसीडर करेंगे, ठीक है, गास के प्रमेय के अनुप्रयोग से आगे उससे पीछे से क्या करेंगे, यदि P पर क्यू नॉट आवेश, यदि P पर क्यू नॉट आवेश उपस्थित हो तो, क्यू नॉट आवेश उपस्थित हो तो, तो उस कंडीशन में क्या होगा, F, तो उस पर लिखेंगे फिर क्यू नॉट पर लगने वाला बल, क्यू नॉट पर बल, तो उस पर लगने वाला जो बल F होगा वह क्या हो जाएगा, क्यू नॉट इंटू ई होगा। हमको मालूम है किसी आवेश पर लगने वाला जो बल होता है वह आवेश गुणित विद्युत क्षेत्र की तीव्रता होता है। तो हम मान को भर देंगे, दैट इम्प्लाइज, दैट इम्प्लाइज यदि हम इसको आगे सॉल्व करें तो क्या हो जाएगा, F equal to Q naught, और विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का जो हमने फार्मूला निकाला है पीछे one upon four pi epsilon naught Q upon R square, यहाँ पर पुटअप कर देंगे पीछे से, और देयरफॉर ये हो जाएगा F equal to one upon four pi epsilon naught Q into Q naught upon R square, और आपको मालूम है कि यही क्या है, कूलाम का नियम है। तो आगे हम लिख देंगे जो कि कूलाम का नियम है, जो कि कूलाम का नियम है, ये प्रूव्ड हो जाएगा, ये प्रूव्ड हो जाएगा कूलाम का नियम। तो जब बोलेगा क्वेश्चन में कि गास के प्रमेय की सहायता से कूलाम के नियम की सत्यापन करो, तो इतना बात हमको और एक्स्ट्रा लिखना पड़ेगा पीछे को लेके, पीछे के टॉपिक को लेके इतना और एक्स्ट्रा लिखना पड़ेगा, ठीक है। चलिए अब एक लास्ट टॉपिक और है इस चैप्टर का, इसके बाद ये वाला चैप्टर हमारा कंप्लीट हो जाएगा। क्या लास्ट टॉपिक है, देखो एक स्पेशल केस है, दो समांतर आयताकार चादर के कारण विद्युत क्षेत्र की तीव्रता। ये कैपेसिटर पढ़ेंगे तो काम आएगा, एक कैपेसिटर पढ़ेंगे तो काम आएगा, ध्यान रखना। दो समांतर आयताकार चादर मतलब सीट के कारण विद्युत क्षेत्र की तीव्रता, इसका हमको यूज करना है जब हम गास सॉरी जब हम संधारित्र पढ़ेंगे, जब हम कैपेसिटर पढ़ेंगे तो इस टॉपिक का हमको वहां पर यूज करना पड़ेगा। तो ध्यान रखना, यहीं से मैं लिख देता हूं कि इसका यूज होगा कैपेसिटर पर, यूज, यूज इन कैपेसिटर लिख दिया मैं। तो दो समांतर आयताकार चादर का मतलब क्या हुआ, देखो यहां पर मैं ये पेज रखा हूं, इससे आपको मैं इसको फाड़ के समझा रहा हूं। देखो एक आयताकार चादर ये है और ये आयताकार चादर ये है।
तो जब दो आयताकार चादर इस प्रकार से रखे हो समांतर, देखो ये एक आयताकार है, आयताकार है, तो दोनों मिलकर तीन क्षेत्र का निर्माण करेंगे। दोनों मिलकर किस तरह के तीन क्षेत्र का निर्माण करेंगे, देखो ये मैं आपको फिगर से शो कर दूं। एक आयताकार चादर ये है और दूसरा आयताकार चादर ये है, दोनों समानांतर हैं और अगल-बगल रखे हुए हैं। अब यदि सपोज हमने इसको, इसको प्लस चार्ज दिया, सॉरी इसको चार्ज तो अलग से देते हैं, इसको मान लो ये ए आयताकार चादर है, इसका आवेश घनत्व सिग्मा ए है, और ये बी आयताकार चादर है, इसका आवेश घनत्व मान लो सिग्मा बी है। अब चूंकि इसको आवेश दिया जाएगा तो इसके एक तरफ धन आवेश उत्पन्न होगा, एक तरफ ऋण आवेश उत्पन्न होगा। तो मान लो दोनों के बाएं तरफ ऋण आवेश है, मान लो दोनों के बाएं तरफ ऋण आवेश है, तो जब दोनों के बाएं तरफ ऋण आवेश है तो पहला क्षेत्र का जो निर्माण होगा यह दोनों के बाएं तरफ है तो माइनस माइनस चार्ज होगा। जब बीच में दूसरा क्षेत्र का निर्माण होगा, एक तो इस साइड में होगा, फिर बीच में होगा, फिर इस साइड में होगा, तो बीच में जब विद्युत क्षेत्र का निर्माण होगा तो ये वाले का राइट साइड है तो प्लस होगा, ये वाले का लेफ्ट साइड है तो माइनस, यह प्लस माइनस क्षेत्र निर्मित होगा। और ये जो तीसरा फील्ड आप देख रहे हो ये दोनों के राइट साइड में है, ये दोनों के राइट साइड में है, तो दोनों के राइट साइड में होने के कारण यहाँ पर प्लस प्लस क्षेत्र का निर्माण होगा। इस प्रकार से अभी हमने जो आयताकार चादर के लिए जो पढ़ा है उस फार्मूला को यहाँ पर अप्लाई करें तो तीनों क्षेत्र में विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का मान क्या क्या होगा इसको हम बारी बारी से लिखते हैं। देखो सबसे पहले पहला पहले क्षेत्र में जिसको मैंने ई फर्स्ट लिखा, ये पहला क्षेत्र, मान लो यहाँ पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता ई वन है, यहाँ पर मान लो विद्युत क्षेत्र की तीव्रता ई टू है, और मान लो यहाँ पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता ई थ्री है, इस तरह से। तो फर्स्ट सेकंड थर्ड फील्ड जो है उसके कारण विद्युत क्षेत्र तीव्रता कितना होगा, तो पहले क्षेत्र में देखो दोनों निगेटिव हैं तो क्या हो जाएगा, माइनस सिग्मा ए माइनस कि sigma upon two epsilon naught आयताकार चादर के लिए तीव्रता होता है, तो minus sigma A minus sigma B upon two epsilon naught होगा, दैट इक्वल माइनस को मैं कॉमन कर लूं तो sigma A plus sigma B upon two epsilon naught होता है, ये पहले क्षेत्र में होता है। इसके बाद हम दूसरे क्षेत्र की बात करें तो ई सेकंड, ये सेकंड फील्ड में जो विद्युत क्षेत्र की तीव्रता है तो देखो एक का प्लस है दूसरे का माइनस है, तो क्या हो जाएगा sigma A minus sigma B upon two epsilon naught, ये दूसरे फील्ड में होता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना, ये न्यूमेरिकल्स बनाने में काम आएगा और कैपेसिटर में तो काम आएगा ही आएगा, ठीक है। और तीसरा क्षेत्र का जो निर्माण होता है ये, ये होता है ई थर्ड फील्ड, तो तीसरे क्षेत्र का यहाँ पर देखो दोनों प्लस प्लस हैं तो क्या हो जाएगा ये sigma A plus sigma B upon two epsilon naught. तो ये तीनों फार्मूले को आप याद रखना। यह है दो समांतर आयताकार चादर के कारण विद्युत क्षेत्र की तीव्रता। क्लियर? इस तरह से ये गास का प्रमेय और उसका एप्लीकेशन ये हमारा कंप्लीट हो गया। अब हम नेक्स्ट क्लास में इसके न्यूमेरिकल्स करेंगे। नेक्स्ट क्लास में हम इसके न्यूमेरिकल्स प्रॉब्लम की प्रैक्टिस करेंगे।
इस चैप्टर के न्यूमेरिकल्स और मल्टीपल चॉइस Questions इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन पर लिंक में दिया हुआ है, जहां पर आप जाके इसके न्यूमेरिकल्स और मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन भी सॉल्व कर सकते हैं। तो आप चैप्टर के साथ-साथ इसके न्यूमेरिकल्स और मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन की भी अच्छे से प्रैक्टिस करिए। Okay, thank you, all the best.